नमस्कार दोस्तो गुड अप्टरनून और आज तिसरा और फाइनल ओडियाई मैच है जो कि खेला जाएगा अफगानिस्तान और नेधरलेंड्स के बीच तिसरा ओडियाई मैच तिसरा और फाइनल ओडियाई मैच अल्रेडी यहाँ पर आपको बता दे कि जो अफगानिस्तान है वो दो मैच जित चुके हैं और अल्रेडी सीरीज जित चुका है मगर एक बात आपको बोलनी पर एगी कि यहाँ पर जो नेधरलेंड्स है अच्छा फाइड दिया है इस सीरीज में अपना दमखम दिखाया है पूरी नई टीम के साथ आया है नेधरलें की कप्तानी पीटर सेलर कर रहा है जो कि एक भैतरीन खिलाडी है देखिया अफगानिस्तान ने पहला जो इनका पहला मैच था वो बाइस यहाँ पर बाइस चतिस रनों से जीता था और दूसरा मैच जो फिलाल खिले गए उस दूसरे मैच भी 48 रनों से जीता है तो दोनों बाइस यहाँ पर यहाँ पर 200 का आकड़ा पार नहीं कर पाया था नेधरलेंड्स और आज यहाँ पर अफगैस्तान ने ऊस जीता है और टौस जीत के पहले बता दे की टॉस जितने के बाद पहले बैटिंग करने का फैसला किया है जी हाँ टॉस जितने के बाद पहले बैटिंग करने का फैसला किया है अफगनिस्तार ने टॉस जितके तो हमारी साथ जिदने भी भाई जूर चुके है भाई थैंक्यू सो मज़ भाई जूरे रहने के लिए लाइक जरूर कड़े लाइक का मतलब होता है सपोर्ट सपोर्ट हमें जरूर कड़े और चैनल प्रद भाई चैनल को सबस्क्राइब जरूर कड़े बात कर लेते हैं यहाँ पर प्लेंग 11 की जी हाँ बात कर लेते हैं प्लेंग 11 की तो यहाँ पर अफगानिस्तान की तरफ से रहमत उल्ला गुरुबाज खेल रहे हैं जो की आपको ओपेनिंग करते वे दिखाई देंगे साथ में आज रहमत साह जी हाँ यहाँ यहाँ पर उसमान गनी आज नहीं खेल रहे हैं तो यहाँ पर रहमत साह और रहमत उल्ला गुरुबाज यह दोनों साइद पारी की शुरुवात करते दिखाई दे तिसरे नमबर पे आज सकते हैं कप्तान साहिदी हसमातुला साहिदी जो की इनका कप्तान है अफगानिस्तान के और दूसरी बात करते हैं अगला खिलारी जो की यहाँ पर आपको खेलते वे नजर आएंगे तिस्रे नमबर पे वो है यहाँ पर नजीम उल्ला चार्दान आपको चौते नमबर पे आते वे दिखाई देंगे अगला खिलारी जो है यापर रियाज हसान को हुसेन को मौका मिला है और रियाज हुसेन की बात करे तो रियाज हुसेन ने यापर आपको बहतरीन खेल दिखा सकते हैं रियाईज हुसेन की बात करें तो यहाँ पर रियाईज हुसेन जो है इससे पहले डोमेस्टिक टी ट्वेंटी केरियर है इनकी और बैटिंग उतने अच्छे नहीं रहे है अब तक की केरियर में पिलाल अगर बात करें रियाईज हुसेन की तो रियाईज हुसेन ने फास्ट क्लस क्रिकेट में 6 मैचों में 69 की आउसस से 358 रन बना चुके है तो भाई आज देखते हैं यहाँ पर राइट हंडेट बैट्समेन है रियाईज हुसेन जिसको आज मौका मिला है मिला है यहाँ पर डेबियू करने का और देगना होगा कि यहाँ पर क्या कमाल करते है भाई अगला खिलारी जो है यहाँ पर आपको बता दे कि रसीद यहाँ पर उमर जाई जो की एक अच्छे खिलाडी है रसिद खान सब जानते हैं अच्छे गेनबाज है करामती खान इनको कहा जाता है और IPL में तो इनके चर्चे बहुत दूर दूर तरक है यह IPL भी खेल चुके है BBL भी खेल चुके है यहाँ पर मुझीबूर रह्मान भी है और क्वाइस आमेद को आज मौका मिला है फियाद आमेद है और फैजल हक है दूसरी तरफ हम बात करते है यहाँ पर नेदरलेंड्स की तरफ से आज जो खेलेंगे स्कॉट एडवर्ड्स कॉलिंड एकर्मेन जी हाँ यहाँ यहाँ बात करते हैं एडवर्ड्स कॉलिंड एकर्मेन और यहाँ पर जो खिलाडी है इनके बारे में बात कर लेते हैं यहाँ पर नेदरलेंड्स की तरफ से तो भाई हमारे साथ बने रही है स्कॉट एडवर्ड्स कॉलिंड एकर्मेन स्ताकिव जुलफार फिकार डी लीडी पीटर सलार जोकी कप्तान है बोरिस गौर ली फो फ्लोर्ड फिलिप बॉस्वेन वीवियान किंगमा आरियान दात्ता और ब्रेंड़न ग्रोवर तो भाई हमारे साथ जीनने भी भाई जूर चुका है भाई सबको बोलेंगा भाई ज़रू करें लाइक का मतवताई सपोर्ट सबकोर्ट हमें ज़रू करें और चैनल फिर तो हमें चैनल को सबस्क्राइब ज़रू करें वैटरिन मैच होता हुआ हला है यहां पार नजल आरा भ chewy अफगानिस्थान ने आज टॉस जीता है और पहले यहां पर बैटिंग करने का फैसला किया है जी हाँ पहले बैटिंग करेंगे भाई यहाँ पर अफगानिस्तार तो भाई हमारे साथ जिन्दे भी भाई जूर चुका है लाइक ज़रू करें लाइक का मदब बता है सपोर्ट सपोर्ट हमें जरूर करें और चैनल पर ज़ेंकर को सब्सक्राइब जरूर कर लें थोड़ी ही देर में मैच स्टार्ट हो जाएगा और आपको बता देखिए यहांपर टॉस जो है यहांपर जीत चुका है यहांपर अफ़ानिस्तान ने टॉस जीता है और पहले बैटिंग करने का फैसला क्या है तो भाई हमारे साथ जिन्दे भी भाई जूर चुके हैं सबको बोलें कि भाई लाइक जरू करें लाइक का मल दो बताई सपोर्ट तो भाई और सिर्फ यहां पर ज्यादा देर बाकी नहीं है मैच को स्टार्ट होने में जी भाई ज़्यादा देर बाकी नहीं है मैच को स्टार्ट होने में जी हाँ भाई यहाँ पर टॉस हो चुका है और टॉस के तुरंद बाद मैच स्टार्ट होने के लिए पूरी तरीके से तयार है तो भाई अमरे साथ बने रहे हैं यहाँ पर अफगानिस्तान ने टॉस जीत के पहले बले बाजी करने का फैसला किया है और यहाँ पर देखना होगा कि रहमतुल्ला गुर्बाज और मुझे लगता है रियाईज हुसेन या रहमत सा रहमत सा यह दोनों में से कोई आज सकते है पारी की सुरुवात करने के लिए मैच स्टार्ट होने जार रहा है जी हाँ खिलाडी मैदान पर आ चुके हैं और यहाँ पर पहला पावर प्ले सुरुवात हो चुके है पहले पावर प्ले का पहला गेंद यहांपर बहुत ही जल्द आएगा भाई गुर्बाज के साथ यहांपर गुर्बाज जिनोंने कैरियर राइठ हैंडेड बैट्समन है छे मैच खेल चुके हैं और ODI कैरियर में और 69 की ओसत इनका है गुर्बाज के साथ आये हैं रियाईज हुसेन जो की अब फिलाल खेलेंगे ये इनका साथ माँ फास्ट क्रिकेट में अब तक साथ मैच खेल चुके हैं साथ मैच में 69 यहां पर 69 की आउसद भी है तो भाई अमारे साथ जिद्ने भी भाई जूर चुके हैं पर पर आने वाला है अभी तक आए नहीं है भाई पहला केंद तो भई बने रही है हमारे साथ लाइक जरूर कीजिए पहला केंद और यहाँ पर डॉट बॉल होता हुआ तो भई अमारे साथ बने रही है और यहाँ पर मैच स्टार्ट हो चुका है गिंद बाजी जी हाँ गिंद बाजी यहाँ पर करने आए है वीवियन कंग किंगमा जी हाँ वीवियन किंगमा आए हैं गिंद बाजी के लिए मैच अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है और मैच के लिए इंतिजार किया जार रहा है सही बक्त पर मैच स्टार्ट होगा भाई पहला गिंद पहला गिंद जी हाँ यहाँ पर पहली गिंद और डॉट बाल से सुरुआत हुआ है गुरबाज है इस टाइक में राइट हैंडेड बैट्समैन को ओबर दो गिंद बाल किया था यहाँ पर किंग बाने पहली गिंद अच्छी उचाल के साथ और पहली गिंद नो बाल पहला गिंद नो बाल हुआ है और फ्री हिट मिलेगा भाई फ्री हिट मिलेगा और पहली गिंद पे ही रन आ चुके हैं एक खाता खुल चुका है अफगानिस्तान का अफगानिस्तान अलरेड़ी सीरीजी जी चुका है और यह जो है आपचारिक मैच है और नेधरलेंड्स एक अच्छा फाइड देने का हमेशा कोसिस किया है अब फिलाल देखना होगा कि यहाँ पर नेधरलेंड्स की जो टीम है कैसे परफॉर्म करता है फिर से एक बार और यहाँ पर फाइडा नहीं उठा पाए फुल लिंद बॉल था यॉर्काट डाने की कोसिस किया बॉल बैट का एज लेके चला गया है थाडमेंड की तरफ और यहाँ पर सिंगेल रन लिया है गुर्बाज ने जी भाई यहाँ पर गुर्बाज ने सिंगेल लिया है तो हमारे साथ जिनने भी भाई जूर चुके हैं बढ़े रहेगा लाइक जरूर कीज़ेगा और चैनल पर बैट चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीज़ेगा एस यहाँ टाउन क्रिकेट स्टेडियम दोहा में यह खेला हो रहा है यह मैच जो है दोहा में हो रहा है और इस ओवर की दूसरी गेंद के लिए तैयार जी हाँ यहाँ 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 पर दूसरी गेंद के लिए तैयार इस ओवर की दूसरी गेंद राइट आप ओवर दो विकेट बॉल डालता हुआ और यहाँ पर बहतरीन गेंद और सीद अब विकेट कीपर की दस्ताने में ग जरू करें अफगानिस्तान फिलाल धीमा सुर्वात किया है रियाज हुस्प रियाज होसेन अपना डेबिउ कर रहे है आज फास्ट क्लास क्रिकेट में अच्छी एवरेज है इनके रियाज के करीब 69 की एवरेज से इन्होंने 7 मैचों में 358 डन बना चुका है फास्ट क्लास क तो भई रहमनुला गुर्बाज की बात करें तो पिछली मैच में रहमनुला गुर्बाज ने बात करते हैं रहमनुला गुर्बाज पिछली मैच में 103 रनों का पारी खेला था 127 गंदों में और पहला मैच में इनका बल्ला नहीं चला था फिर आज देखना होगा गुर्बा बल्ला चलेगा तो यहाँ पर आफगानिस्तान जो है कच्छा खासा स्कोर जरूर बना लेगा जी हाँ जरूर बना लेगा और देखना होगा भाई लेक्स्टेम से काफे बाहर बॉलतार भी मी शुरूबात जरूर हुआ है धीमी सुरूबात जरूर हुआ है गुर बाजे जैसे बल्ले बाजे अगर मैदान पर बने रहते हैं तो इस तरह की सुरूबात पहला ही ओवर हो रहा है तो यहाँ पर जल्द बाजी हो जाएगा बोलना की धीमी सुरूबात है तो देखते हैं भाई हमारे साथ बने रहीएगा लाइक जरू किजिएगा और चैनल पर चैनल के सब्सक्राइब जरू किजिएगा अच्छी गेन बाल नीची रही और सीधा चला गया विकेट कीपर की दस्ताने में कोई रन नहीं डॉट बाल होता हूँ लगातार अच्छी गेन बाजी यहाँ पर किंगमा का और इस ओबर में सिर्फ तीन रन आए हैं अभी तक फिलाल यहाँ पर गेन बाजी करते वे फिर्स एक बार किंगमा आज अफगानिस्तान ने टॉस जीता और टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का फैसला किया और पाड़ी की सुर्वाद गुरबाज और यहाँ पर बॉल को खेल दिया था जी हाँ बैतर इन सौट पूल करने की कोशिस सौट अच्छी तरीके से बले पे नहीं आई और यहाँ पर दो रन अराम से मिल गए और इसी के साथ ओवर की समापती पहला ओवर खतर मोचुका है पहला ओवर के बाद अफगानिस्तान का स्कोर पाँच रन बन चुका है पहला ओवर से यहाँ पर अफगानिस्तान का पाँच रन बना है जहाँ पर गुर्बाज एक रन बनाके और दूसरी तरफ बात करें यहाँ पर तो भाई अमारे साथ जिद्धें भी भाई जूर चुके हैं भाई सभी को बनों में लाइक ज़रू कड़े पाँच रन बना हैं पहली ओवर में विदाउट लॉस इस ओवर में एक नो बॉल आया और एक वाईड बॉल भी आया है दो एक्स्टर रन आये हैं इस ओवर में तो चलिए देखते हैं बने रही है और यहाँ पर गुर्बाज जो की विकेट कीपर बैटसमन है रियाज हुसेन जो की एक राइट हैंड बैटसमन है दोनों ही पाड़ी की सुरुवात करते वे अफगानिस्तान की तरफ से रहमत साह है इसके बाद आने वाले खिलारियों में से गुर्बाज फिलाल सामना करेंगे गुर्बाज फिलाल सामना करेंगे क्लिंट ओन फ्लाइड की गिंद का क्लिंट ओन फ्लाइड की गिंद का क्लिंट ओन फ्लाइड की अगर बात करें तो यहां पर गिंद बाजी करते वे पहला ओबर स्लो लिफ टाम बोलर है और देखना होगा कि अब क्या यहां पर गिंद बाजी करेंगे गुर्बाज को जो की एक करनो की स्कोर पे है पीटर सेलर अपने फिल्डर को सजाते वे फ्लोएड फिल्सिक बार स्टार्टिंग करता हुआ फ्लोएड गुर्बाज को डाइने हाथ के खिलारी गुर्बाज और यहाँ पर डॉट बॉल जी हाँ डॉट बॉल हुआ है सीधा खेल दिया था बॉल को मीडाओफ के पास कोई रन नहीं डॉट बॉल होता हुआ लगाता दो गेंदे यहाँ पर डॉट डाल दिया है अगर बैच्छा को सबस्क्राइब जुरूर कीजेगा क्या लगता है भाई कौन सी टीम आज यहाँ पर विन होगा जरूर हमाँ बताइए इस ओबर की तिसरी गेंद और बॉल को खेल दिया है मीडाओफ के तराफ फिल्डर मौजूद है वहाँ पर एक रन मिल चाएगा और इसी एक रनों के साथ इसकोर जो है छे रनों तक पहुँच चुका है गुरबाज थोर इसी धीमा जरूर खेल रहे हैं आज फ्रेड स्लो लिफ टाम गेंद बाज है इस ओबर की चौती गेंद रियाज हुसेन को तो भई अमरे साथ बने रहे हैं लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजएगा रियाज हुसेन जी हाँ रियाज हुसेन को यहाँ पर गिंद बाजी करते वे और यहाँ पर फिर से एक बाद डॉट बाज खेलता हुआ तो भई अमरे साथ बने रहे हैं और जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने के वाई सब्सक्राइब सिरूर कर लीजिए फिर से बाद बाद बालिंग के लिए तैयाँ जी हाँ यहाँ पर फ्लूरेड और इस ओबर की पांच भी गेड़ लेफ टाम ओबर दे विकेट बॉल करता हुआ आगे निकल के बॉल को खेल दिया है पॉइंटर कपर के बीच में से बॉल निकल गया है और यहाँ पर तो रन जी हाँ दिखना होगा बहुत ही बहतर इन फिल्डिंग और तीसरे रन के लिए भागना चाहते थे में अगर दो ही रन मिलेगा रियाईज को तो यहाँ पर डेबियू में खेलता हुआ रियाईज हुसेन और दिखना होगा कि आज यहाँ पर कितने रन चोड़ पाते हैं दो ओबर के बाद आट रन बन चुके हैं इस ओवर में आपको बतादे इस ओवर में सुर्फ तीन रन आया हैं फिलाल पचास ओवर का मैच है और पचास ओवर में देखना होगा कि आज अपकानिस्तान कितने रन चोड़ पाते हैं फिलाल दर दो ओवर हो चुके हैं दो ओवर के बाद आठ रन विदाउट लॉस यहां पर गुर्बाज जो की यहां पर बैटिंग कर रहे हैं दो रनों की स्कोर पे और रियाई हुसेन बैटिंग कर रहे हैं चार रन बढांके राइट आम अबर देगे लेक्स्टम पर पीछुई गेंथी बॉर को खेल दिया है यहां पर थार्ड फाइनल लेक की तराफ दो रन के लिए भांगना चाते थे और यहां पर दो रन कम्प्लिट कर लिया है जी यहां गुर्बाज पहुँच चुका है चार रनों की स्कोर पे गुर्बाज भी यहां पर चार रनों की स्कोर पे पहुँच चुका है तो भई अमारे साथ बने रही है लाइक जरूर कीजे और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा चे गिन्दों का सामना के वे फिर एक बार गुर्बाज सामना करेंगे इस ओबर के लिए इस बार अच्छी गेंती है अच्छी लेंद पे डाला था उच्छाल के साथ और यहां पर डॉट बॉल होता हुआ तो काफी अच्छी यहां पर बैटिंग चलता हुआ और गुर्बाज और रियाईज दोनों ही काफी अच्छी बैट्समन है और मुझे लगता है कि आज यहां पर एक अच्छी साजेदारी दोनों के बीचे बनता हुआ पनब रहा है तो भई हमारी साथ बने रहे हैं दस रन बन चुका है यहां पर अफगानिस्तान के इस ओबर के लिगेंदर राइट आम ओबर दुविकेट बॉल डालता हुआ बॉल को खेल दिया इस बार डीबे स्कॉाइल लेक की तराफ और दो रन अराम से ले लिया है तिसरे रन के लिए भी भागना चाहते थे गुरवाज मगर देखा की अच्छी आम थ्रो है और बहुती अच्छी थ्रो जहां से दो ही रन मिले गुरवाज को और इसी दो रनों के साथ है छे रनों की स्कॉर पे पहुँच चुका है तो भई लाइक जरूर करें लाइक का मतलबत है सपोर्ट सपोर्ट हमें जरूर करें फिलाल यहां पर बहतरीन मैच होता हुआ दो ओवर चार गेंदों के बाद बार रन बन चुके हैं जहां पर गुरवाज चे रनों की स्कॉर पे तो यहां पर बात करनी पड़ेगी कि अफगानिस्तान की कुछ वंडे इंटरनेशनलने रिकॉर्ड की तो आपको बता दे कि यहां पर हाइस टोटल अफगानिस्तान का यहां पर 338 रन है जो आयलेंड के खिलाब 2017 में बनाया था अफगानिस्तान ने आज दिखना होगा यहां पर 338 रन है हाइस्ट इसकॉर्ट अफगानिस्तान के जो इन्होंने आयलेंड के खिलाब बनाया था 2017 में और ग्रेटर नॉइडा में यह मैच हुआ था और यह जो मैच है दोहा में खेला जार रहा है इस ओवर की आखरी गेन और यहां पर डॉट बॉल लगाता डॉट बॉल होता हुआ तो भई अमरे साथ जिद्ने भी भाई जूर चुके हैं सभी को बला बता दे कि यहां पर तीन ओवर में अफगानिस्तान ने 12 रन बड़ा हैं किंगमा ने 2 ओवर डाली हैं 9 रन दे हैं अब तक अफगानिस्तान ने आज टॉस जीता टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का फैसला किया और देखना होगा कि अफगानिस्तान पहले बैटिंग करते हुए आज कितने रन बलाते हैं ऐसे तो अफगानिस्तान के सबसे अधिक हाइस टोटल अगर बात करें तो 338 का है जो कि इन्होंने यहां पर आइलेंड के खिलाब बना है और बात करते हैं यहां पर नेदरलेंड के खिलाब 269 रन सबसे अधिक इनका है 269 रन आइरलेंड का सबसे या अफगानिस्तन का सबसे अधिक स्कोर नेधरलेंड के खिलाब है तो देखना होगा कि आज ये 269 रन का आंकड़ा जो है निकल पाता है कि नहीं फिर सिक बार गिंद बाजी करते हुए फ्लूइड और यहां पर बैकपूर में गये बॉल को खेल दिया है स्कोर ड्राइब और यहां पर सिंगल के लिए भागना चाहते हैं बगर बहुत ही भैतर इंफिल्डिंग ती इस गज के दाएडे के अंदार कोई रन नहीं डॉट बॉल होता हुआ तो भाई अमारे साथ जिद्धे भी भाई जूर चुका है सभी को वनगब लाइक जरू करें लाइक का मदब बताए सपोर्ट सपोर्ट हमें जरू करें और चैनल पर दबाए चैनल को सब्सक्राइब जरू करें फिलाल यहां पर बैतर इंफिल्डिंग होता हुआ तीन ओबर तीन गेदे हो चुका है अफगानिस्तान और नेदरलेंड्स के बीच यहां परम मैच चल रहा है फिलाल इससे पहले जो मैच था वो दोनों ही मैच अफगानिस्तान ने जीता था अफगानिस्तान के लिए अजगर अफगान दोजान नौ से दोजार एक्किस तक अफगानिस्तान के लिए खेले हैं 114 मैच खेले हैं और 114 मैचों में 24 की ओसर से इनोंने अफगानिस्तान के लिए सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलारी है यहां पर 224 और सबसे अधिक इनका जो है हाइस्ट स्कोर 101 रनों का है बैटिंग एवरेज में अगर देखा जाए तो काफी अच्छी एवरेज है बैटिंग अजगर अफगान का 24.73 की ओसर से इनोंने रन बना है 2424 रन ओवर हो चुके हैं 4-4 ओवर के बाद 13 रन बन चुके हैं यहां पर अफगानिस्तान के जहां पर गुरबाज बैटिंग कर रहेए 6 रनों की स्कोर पे 16 गेंदों का सामना किये वे 16 गेंदों का सामना किये वे 6 रनों की स्कोर पे और यहां पर 5 रनों की स्कोर पे है रियाईज हुसेन 9 गेंदों का सामना की वे फिराल टोटल स्कोर जो है यहां पर 13 रन बन चुक है चार ओवर एक गेंदों के बाद तो भाई अमरे साथ जिन्दें भी भाई जूर चुक हैं सबीक बोलों भाई लाइक जुरूर कर दीजेगा फिर सेक बार मैच की उकर तरफ रुख करते हैं बैतर इन गेंद बाजी यहां पर फिर सेक बार विवियन किंगमा आए है गेंद बाजी करने के लिए इनका तीसरा ओवर है विवियन किंगमा का और तीसरे ओवर की दूसरी गेंद किंगमा बॉलिंग करता हुआ सामना करेंगे रियाई जुसेन तो भई अमारे साथ जितने भी भाई जूर चुके हैं सभी को बलूंग बाल लाइक ज़रूर कर दीजेगा फिर से कपर किंग मा बॉलिंग करता हुआ और डाइने हाथ के खिलारी को डाइने हाथ से ओवर दो विकेट गेट बाजी करते भी और इस बार लिंध बॉल था स्लो यह और का डाला था बॉल को खेल दिया मीड ओन के तरफ कोई रन नहीं में लगा डॉड बॉल होता हुआ और यह देखना होगा इन दोनों के बीचे साज़ेदारी कितनी रनों की बनती है फिलाल आम बात करेंगे यहाँ पर बैटिंग करते वे बैटिंग करें गुरुबाज जिनोंने 2021-22 में यह इनका छटा मैच है और अब तक 60 की औसत से इनोंने 302 रन बना है 2021-22 में इनोंने सबसे अधिक जो है 127 रन बना है पिछली मैच में पिछली मैच पिछली मैच में 103 रन बना है और इससे पहले उनोंने 2021-22 में 127 रन बना चुके है तो भई हम यहाँ पर बने रही हमारे साथ लाइक जरूर कीजिए और यहाँ पर बात करते हैं जिस मैच में गुरूबाज ने यहाँ पर 127 रन बना है उसके पारे में किस के खिलाब गुरूबाज ने 127 रन बना है फिलाल बात करते हैं यहाँ पर ODI मैच में अफगानिस्तान और आयरलेंड के खिलाब गुरूबाज ने अपना डेविउ किया था 2021 में और देखना होगा कि आज एक क्यार रन बनाते हैं क्योंकि पिछली मैच में 103 रनों का बहुत ही जबर्दस्ता पारी खिला था फिलाल इस ओवर की आखरी गेंड किंगमा गेंदबाजी करते हैं और सामना करेंगे यहाँ पर गुरूबाज जी हाँ इस ओवर की आखरी गेंड का सामना करेंगे गुरूबाज राइट आप ओवर दे विकेट गेंड बाजी करता हुआ गुरूबाज को गुरूबाज 17 गेंड खेल चुके हैं और अब तक वो बल्ले बाजी नहीं देखने के लिए मिला है एक भी चौका नहीं आया है अभी तक गुरूबाज जैसी विस्पोर्टर के बल्ले बाजी यहाँ पर बैटिंग कर रहे हैं अफगानिस्तान के मगर अभी तक एक भी चौका नहीं आया है और लगाता है डॉट बॉले खेलता वा यहाँ पर फिर से गबार ओवर की समापती हो चुकी है पाँच ओवर के बाद यहाँ पर स्कोर जो है 14 रन बन चुके है जहां पर पांच आवर के बाद 14 रन न बन चुके हैं पांच आवर के बाद 14 रन बन चुके हैं जहां पर 18 गेंद खेलके 6 रनों की स्कोर पर है ओर गृर बाज और यहां पर हमारे साथ जीतने भी भाई बुझोज चुके हैं लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर दोगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फिराल यहां पर दोनों ही बल्लेबाज च्छे-छे रन बनाके खेल रहे हैं और आपको बता देख कि आगे आने वाली खिलारी एकि अगर बात करें तो यहां पर आप देख सकते हैं पाँच ओवर हो चुके हैं पाँच ओवर के बाद इस ओर जो है यहां पर तोटल 14 रन बन चुके हैं अफगानिस्तान की तरफ से पारी की सुर्वात किया है गुर्बाज रियाईज हुसेन दोनों ने मिलके तो भाई यहां पर जिद्ने भी भाई जूट चुके हैं भाई सभी को बनों का लाइक जरूर करें लाइक का मंदबत है सपोर्ट सपोर्ट हमें जरूर करें फिलाल यहां पर मैच होता हुआ नजर आ रहा है जी हाँ रियाईज हुसेन जोकी अपना डेबियू मैच खेल रहे हैं और यहां पर सामना करेंगे फ्लेहट की गेंद बाजी का लेफ टाम स्लोप मेड़ी यहां पर स्पिन गेंद बाजी है और इसोपर की दूसरी गेंद फिर से एक बाद डॉट बाल होता हुआ बैटरीन लेफ टाम बाल था बैट का एज लिया और पहली स्लिप मेच चूटा है बहुती हुंदा बॉलिंग यहां पर बैट का एज लिके फास स्लिप एक स्लिप लगाए गये थे और यहां पर कैच चूटा है पीटर सेलर से कैच चूटा है बही और इसी के साथ डॉट बाल होता हुआ तो भाई जीनों ने अभी तर लाइक नहीं के बाई जबी को बने लाइक ज़रू करे और चैनल पर दबाई चैनल को सब्सक्राइब ज़रू करे देखते हैं भाई एक भाईों ने स्लिप लाइक किया है तो यहां पर लाइक अप ज़रू करते जाएए पांच उबर चार गिंदों के बाद 14 रन बंच चुके हैं आपको क्या लगता है आज यहां पर क्या नेधरलेंड्स इस मैच पे फाइट दे पाएगा ना आता डॉट बॉले खेलता बाद रियाई जुसेन गुरुबाज भी 18 गिंद खेल चुके हैं पिकस एक बार और इस बार बैट का एज लिगे बॉल पॉइंट की तरब गया है मगर कोई रन नहीं भी लगा डॉन बॉल होता हुआ जिस तरीके की यहां पर मैच चल रहा है उसको देखते हुए लगता है कि आज इस मैच में गुरुबाज जो है बड़ा स्कूर की तरह बज जाएगा क्योंकि धीमा सुरुबाज किया है इस ओबर की आखरी गेन और स्विप करने की कोशिस मगर पूरी तरीके से बीट हो गए बॉल से और मैडेन ओवर यह फ्लोएड का फ्लोएड का यह मैडेन ओवर रहा और इसी के साथ स्कोर जो है 14 रन बड़े है तो भाई हमारे साथ जिन्दे भी भाई जूर चुक है इस बीको नोग भाई लाइक जरू करें लाइक का मलब बताए सपोर्ट सपोर्ट हमें जरू करें और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें फिलाल अमारे साथ बने रहीएगा और यहां पर मैच का छटा ओवर हो चुका है जी हाँ छे ओवर के बाद स्कूर जो है यहाँ पर 14 रनी बने है जी हाँ यहाँ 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 पर 6 ओवर के बाद 14 रन बने है और गुरबाज जोकी 18 गेंदो पे 6 रनों के स्कूर पे रियाईज हुसेन 19 गेंदो पे 6 रन बना के खेल रहे हैं दोनों ही बल्ले यहां पर बैट्समेन सलामी बल्लेबाज मौजूद है तो भाई अमारे साथ जिद्धे भी भाई जुरे हुए हैं सभी को बलने को भाई यहां पर मैच काफी जोड़तार होने वाला है पहली गेंद वाइड था लेफ टाम बॉलिंग डाला था और लेख स्टेम से काफी बाहर जिसको वाइड दिया है किंग मार्ण तो चलिए देखते हैं छे ओवर एक गेंदो के बाद स्कोर जो है यहां पर बन चुका है पंदरा रन एक रन जो है वाइड गेंद से आया है पिर से एक बार गेंद बाजी करने के लिए तयारों सामना करेंगी यहां पर अफगानिस्तान के काफ़ पोटेक बलेबाज गुरबाज जो के 19 गेंदो खेल के यहां पर रन छे रनों के स्कोर पे गेंद बाजी करते बेए और इस बार लेक स्टेप पे पिछवी गेंदी सौर्ट फाइन लेकी तरफ खेल दिया है दोड पड़े हैं और देखना होगा की जी नहीं यहां पर को एक रन तो जरूर ले लिया है और इसी एक रनों के साथ स्कोर जो है दीरे दीरे बंतावा 16 रन बन चुका है तो भई यहां पर छे उबद दो गेंदो के बाद 16 रन चापर रियाईज हुसेन ने 19 गेंदो पे 6 रनों के स्कोर पे और गुरबाज साथ या पर साथ रनो की स्कोर फे फिट्स एक बार रियाईज खा या पर रियाईज हुसेन सामना करेंगे इस ओबर की अगली गेंद का राइट आम ओवर दो विकेट गेंद बाजी करतवार रियाईज हुसेन को पटकिवी गेंद बॉल को जाने दिया सीदा विकेट की परकित दस्ताने में तो भई अमारे साथ जिनने भी भाई जूर चुका है सभी को बने लाइक जरू करें लाइक का मदब होता है सपोर्ट हमें जरू करें 6 वाद 3 गेद हो चुका है 6 वाद 3 गेद के बाद स्कोर जो है लगाता है दो मैचेस जितके और यहाँ पर दिखना होगा कि नेदरलेंड्स इस मैच में फाइट कर सकते हैं कि नहीं इस बार भी पटकी वी गेँ थी बॉल को यहाँ पर सौट फाइल लेकी दिसा में खेला है फिल्डर मौजूद है यहाँ पर तीस कर के दाइरे के अनदर तो रन जितनी अच्छी तरीके से बननी चाहिए वितनी अच्छी तरीके से नहीं बन पा रही है यहाँ पर दोनों ही बल्ले बाद जो है थूरा सा जूज रहे है अपने पफ़र्म से थैंकियू सो मजज भाई तेंक यू सो मज़ भाई लाइक करके सपोर्ट करने भी तो चलिए देखते हैं बने रही है लाइक जरू किजिए फिर सिक बार गेंदबाजी करते हुआ और यहाँ पार डॉट बॉल इस सोबर की पांच भी गेंद राइट आम और देखना होगा अब तक से 12 रण दे चुके हैं यह आखरी गेंद है और जिसका सामना करेंगे यहाँ पर रियाईज हुसेन 22 गेंदों का सामना किये हैं रियाईज हुसेन ने और 6 रणों की स्कोर पर फिलाल बने हुए है तो भाई हमारे साथ जितने भी भाई जूर चुके हैं सभी का उनक पर लाइक जूरू करें फिर से एक बार रियाईज हुसेन को राइट आम ओवर दुगेंद गेंद बाजी करता हुआ और इस बार बॉल को खलके बैटों से खेल दिया है रण के लिए भागना चाते थे मगर सीली मीराउन पर फिल्डर मौजूद है कोई रण नहीं डॉट बॉल होता हुआ ओवर की समाप्ती हो चुकी है यहाँ पर साथ ओवर खतम हो चुका है फिलाल यहाँ पर मैच काफी जुर्दा तरीके से हो रहा है और इस मैच में अब यहाँ पर नेधर लेंड्स चाहेगी इस मैच को चीतने के लिए जी हाँ नेधर लेंड्स इस मैच को चीतना चाहेगी भई तो भई अब यहाँ पर इस मैच में दो कैच चुटे है एक तो पीटर सेलर से और गलोई से गौडली से और यह कैच था गौडली ने छोड़ा है फिसे बार रियाई जुसा है इनको इस बार बैकपूर में गये यह बॉल को खेल दिया है कवर के तरफ कोई रन नहीं मिलेगा डौड बॉल होता हुआ तो भई इस ओबर में एक कैच उटा है पिछली ओबर में फ्लोएट की पिछली ओबर में भी एक कैच चोड़ा था और फास स्लिब में फीटर सेलर ने चोड़ा था उस कैच को और इस बार चोड़ा है गौड ली ने तो इसी तरिके से अगर कैच चोड़ते रहेंगे तो मुझे लगता है कि अफगानिस्तान आज बहुत बड़ा स्कोर खड़ा कर लेगा फिलाल मैदान जो है थोड़ा सा मुझे लगता है कि रन बनाना इस ग्राउंड पर थोड़ी सी मुस्किल लग रहा है पहली हाप में तो चलिए देखते हैं यहाँ पर मैच काफी रोचक होता जाएगा जितना आगे बढ़ता जाएगा क्यूंकि यहाँ पर गुरबाज बिस्पोर्टक बल्लेबाज अभी फिलाल मैदान पर है इस गेंदों का सामना किवे आठ रनों के स्कूर पर वियाई जो सेनी सोबर की अगली गेद लेफ टाम ओबर देखते हैं बाल को खेल दिया है और यहाँ पर बहतर इन्फिल्डिंग मीड आप में एकर मैं द्वारा कोई रन नहीं लगातार यहाँ पर अच्छी गेंद बाजी चल रही है फ्लोएड का यह चौथा ओबर है और आप तक स्री पाँच रन दे चुके है अपने तो चलिए फ्लोएड फिर से बार गेंद बाजी करते हुए इस ओबर की अगली आकडी गेंद और इस बार बैट का एज लिया बॉल चला गया है इस बार कवर की दिसा में मगर कोई रन नहीं डॉट बॉल होता हुआ ओबर की समापती आट ओबर के बाद स्कोर जो है यहाँ जो की आज यहाँ पर पहला मैच खेल रहा है ओबरी छे रनों की स्कोर पर है यहाँ पर नेदरलैंस की टॉटल स्कोर जो है यहाँ पर सत्रा रन बच चुके है ठेंकियू सो मछ बार लाइक करके सपोर्ट करने लिए और प्रजु कींगबा ने चार ओवर डाले हैं और फ्लोएड ने भी चार ओवर डाले हैं आभी तक किसी को सफलता कोई नहीं मिला है फिलाल हमारे सांतर जिनने भी भाई जूर चुक हैं सभी को भने कब लाइक जूर करें लाइक का मालब हो गता है सपोर्ट जलूर करे पिछली मैच में यहाँ पर पिछली ओवर में कैच छोड़ा था और नए गेंद बाज आए हैं ग्लोवर ग्लोवर ब्रेंडन ग्लोवर पहली गेंद ग्लोवर की पहली गेंद गुरबाज को राइट आम ओवर दे विकेट बॉल डालता हुआ पटकीवी गेंद थी बैट का एज लिया बॉल चला गया सीली मिडल के पास कोई रन नहीं अच्छी तेज गेंद डाली थी यहाँ पर ग्लोवर ने और पहला गेंद ही काफी अच्छी गेंद तोड़ा सा गुरुबाज जो है बड़ा सौट लेने की कोसिस कर रहे है वीवियन किगमा को रिप्लेस करके ब्रेंडन ग्लोवर को लाया गया है वीवियन किगमा ने चार ओवर में 12 रन दियते अब देगना होगा कि यहाँ पर ग्लोवर अब तक दो मैचों में तीन विकेड निकाल चुके हैं अच्छी एकोनोमी रेट के साथ गेंद बाजी करते हैं सामना करेंगे गुरुबाज और राइट आम ओवर दे विकेड गेंद बाजी करता हुआ पजत कीड गेंद, फिर से गवर आपस CBS की तरह बौल निकलते विए बैट का एज लिया विकेड की पीछे से बौल चला गया है 4 रनों के लिए मैच का पहला चौका वह भी बैट का पिछला हिस्सा लेके बौल चला गया विगेट कीपर की पीछे से चार रनों के लिए और स्कोर हो चुका है भाई 21 रन आट ओबर दो गेंदों के बाद संदीप अतन वार जी अमारे साथ जूर चुका है थैंक यू सो मज़ बैट अतन संदीप जी अगली गेंद और सामना करेंगे गुरबाज तेज गेंदों बार अरणों के स्कोर पे राइट आम ओबर दो विगेट बाल डालता हुआ और इस बार बाल को पट किया था मगर सीधा विगेट कीपर के दस्ताने में गए बॉल को खेलने का कोसिस ही नहीं किया था गुरबाज क्योंकि जानते हैं कि इस लोग गेंद बाजी यहाँ पर बॉल को जो पेस है उसको भापने की कोसिस गुरबाज का अच्छे गेब बले बाज है गुरबाज और इस फोटक जब भी खेलते हैं ताबर तोर अधनाज में खेलते हैं पिछली मैच में 127 गिन्दों पे 103 डिनों का जबरदस्त इनिंस खेला था यहाँ पर नेदर लेंड्स के खेला और अच्छी फॉर्म है फिर से गबार इस ओबर की चौती गेंड राइट आम ओबर दो विकेट बॉल ना था पाथ फिर से गबार अच्छी गेंड, स्लो बॉल था बॉल को डिफेंड कर दिया है, विकेट टु विकेट बॉल किया था इस बार तो मैं लाइक ज़रू करें और यहाँ पर पाँच भायों ने हमें लाइक कर दिया है जी हाँ 21 रन बन चुका है फिर से एक बार गेंड बाजी करने के लिए था यार इस ओबर के अगली गेंड, राइट आप ओबर दो विकेट बॉल डालता हुआ गुरबाज को जो कि 25 गिन दो बें 12 और यहाँ पर जोड़ दास सौर लगाने की कोशिस पूरी तरीका से बीट हो गेते बॉल पैड पे लगा और थोड़ा सा मुझे लगता है कि लेक स्टेम से बाहर बॉल था पैड पे लगके एक रन जरू मिला है और सौरी बैट पे लगके पैड पे लगता तो यहाँ पर एक रन मिलेगा गुरबाज को और इसी एक रनों के साथ इसकोर जो है 22 रनों तक पहुँच चुका है जी हाँ 22 रनों तक पहुँच चुका है इसकोर तो भई हमारे साथ बने रहे लाइक जरू कीजिए गुरबाज थोड़ा सा के लिए यहाँ पर खुस किस्पात रहे मैं कहूंगा तो भई हमारे साथ बने रहे लाइक जरू कीजिए और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिएगा इस ओबर की आखरी गेंद और यहाँ पर बॉल को सीधे बल्ले से खेल दिया है बोलर के पास कोई रन नहीं डॉड़ बोलो तबार यहाई जुसें 29 गेंदों पे 6 रनों की स्कोर पे है 29 गेंदों का सामना किये हुए 6 रनों की स्कोर पे है फिलाल यहाँ पर आपको बता दे स्कोर हो चुका है 22 रन जी हाँ 22 रन बन चुका है भई यहाँ पर अफगानिस्तान का स्कोर बन चुका है 22 रन और यहां पर पहला विकेट गिर चुका है यहां पर पहला विकेट गिर चुका है यहां पर पहला विकेट गिर चुका है वो भी गुर्बाज का गुर्बाज जैसी बैट्समेन का यहाँ पर विकेट गिर चुका है फ्लोएड की दो-दो कैच छोड़ा था मगर फ्लोएड की अच्छी गेंद एगंस दा स्पिन जाके बॉल को खेलने की कोशिस बॉल जो बैट का एज लिया और फास्लिब में पीटर सेलर फिलिंग कर रहे थे विकेट कीपर के पीछे कैच ले लिया है और इसी के साथ गुर्बाज जैसी बड़ी बैट्समेन यहाँ पर आउट होता हुआ बहुत देर से यहाँ पर कोशिस कर रहे थे और रहमतुल्ला गुर्बाज आउट हो चुके है 27 गिंदों पर 12 रणों के स्कोर पे पीटर सेलर ने कैच लिया है भई तो भई पहला विकेट यहाँ पर अब गनिस्तन का गिर चुका है 22 रणों पर जी हाँ 22 रणों पर पहला विकेट गिर चुका है तो भई लाइक जरूर करें लाइक का मदब बता है सपोर्ट सपोर्ट हमें जरूर करें और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले फिलाल बहतर इन मैच होता हुआ यहाँ पार कौन आएगा नेक्स्ट बैट्समेन यह देखना होगा भई दो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि यह बई सब्सक्राइब जरूर कर लेना चलिए देखते हैं यहाँ पर नए बल्लेबाज कौन आए हैं यहाँ पर रसीद कान फाइब विकट लेगा चलिए बहुत इबढ़ी अबाए पांच गया दस भी विक यहाँ पर पांच नहीं कम से कम चार विकट तो लेना चाहिए यहाँ पर रसीद कान को रहमत साँ जी हाँ रहमत साँ आए हैं बल्लेबाजी के लिए पर गुर्बाज और उसकी जगा पे आया है रहमा सा तो भाई बने रही है आमारे साथ लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल प्रतबाई चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए गा रहमा सा सामना करेंगे इस ओबर की चौथी गेंद का पिछली ओबर में भी इनकी गेंद पे कैच छोड़ा था ग्लोडी ने इस बार यहां पर फिर से बार पॉइंट की दिसा में खेला है और लगातार चार यहां पर पांच एक तो विकेंद लिया था पहली गेंद पर विकेंद लिया था और लगातार चार गेंद यहां पर डॉट डाला है तो भाई अमारे साथ जितने भी भाई जूर चुके हैं सभी को भूलों बाल लाइक जरूर करें आठ भाई उने यहां पर लाइक कर दिया है और चैनल प्रतबर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दियेगा मेडन और विकेट भी लिया है इस ओबर में तो यहां पर अफगानिस्तान का स्कोर जो है यहां पर बाई सन एक विकेट के लुकसान पर दस ओबर के बाद पावर पले खतम हो चुका है जी हाँ पावर प्ले खतम हो चुका है और इसी पावर प्ले के दोरान स्कोर जो है स्रीबेब बाइसन बढ़ है वो भी एक विकट के लुकसान भी तो भाई अमारे साथ जितने भी भाई जूर चुके हैं सभी को बोलेंगे भाई लाइक जरूर कर दीजेगा यहाँ पर बहतरीने मैच होता हुआ जी हाँ बहतरीने मैच होता हुआ गुर्बाज एक मात्र बैटसमन तौफिक खांजी अमारे साथ जूर चुके हैं तौफिक खांजी अमारे साथ जूर चुके हैं लाइक जरूर कड़े भाई फिर एक बार हमारी साथ बने रहेगा थेंक्यू सो मज़ भाई थेंक्यू सो मज़ भाई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए क्या लगता है गुर्बाज आउट हो जाने के बाद यहां पर क्या अफगानिस्तानी मैच में अच्छा खासा रन बना पाएगा कॉमेंट जरू करे और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरू कर ले रह्मत सा जो कि अब नए बेले बाज आए है रह्मत सा की अगर बात करे यहां पर तो अच्छे खिलारी है रह्मत सा राइट हंडेड बैट्समन है अच्छी आल राउंडर है अब कहस सकते हैं ओडियाई में 78 मैच खेल चुके हैं 78 मैचों में 36 की और सच से 2572 रन बना चुके हैं 114 इनका सबसे अधिक ODI केरियर में रन बना हैं अब इंडिया के खिलाब इन्होंने डिबियो किया था पिछले दो मैचेस में काफी अच्छी पारी खिला है रह्मत सा ने और बात करते हैं रह्मत सा की तो काफी अच्छे इनके जो रिकॉर्ड्स है काफी अच्छे रिकॉर्ड्स है ODI में खास करके अगर बात करें यहां पर तो भई अबरे साथ जितने भी भाई जूर चुके हैं सबी को भूलेंगे यहां पर रह्मत सा ने दो रन लेके अपना खाता भी खोल लिया है फिर सेक बार रह्मत सा को इस अबर की चौती गेंद और यहां पर डॉट बॉल होता हुआ डॉट बॉल होता हुआ राइट आम ओबर दो विकेट बॉल तलता बॉल को खेलने की कोशिस नहीं किया रह्मत सा ने तो भई बने रही है अमारे साथ रह्मत सा आठ गिंदों को सामना किवे दो रनों की स्कोर पे खेल रहे हैं फिलाल फिस एक बार इस ओबर की पांच भी गेंद सामना करेंगे रहमत सा और रियाज हुसेन मैदान पे है एक मतलब विकेड गुरबाज का आउट हो चुके है गुरबाज ग्लोबर ब्रेंडन ग्लोबर अपना पांच मा गेंद डालेंगी इस ओबर का ये दूसरा ओबर चल रहा है ब्रेंडन ग्लोबर का पटकी विकेंद बैट का एज लिया पॉइंट की दिसा में गया है फिल्डर मौजूद है वहाँ पर पीटर सेलर कोई रन नहीं डॉट बाल होता हुआ पीटर सेलर जोकी कप्तान है पॉइंट में फिल्लिंग कर रहा है और इनों नहीं कैच लिया था गुरबाज का भाई अमारे साथ जितने भी भाई जूर चुक है तो फिक जी अमारे साथ जूर है हुए है नौ भाईयों ने यहापा लाइक कर दिया है तो आप भी यहापा लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं फिलाल इस ओवर की आखरी गेन जिहां फिलाल इस ओवर की आखरी गेन और सामना करेंगे याँपर रामात सा डाइने हाथ के खिलारी है ओवर्डेज़ बॉर्ड करता हुआ बैट का यह जी लिए है बॉल चला गएrebbe गवर की दिसा में मगर इस बार भी कोई रन ने मीद大家都 होता के जबर करें लाइक का मतबद सपोर्ट सपोर्ट हमें जबर करें इस वार सिंगर राठोर जी अमारे साथ जूर चुका है जहां पर मैदान पर है रहमत सा और यहां पर नए बल्लेवाज तो भाई बने रही है और फिर से एक बार आए है गेंद बाजी के लिए पहली गेंद डॉट बॉल से सुरुवाद किया है रियाई जुसेन है स्टाइक पे सामना करेंगे इस ओवर की दूसरी गेंद का फिर से बार फ्लोएट गेंद बाजी करते वे अपना चटा ओवर डाल रहे हैं फ्लोरेट की गेंड, लेफ टाप, ओबर दिविगेट बॉल डालता वार, रियाई जुसेन को, रियाई जुसेन ने बैटका एज दिया, बॉल चला गया, पॉइंट की दिसा में, और फिर से एक बार बहतर इन फिल्डिंग तीज़ के दाइरे के अंदर, पूरी तरीके से तरीन फिल्डिंग यहाँ पर एकरमेन का, बहुती तगडि फिल्डिंग यहाँ पर तीज़ के दाइरे के अंदर, और इसी के साथ 11 वा तीन गिंदों बाद 25 रन बन चुके हैं, लगा था 3 गिंद यहाँ पर डॉट डिया है फ्लोएड ने, रियाज 33 गिंद खेल चुके है और सिर्फ 7 रन की स्कोर पर, इस बार फूल टास में दिया था, बाल को खेल दिया है, डिम मिल्ड फिकेट के दिसा में, और यहाँ पर फिल्डर भाग रहे, 4 रन नहीं रोख पाएंगे, यह से मैच का दूसरा चौका, जो की यहाँ पर रियाज हुसेन की बले से आया है, र यहाँ पर 10 भाइयों ने लाइक कर दिया है, तो आप भी यहाँ पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं, बहतरीन यहाँ पर मैच चलता हुआ, यहाँ बहतरीन मैच चलता हुआ, नजर आ रहा है, और इस मैच में आज कुछ अलग करने की उम्मीद नेधरलेंस लगा के दिला है, मिड ओफ के पास, कोई रन नहीं, डॉट वाल होता हुआ, ओबर की समापती हो चुकी है, बारा बारा ओबर के बाद स्कोर जो है, यहाँ पर 29 रन, एक बगट के लुकसान पर, तो थेंक यूँ सो मज भाई, लाइक करके सपोर्ट करने के लिए, ग्यारा भायों न जी हाँ, ब्रेंडन गलोवर, फिर से बार बॉलिंग करने के लिए आये हैं, और सामना करेंगे, रहमात साप, जो की 11 गेंदों पे, 2 रनों की स्कोर पे खेल रहे हैं, ब्रेंडन गलोवर, इस ओबर के अगली गे, अब तक 2 चौके लगे हैं स्रीप, गलोवर का यह तीसरा ओबर है, अब तक 7 रन दे चुके हैं, राइट टाम, ओबर दे विकेट गेंद बाजी करता हुआ, इस ओबर के लिगे, और सामना करेंगे, रहमा सापट की विकेंद थी, बॉल को मिडिल अब दे बैट खेल दी आये, पॉइंट और कवर के बीच में से 4 रनों के लिए, बह है, अमारे साथ जिनने भी बात करते हैं, रहमत तुल्ला का, यहां पर बात करेंगे, रहमत सा की, तो रहमत सा ने इंडिया के खिलाप अपना डेबियू मैच खेला था, और काफी बहतरिन इनकी रन है, अगर बात करें, राइट हैंड बैटसमन है, ओडियाई में अठतर ओ मैच में इनका जो एवरेज है, वो 36 का है, और इनोंने अब तक 2572 रन बना चुके हैं, एक दिवसी एक क्रिकेट में, 114 इनका सबसे हाइस्ट स्कोर है, एक दिवसी एक क्रिकेट में, तो भाई, काफी कमाल का मैच यहां पारत दिखता था हैं, कि उस सो मजबार लाइक करके सपोर्ट करने के लिए, तो भाई, अमारे साथ जीते भी भाई, जूर चुके हैं, सुरी कमाल लाइक ज़रू करें, लाइक का मदब होता है, सपोर्ट इस ओवर की पांच भी गेन, सामना करेंगे रहमासा, अब तक 11 रन दे चुके हैं, दो ओवर चार गेदों में, राइट आम ओवर दे विगेट बॉल डालता हुआ, और सपार मीडिलिस टैम का बॉल था, अच्छी लेंग पे डाला था, 132 किलो मेटर पार आवर की गेंद बाजी, यहां पर ब्रेंडन ग्लोबर का, और इसी के साथ दो ओवर पांच गेंदे हो चुके हैं, अब गानिस्त यहां पर एक रन मिल चाएगा, देखते हैं, यहां पर मुझे लगता है, जी हां यहां पर एक रन मिल गया है, और इसी के साथ ओवर की समापती, अच्छी गेंद थी, आपस टैम पे पीछवी गेंद, बॉल को खेल दिया था, कवर और पॉइंट के दिसा में, गैप में खे रनों की स्कोर पे, और रिया एज हुसेन, जो कि अपना डेबियू मैच खेल रहे है, वो 11 रन बना के खेल रहे हैं, तो क्या लगता है भाई, आज इस मैच में क्या नेधरलेंड से फाइट बैक करके पहला जीत दर्ज कर पाएगा, इन दोनों के बीच हेट डू हेट की बा अफगानिस्तन ने छे मैचों में जीत हासिल किया है जहां पर नेदर लेंड्स ने स्रीप दो मैचों में जीत हासिल किया है जी हां भाई तेरा ओवर हो चुके हैं फिलाल यहां पर देखना होगा की रहमत सा स्टाइक पे है जी हां रहमत सा स्टाइक पे है और सामना करेंगे फिर से एक बार आया है गेंद बाजी करने के लिए ने गेंद बाजी में चेंजेस हुए है गेंद बाजी में चेंजेस हुए है और देखना होगा कि इस गेंदबाज क्या नेधरलंड्स को और एक विकेट दिला पाते हैं कि नहीं यहां पर अफगानिस्तान के फिलिप वोईस वियाईन गेंदबाजी करते हुए अपना दूसरा ओवर अफगानिस्तान लगाता दो मैचेज अल्रेड जित चुके हैं सीरीज अल्रेडी जित चुका है और यहां पर कोसिस होगी कि फुरा वाइट वायस्त करने की और नेधरलंड्स की कोसिस होगी एक जीत कम से कम यहां पर दर्ज कर पाए और इस बार गैब में खेल दिया है बॉल को बॉल चला गया है यहां पर थार्ड बैन की तरफ सिंगल लेता हुआ ओवर की समाप पर यहां पर तेरा ओवर चार गिंदे हो चुका है पाए तिस रण एक प्रकेट के लुकसान देखिए भाई पंगला भायों ने हमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहां पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं बहतरीन फिलाल मैच चलता हुआ जी हां बहतरीन मैच यहां पर चलता हुआ नजर आर रहा है भई तो क्या लगता है भाई कौन सी टीम आज यहां पर जीतेगी कॉमेंट जरूर कड़े कॉमेंट करके मैं जरूर बताईए ताकि आगे आने वाली मैचिस की यहां पर तेंक यू सो मज़ भाई तेंक यू सो मज़ भाई रामत सा जो कि 20 गिन्द पर 8 रन और फिर से बाद सामना करेंगे इस उबर की आखरी गिन्द का वोईस भाईन वोईस ब्याइन गिन्द बाजी करते वे फिलिप वोईस ब्याइन राइट आम ओबर दे विगेट फ्लाइट गिन्द और स्वान फूर्ट में एक्रोस दा लाइन जाके बॉर्ड को खेल दिया है सीधा मीड़ाउफ के पास कोई रन नहीं डॉडबल होता हुआ 14 ओवर कम्प्लीट हो चुके है 14 ओवर समाप्त हो चुके है अफगनिस्तन का इसको 36 या पर 36 रन एक विकेट के लुकसान पर अच्छी गिंद बाजी किया है इस ओवर में और हमारे साथ बहुत साड़े बाई जूर चुके हैं तो इसी तरह भाई लाइक करो और सपोर्ट करो फिलाल रहमात सा आट रनों की स्कोर पे और रियायज हुसेन या पर 12 रन बना के खेल रहे हैं 14 ओवर के बाद स्कोर जो है 36 रन एक विकेट के लुकसान पर बढ़े मैं तो जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने के बाई सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा फिलाल देखना होगा कि अगला गिंद बाज कौन आएंगे मुझे लगता है फिर से एक बार पीटर सेलर कप्तान खूद आए हैं गिंद बाजी के लिए यहां पीटर सेलर कप्तान खूद आए हैं गिंद बाजी के लिए यह इनका पचासवा मैच है और अब तक 54 विकेट ले चुके हैं 5-6 की economy rate से गेंद बाजी करते हैं और ODI केरियर में 35 रंदे के 4 विकेट सबसे बहतर इन है यहाँ पर पिटर सेलर का तो भाई बने रहिएगा सामना करेंगे यहाँ पर याई जूसें जो कि अपना debut match के रहे हैं बहुत ही बैतर इन सौट बाल चला गए डीप एक्स्टर कवर की तरफ सिंगल मिल जाएगा इस गेंद पे और इसी सिंगल के साथ स्कोर जो है धीरे-धीरे साहिं 30 रंड बन चुका है एक विकेट के लुकसान पे अमरे साथ जिन्ने भी भाई जोड चुका है सब्सक्राइब भाई लाइक ज़रू करें 17 भाई उन्हें लाइक कर दिया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके में स्पोर्ट कर सकते हैं तो देखते हैं भाई यहाँ पर किद्नी जल्दी अब लोग 20 लाइक तक जल्दे से जल्दी पहुचा आते हैं क्या लगता है भाई आज यहाँ पर कौन सी टीम है मैच को जीतेगी कॉमेंट से ज़रूर करें भाई आगे आने वाली मैचेस की कॉमेंटरी सुनने के लिए लाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिजेगा यहाँ पर फिल्डिंग में तोड़ी सी एयर रद बदल होती हुई तीन फिल्डा जो है आप साइड में रखे गए यहाँ पर रियाई जुसेन के लिए फिर से बाद लेफ टाम ओवर दिविकर बॉल करता हुआ कट कर दिया है बॉल को पॉइंट के दिजी सामें बहुतर इन फिल्डिंग तीस कज के दाइड कर दर और कोई रद नहीं बहुती बहुतर इन फिल्डिंग किया है यहाँ पर फिल्ड ने तो भई बने देए यहाँ पर 14 और 3 गेदों के बाद 38 रद बन चुका है अफगानी जीते का चलिए देखते हैं इस बार खेल दिया डीम मिट फिकेट के उपर से और यहाँ पर 6 रदों के लिए इस मैच का पहला चका रियाई जुसें ने लगाया है रियाई जुसें ने इस मैच का पहला चका लगा दिया है और इसी चके के साथ अफगानिस्तान का स्कोर एक 44 रन बन चुका है एक प्रिकट के लुकसान पे रियाई जुसें 40 के दुबर 19 रनों के स्कोर पे अब तक इस अफगानिस्तान की इनिंग्स में तीन चौके और एक छके भी लगा चुके हैं फिर से एक बार गेद बाजी करते हैं प्रिकट कर दिया है बाल को बाल चले गए डिप बैकवार्ट पॉइंट की तरह फिल्डर वापर मौजूद है और यहाँ पर सिंगल मिल जाएगा तो भाई हमारे साथ बने रहेगा और यहाँ पर लाइक जरूर कर दिजिएगा बहतरीन मैच होता हुआ आज मुझे लगता है कि आफगानिस्तान जो है यहाँ पर एक बड़ा स्कोर करने वाला है तो भाई जो लोग हमारे साथ सैमत है लाइक जरूर करे क्या लगता है यहाँ पर क्या 300 रन कर पाएगा अफगानिस्तान 300 रन कर पाएगा या नहीं कॉमेंटज जरूर करे और 17 भायोंने हमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहांपर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं खिली देखते हैं को एक ठैंक यूस सो मज भाइ करके सपोर्ट करने लिए टैंक यूस सो मज भाइ पंद्रा ओवर कंप्लेट हो चुका है अफगानिस्तन का स्कोर जो है यहाँ पर 45 रंड एक बगट के लुक्सान पे बुने हैं अमारे साथ बहुत सारे भाई जूर चुका है और मैं चाहूँगा कि अब लोग लाइक ज़रूर कर देवें अफगानिस्तन की तरब से रियाईज हुसेन की बात करें तो यह इनका पहला मैच है और पहली मैच में काफी सांधार बैटिंग करता हुआ नेदर लेंज के खिलाब इन्होंने डेबियू किया और डेबियू मैच में 41 गिन्दों पे 20 रनों की स्कोर पे खेल रहे हैं फिलाल और रहमत साथ की अगर बात करता है रहमत साथ काफी एक्सपेरियंस खिला रही है और 28 साल उमर है राइट है बैट्समन है और पिछली मैच में इन्होने पहली मैच जो नेदर लेंज के खिला था उसमें 70 रन बना है थे दूसरी मैच में इन्होनने 54 गिन्दों पे 35 रन बना है और तिस्रे मैच पे अब तक 23 गिन्दों पे 9 रनों के स्कोर पे खेल रहे हैं तो भई अमारे साथ बने रहे हैं लाइक ज़रूर कीजिए और यहाँ पर बहुत ही उंदा मैच देखने के लिए मिलेगा तेंक्यू सो मज़ भई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए तो भई यहाँ पर बने रहे हैं पंदरा ओवर तीन गेदो के बाद स्कोर जो है चीयालीस रन एक विकट के लिक्स सेन पे बना है तो देखते हैं हमारे साथ कौन कोर भई जिदने भी भई जुरूरे हुए हैं कम से कम यहाँ पर कॉमेंट करके ज़रूर बताए कि आप लोग कहां से जुरे हुए हैं हमारे साथ इस ओबर की चौथी गेन जी यहाँ इस ओबर की चौथी गेन वेस भाई और इस बार बैकपूर में गए बॉल को खेल दी आई पॉइंट की दिसा में और रन के लिए भागना चाते थे रहमात सा मगर यहाँ पर रही आईज के असाने बॉला की भई पहुँच नहीं पाएंगे तो इसी के साथ डॉट बॉल होता हुआ मामूद इवराहिम जी हमार पहले मैच कौन जीता था पहला मैच भाई यहाँ पहला मैच जो था यहाँ पहला मैच जो था यहाँ पर अफगानिस्तान ने जीता था दूसरा मैच जो है अफगानिस्तान ने जीता था 48 रनों से जी हाँ दो ही मैच अफगानिस्तान ने जीता है और पहला मैच 36 रनों से जीता था दूसरा मैच 48 रनों से जीता है स्टैंप चेकिंग किया जा रहा है डिस इस एन पेंडिंग है फिला देखना होगा कि यहाँ पर थार नंप्यर का निन्ने क्या आता है वो इस वेन की गेंद थी और देखना होगा यहाँ पर स्टैंपिंग चेक किया जार रहा है फिलाल हमारे साथ जितने भी भाई जूर चुक है और फ्लाइटेट गेंद थी जिसको थोड़ी सी स्ट्रेच करके बॉल को खेलने की कोशिस किया था पैर थोड़ सा आगे आगे था और यहाँ पर विकेट कीपर ने बॉल को पकड़के मुझे लगता है कि यह नॉट आउट है मुझे लगता है और पहुँच चुके थे पैर रग दिया था नॉट आउट है मुझे लगता है फिलाल देखना होगा कि आमपेर करने नहीं क्या आता है सैफुल्ला सफी जी अमरे साथ जार्मानी से जूर चुक है यहा पर 20 भायोंने लाएक कर दिया है तो आप भी यहा पर लाएक करके सपोर्ट कर सकते हैं निमताज जी हमरे साथ जूरे रहने के लिए जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नेगे बज़ सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा बैतर इन मैच होता हुआ इस बार स्टैंपिंग अभी भी चेक किया जा रहा है क्योंकि यहाँ पर फिरोज अरसाद व्लॉक जी भाई देखना पड़ेगा यहाँ पर फिराल कोई निन अभी तक नहीं आया है जी हाँ आउट को लेके कोई निन अभी तक आया नहीं है मेरी हिसाब से देखा जाए तो ये जितना मुझे मालूप पर रहे है कि ये नौट आउट होने वाला है अब पैर जो है हावा में है ये नहीं ये चिक किया जा रहा है फिलाल अब देखना होगा कि आम पैर का निर्नाई क्या आता है आउट हो गया चलिए देखते हैं भई अभी तक तो निर्नाई नहीं आया है फिला चारो एंगल से यहाँ पर दिखाई जा रहा है तो भई ये फिलाल जो लोग अभी तक लाइक नहीं गया भई लाइक करो बीस भाई उने लाइक कर दिया है तो आप भी आप लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं अब गनिस्तन ने आज टॉस जीता टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का फैसला किया है और पहला विकेट गुरबाज का और यहाँ पर लियॉड ने लिया था पीटर सेलर ने कैच लिया था फिलाल देखना होगा कि यहाँ पर स्टैंपिंग चेक किया जा रहा है स्टैंप आउट है कि नहीं अभी तक कोई निन्नाई नहीं आया है स्टैंप आउट को लेके सैंसा खान जी मेरी हिसाब से देखा जाए तो यह नौट आउट है जिस तरीके से मैं देख पा रहा हूँ यह नौट आउट है मगर आम प्यार कर निन्नाई क्या आता है यह देखना होगा थेंक्यू सो मजब लाइक करके स्टपोर्ट करने के लिए अमारी साथ बहुत साड़े बाई जूर चुके हैं नीमताज जी हमारे साथ दुबाई से जुरे हुए है सैफुला सफी जी हमारे साथ जार्मानी से जुरे हुए है यह कॉमेंटिक कहां से सुन रहे हैं कॉमेंट करके जरूर बताइए नॉट आउट है जी भाई यहां पर नॉट आउट का नीजन ने आ चुका है जी हां यहां यहां पर नॉट आउट का नीजन ने आ चुका है भाई तो इस ओबर की आखरी गेंद और सामना करेंगे बोईस वाइन की गेंद इस ओवर की आखरी गेंद बोईस वाइन की इस ओवर की आखरी गेंद और यहाँ पर सामना करेंगा कौन दिखना होगा भई आखरी गेंद अब तक यह दूसरा ओवर चल रहा है बोईस वेंद का और सामना करेंगे रहमत सा राइट हेंड बाट्समन को राइट हेंड ओवर दो विकेट बाजी करते हुआ बैट का एज लिया बॉल चलागा है पॉइंट के दिसा में और वहाँ पर किंगमा की वैटल इंफिल्डिंग कोई रन नहीं तिस गज के दाइरे का अंदर किंगमा ने बहुत ही बढ़िया तरीके से बॉल को रोका है 16 ओवर के बाद अब गनिस्तान का स्कोर 46 रन एक विकेट के लुकसान पे बन चुका है अब गनिस्तान ने आज टॉस जीता टॉस जीत के पहले बले बाजी करने का फैसला किया है पारी की सुरुवात गुर्बाज और रियाईज हुसेन ने किया था गुर्बाज याँ पारफलोएड की गेंट पे पीटर सेलर को कैच दे बैठे और स्री 12 रन बनाएं 27 गेदों पे फिलाल मैदान पे है रियाईज हुसेन जो की 42 गेदों पे 20 रन बनागे खिल रहे हैं और रहमात साज जो की अब तक 9 रन बनागे खिल रहे हैं 28 गेदों पे तो भई यहाँ पर 23 भाईयों ने हमें लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं फिर से एक बार गेंद बाजी करने आएं पीटर सेलर रहमात साज जो की 28 गेदों पे 9 रनों की स्कोर पे हैं सामना करेंगे इस ओबर की दूसरी गेद का पीटर सेलर कारने रन डेट के गर बात करें तो आफगानिस्तन की बहुत ही नीचा है नीचे है तीन की करीब रन डेट है और इस आपर मुझे लगता है कि जावरदस्थ फिल्डिंग सीली में डॉप में बहुत ही बढ़िया तरीके से बॉल को रोका गया है एकरमेन ने इस बॉल को रोका है और इसी के साथ आपके बता देखी यहाँ पर दोनों ही बल्ले बात जो है सिंगल के लिए भागना चाहते है और यहाँ पर सिंगल भी पूरी तरीके से रोक दिया है नेदरलेंड्स के क्रिकेटारों ने रियाईज हुसेन जो की 43 गेंदों पर 22 रन विसकुर्पे है रहमत साथ फिलाल सामना करेंगे इस ओबर की चौथी गेंद का पीटर सेलर गेंद बाजी करते हुए लेफ टाब ओवर दविकेट गेंद बाजी करते हुए इस बार बैक पूर में ख़ल दिया है बाल को कवर की दिसा में मगर बहुत ही बैतर इंफिल्दिंग फिर से एक बार पिजगज के दाइरिक अंदार किसी भी तरीके से मौके नहीं दे रहे यहाँ पर बड़ा सॉट खेलने के लिए और सिंगल लेने के लिए भी यहाँ पर मौके नहीं मिल रहे हैं दोनों बल्ले बाज को तो दूनों बल्ले बाज़ याँ पर फिर से इस बार मिल्ली स्टैम का बॉल था पूल कर दिया है बॉल को डिब मिड विकेट के दिशा में छे रणों के लिए बहुत ये उंदा सॉट याँ पर बहुत देर से वेटेड सॉट था बॉल के लिए वेट किया और आखिर कर बैकपूल में जाके बॉल को पूल कर दिया है डिब मिड विकेट के दिशा में ये इस मैच का दूसरा चका था जो कि रहमा साकी बले से आया है और इसी चके के साथ अफगानिस्तान का स्कोर तेरे पन रन एक विकेट के लुकसान पे बन चुका है पचास रन पूरे हो गए अफगानिस्तान के सत्रा ओवर के बाद चौवर रन एक विकेट के लुकसान पे हमारे साथ 26 भाईयों ने लाइक कर दिया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं पिरोज अरसद व्लॉक जी अमारे साथ जूर चुका है बैए चलिए देखते हैं अमारे साथ बहुत साड़े बार यूच चुके हैं और यहाँ पर एक भाईयों ने लाइक करके में सपोर्ट भी कर दिया है पीटर सेलर ने यह पीटर सेलर का दूसरा ओवर था दो ओवर डाले हैं पीटर सेलर ने और यहाँ पर सत्रा ओवर के बाद अफगानिस्तन के इसको चौवन रण एक विकट कर दुक्सान पे पहला पचास रण बनने में 101 गिंद खेला है अफगानिस्तन ने फिलाल यहाँ पर गिंद बाजी करने आएंगे बोईस्वाइन अगला ओवर डालेंगे बोईस्वाइन और सामना करेंगे यहाँ पर रहमत साथ यहाँ पर चौका यहाँ चौका देखना होगा मुझे लगता है कि वन बाउंस चार जी नहीं यहाँ पर छे रणों के लिए रहमत सा का यह दूसरा चौका इस मैच का तीसरा और रहमत सा का दूसरा 22 रणों में पहुँच चुके हैं रहमत सा इसी चौके के साथ और स्कोर हो चुका है अफगानिस्तान का साथ रण एक प्रिकेट के लुकसार पे तो भई आमारे साथ जिद्यमी भाई जूर चुके हैं सभी को लुका यहाँ पर 30 भाईों ने लाइक कर दिया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं वीर अंदर खुमार जी यहाँ जूर चुका है थैक्किश सो माच भई और यहाँ पर लाइक जरू करें लाइक का मदबत है सपोर्ट सपोर्ट में जरू करें क्या लगता है भाई इस मैच में क्या कौन आज नेधरलेंड्स कुछ हद तक लड़ पाएगा या सरेंडर करतेगा इस मैच में भी लाइक ज़रू कड़े बाई, लाइक का मलद बता है, सपोर्ट सपोर्ट लगने ज़रू कड़े और चैनल पर दो बाई, चैनल को सब्सक्राइब ज़रू कड़े और इस ओबर की पांच में गेंट सामना करेंगे, रहमात साइटीस गिंदू पर बाईस देनों की स्कोर पर खेल रहे हैं, तो यहाँ पर बैट्समन को घेरने की पूरी तरी तैयारी करके रखा है नेदर रन्स के किलिकेटर रन, इस बार बैट का एज लिया पॉइंड में किंग मा फिल्डिंग कर रहे हैं और बहतरी इन गैप निकाल नहीं पाए, अठारा ओवर कम्पलिट हो चुके हैं, अब गानिस्तन का स्कोर, साथ रन बन हैं एक वकेट के लुकसान पे, बोईस भा और यहां पर लाइक किया है, तो आप भी यहां पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं भई, सभी को लोगा भाई, जो लोग अभी तक चानको सब्सक्राइब नहीं किया भई, सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि आगे आने पले मैचेस की लाइब कोमेंटरी आपको जरूर मिल जाएगा, फिलाल अफगानिस्तान का इसको साथ रन अठारा ओवर के बाद और बहुत ही धीमा खेलता हुआ, रियाईज हुसेन जो की यहां पर सामना करेंगे फ्लोएड, अपना साथमा ओवर डालेंगे, एक मातल विकर जो फ्लोएड ने लिया था, और उसके चलते हैं, यहां पर पिटर सेलर ने लिफ टाम गेंद बाजी को यूज किया है, पिटर सेलर दूनों ही लिफ टाम बोलर है, पिटर सेलर एक लिफ टाम ओफ स्पिनर है, और यहां पर फ्लोएड भी एक लिफ टाम ओफ ब्रेक डालते हैं, तो फ्लोएड को यहां पर गेंद बाजी के लिए लाया गया है याँ पर पिटर सेलर की जगा पर अच्छी गेंद बैट का एज लिए फिर से बार बॉल चला गया है कवर की दिसा में मगर कोई रन नहीं मिलेगा डॉट बॉल होता हुआ अठारा ओवर दो गेंदो के बाद अफगारिस्तन का इसको साथ रन एक बगेट के लुकसान पर फ्रेड फिर से बार गेंद बाजी करने के लिए तैयार याँ पर रियाई हुसेन की बात करें तो अपना डिब्यू मैच खेल रहा है और थोड़ा सा मुझे लगता है कि अपनी साजेदारी की बात करें तो इन दोनों के बीचे काफी अच्छी साजेदारी बन चुकी है और तो बार याँ जो सेन ने बाल को खिल लो है दो रन लिये हैं और इसी दो रनों के साथ सकोर जो है और इसी स्कोर आपर दो रन ले चुक है भई बहुत ऑढ़िया याँ पर रियाई जो से अच्छी रनिंग बीट्वीट इन दे विकेट है इनका लगी नहीं रहा है कि अपना पहला मैच खेल रहे हैं और इसी के साथ स्कोर जो है 64 रन एक विकट के लुक्सान पे बन चुका है रियाई जोसेन फिर से एक बार सामना कड़ेंगे इस ओवर की आखरी गेंद का लेफ्टाम ओबर दिविकेट बॉल आता हुआ बैट का एज लिया बॉल चला गया बैकवार्ट पॉइंट की तरफ कोई रन नहीं मिलेगा डॉट बॉल होता हुआ 19 ओबर खतम हो चुके हैं 19 ओबर के बाद स्कोर जो है तैंक यू सो मज भाई बिरंदर कुमार जी हमारे साथ जुन्दें के लिए पाड़नार सीब 100 रन बैस जबूर यहां पर पाड़नार सीब अल्रेडी 44 रनों का बन चुका है पाड़नार सीब दोनों के बेज 44 रनों का अल्रेडी बन चुका है तीसरा और आकड़ी मैच आईए अफगानिस्तन और लेंदर लेंडस के भी तो 32 भाईों ने हमें लाइक किया है तो आप भी यहां पर लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं जी यहां 32 भाईों ने यहां पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं फ्लोएड ने 7 ओबर डाले हैं 13 रन दिये हैं और एक मतलब विकेट गुर्बाज का फ्लोएड ने लिया था फ्लोएड ने एक मतलब विकेट गुर्बाज का लिया था और पीटर सिलर ने यहाँ पर गुर्बाज का कैच भी लिया था तो उन्नीस ओवर के बाद यहां पर अफगानिस्तान का इसलोग चॉंसाट रन एक वगेट के लुक्सान पर आरियन दाथ बॉलिंग जी है भाई यहां पर आरियन दाथ बॉलिंग तो जरूर करेगा हीतेस क्रियेशन जी आमारे साथ जूर चुकायैं तैंकि सो मज भाई आमारे साथ थैंथिस भायोंने लाइक किया है जितने भी भाई आमारे साथ जुरे हमाएं सभी को वङलंग बाला लाइक जरूर करे लाइक कमंद बता Māichress सपोर्ट सपोर्ट हमें जरूर करें और चैनल प्रतव चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिए चलिए देखते हैं यहां पर कब आएगा देखना होगा यहां पर फिलाल 34 भायोंने लाइक कर दिया है ड्रिंक्स ब्रेक हुआ है और ड्रिंक्स ब्रेक से जाने से पहले अफगानिस्तन का स्कोर्ट 19 ओवर के बाद फिलाल हमारे साथ बहुत सारे भाई जरूर चुका है बिरंदर कुमार जी जरूर चुका है रितेस क्रियेशन जी जरूर चुका है साइनसा खान जी जूर चुका है मानिक आनंद नाराइन जी जूर चुका है तो हमारे साथ जित्ते भी भाई अबिवी फिलाल चुले है याँ पर बहतरी निमेंच होता हूँआ नजर आ रहा है रन थोड़ा सा कम है अफगानिस्तान का धिमी शुरुवात जरूर है मगर मुझे लगता है कि यह नेदरलेंड्स के खिलाप अफगानिस्तान ने सबसे ज़्यादा 269 रन बनाए है और फिलाल देखना होगा कि आज इस 269 रनों की जो हाइस्ट स्कोर है नेदरलेंड्स के खिलाप इसको पर अफगानिस्तान क्रॉस कर पाता है कि नहीं उसको पीछे छोड़ पाते हैं कि नहीं फिलाल रहमत साह 23 रनों के स्कोर पे 40 गंदों का सामना की वे और डेब्यू करने वाले खिलापी रियाईज हुसेन 25 रनों के स्कोर पे 48 गंदों का सामना की करते वे महिंदर जी हमारे साथ जूर चुक है भाई इसके बाद आहाने वाले हैं हासी मुतला सरीदी नजीमुल जार्दान ओमर जजाई रसीद खान तक यहां पर बैटिंग कर सकते हैं रसीद खान एक अच्छी ओल राउंडर बन चुका है फिलाल हम लोगों ने देखा है टी 20 में रसीद खान एक अच्छी ओल राउंडर की भूमिकानी बात है थैंक्यू सो मज़ भाई 35 लैक तक पहुचाने के लिए 35 भायों ने आमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहां पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं दोबार से मैच स्टार्ट अब भी मुझे लगता है कि 19 में ओवर में ड्रिंक्स ब्रेक लिया गया है और थोड़ी ही देर में ड्रिंक्स ब्रेक जो है खुतम हो जाएगा कि दोहा बहुत होट जगा है और मुझे लगता है और सुरुवात हो चुका है पहली गेंद यहां पार पहली गेंद रहमतुला सामना करेंगे बोईस भाइन की गेंद इस बार थोड़ी सी फ्रॉंट फूर्ट में आगे बॉल को ट्राइब किया है मीड ओफ के तरफ कोई रण नहीं मिलेगा डॉट बॉल होता हो रहमत सा एक तालीस गिंद पर तेईस जड़ी स्कुल पर सामना कर रहा है बात करता है बोईस भाइन ने अब तक तो काफी अच्छी गेंद बाजी किया है और बैट्समैन को मौके ज़्यादा नहीं दिया है बड़ी सौट खेलने का फिलाल रहमत सा सामना करेंगे इस ओबर की तीसरी गेंद का राइटाम ओबर दो विकेट फ्लाइट गेंद इस बार बैक फूर में गयाए बाल को खेल दिया है पॉइंट की दिसामें मगर यहां पार वीवी एन किंग मा वहती भाधरी चुस्त फिल्डिंग तीस कच के तायरी के अंदर तो भाई हमारे साथ जिन्दें भी भाई जूर चुके हैं सभी को भाई लाइक जरू करें और इस बाल हाँ में खेल दिया है बाल को 6 रनों के लिए बहुती बढ़िया साथ और रहमत साक की बहुती बढ़िया साथ राइट आम ओबर दे विकेट गेंद भाजी फिर से एक बार सौट पीच गेंद थी जो उसको पूल कर दिया है डीम बिड विकेट के दिशा में फ्लैट सिक्स कोई फिल्डर बाजून नहीं थे और यहाँ पर इसी 6 रनों के साथ प्लैट वान बाउंस सिमा रिखा के बाहर चार रन था वो और उसी चौके के साथ स्कोर जो है यहाँ पर आपको बता दे कि यहाँ पर जो मैच हो रहा है काफी मुझे लगता है कि छोटा ग्राउंड है जिस तरीके की छेके लेद रहे हैं और चौका लग रहे है थोड़ी सी मुझे लगता है कि छोटा ग्राउंड है अगर यहाँ पर दो याँ पर गेंद बाज करम मौझूद है जहां पर उस रन को याँ पर डिफेंड कर सकते हैं और फिलाल बात करें कि याँ पर नेदर लेंड्स भी बहत है बहुत यह बहतरीन गेंद बाजी करतावा इस ग्राउंड पे अब तक तो अच्छी गेंद बाजी किया है सजीवी गेंदबाजी किया है बैट्समेन को मौके नहीं दिया है ज्यादा सौट खेलने का प्रोजेक्टे डिस्कोर की बात करें तो अगर इसी तरीकी से चलता रहेगा अगर पांच की करीब रेट यहां पर बने रहता है अफगानिस्तान के रियाई जोसेन 26 रणों की स्कोर पे बल्ले बाजी करते वे तो भाई अमाले साथ और पहली गेंद दो रन ले चुके है रियाई जोसेन ने यहां पर दो रन ले चुके है भाई फ्लुएड की गेंद थी फ्लुएड का यह आठमा ओवर है फ्लुएड गेंद बाजी करते हैं बाएंहाथ से कारेट डन डे ट की बात करें तो कारेट डन डे जो है यह 3.52 का है फ्लुएड वाई लेफ और यहां पर मुझे लगता है यह बॉल को केंसल कर दिया जाएगा जी यहां बॉल को कैंसेल कर दिया गया है दूसरा गेंथा चो यह कैंसेल कर दिया गया है फिलाल दोनों के बीचे साजेदारी की अगर बात करें तो 49 रनों की साजेदारी बन चुकी है 38 भाईों ने हमें लाइक किया है तो भाई हमारे साथ बने रही है रहमा साब भी बने हुए है मैदान पे 45 गेंदों पे और 27 रनों के स्कोर पे रियाईज 51 गेंदों पे 27 रनों के स्कोर पे बने हुए है फिलाल दो रन की चक्कर में देखना देख रहा है कि यहाँ पर फिर से बार गिन बाजी करते वे जी हाँ फिर से बार गिन बाजी करते वे बहुत तो भै बने रही हैं हमारे साथ लाइक जरू कीजिए और यहाँ पर ओ सिंगल लेता वा देखते हैं भै कौन कौन भाई हमारे साथ जूरे हुए थैंक यू सो मज़ भाई यहाँ पर 40 लाइक तक बहुचाने के लिए भाई थैंक यू सो मज़ फिलाल यह 21 मावा चल रहा है और अफगानिस्तन के स्कोर 72 रन एक विकेट के लुक्सान भाई फ्लोएड अब तक तो अच्छी गेंदबाजी किया है वोही गेंदबाजी करते वे हमारे साथ देखते हैं भाई आप लोग कहां से जूरे हुए हैं हमारे साथ कौन सी जगा से आप हमारी कॉमेंटी सुने हैं कॉमेंट करके जरूर बताईए ताकि हमेली भी लगे कि आप कहां से हमें सुन रहे हैं फिलाल दोनों ही बल्ले बाज यहां पर पाड़ी को समालते वे नजर आ रहे हैं चालिस भायों ने हमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहां पर लाइक करके सपूर्ट कर सकते हैं फिलाल बहतर इन मैच होता हुआ यहां पर अफगानिस्तान और नेदरलेंड्स के बीच क्या आज नेदरलेंड्स इस मैच में यहां पर कस्मीर से जुड़ चुके हैं बाई जैसान वानी जैसान जैसान जी अमारे साथ कस्मीर से जुड़ हुए बाई दुनिया का सर कहा जाता है कस्मीर को बहुत ही बढ़िया बहुत ही अच्छा लगा कि आप कस्मिनिट से हमें सुन रहे हैं और 21 ओवर के बाद इसको जह है 73 रन एक विकेट के लुकसान पर और फ्लोएट की बात करें तो 8 ओवर डाल चुका है फ्लोएट ने 8 ओवर में 17 रन दिये और एक विकेट ले चुका है दोनों के बीच साजेदारी की बात करें तो 71 गेंदों पर 51 रनों की साजेदारी या पर बन चुका है 71 गेंदों पर 52 रनों की दूसरे विकेट में साजेदारी बन चुके है रहमा सा 29 रनोगी स्कोर पे 47 गिन खेलके और रियाईज हुसेन 53 गिन खेलके 29 रनोगी स्कोर पे तो भई यहाँ पर लाइक जरूर करे 40 भईयों ने हमें लाइक किया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं और जो लोग आपको बताते कि जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं के बढ़िश सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा वहतरीन मैच होता हुआ वानिर जैसान जी थैंकियू सो मज़ भाई यहाँ पर थोड़ा सदिक्कत हो रहा है क्योंकि मैच बहुती डिले आरहा है जहां पर मैं देख रहा हूँ बहुती डिले आरहा है तो इसके लिए थोड़ा सदिक्षम पर जो है जो है बॉल-टो-बॉल कमेंटी नहीं कर पाना हो बड़े रही गया यहाँ पर 21 ओबर एक गिंद हो चुक है फिर से बार बोईस भाइन गेंद बाजी करते हुए राइट डाइन यहाँ से ओबर देवे गिंद बाजी करते हुए मिड़ ओफ के तरफ फ्रांट फूर्ड में आगे बॉल को खेल दिया है लॉंग ओफ के तरफ और यहाँ पर सिंगल मिल चाएगा और इसी सिंगल के साथ ही स्कोर जो है कि रियाइज हुसेन को रियाइज हुसेन को है रहां मत तो जिए रहां सा पिछली मैच में इनों एपाइं दिर्णों का पारी खेल रहा था वो खेल रहा है फिलाल और साथ में कहले हैं यहां पार रियाज हुसेन जो कि अपना डिब्यू मैच खेल रहे नेदर लेंड्स के साथ तो भाई 40 भाईयों ने यहाँ पर लाइक किया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं तो भाई चलिए देखते हैं इस ओबर की आखरी गेंद का सामना करेंगे यहाँ पार रहमात सा बोईस बाईन अपना पाचमा ओबर डाल रहे हैं अब तक 22 रन दे चुके हैं इस ओबर में अब तक 7 रन आ चुके हैं भाई आखरी गेंद है इस ओबर की और सामना करेंगे रहमात सा राइट आम ओबर दे विकेट बाल डाल आता है फ्लाइट गेंग बाल को एगंस दा इस प्रिंच आके बाल को खेल दिया है एक्स्टर कवर की तरफ फिल्डर मौजूद है और यहाँ पर दो रन लेते वे दो नहीं यहाँ पर सिंगल मिलेगा और इसी सिंगल के साथ स्कोर जो है बाईस ओबर खतम हो चुका है बाईस ओबर के बाद आप गानिस्तान का स्कोर बीरासी रन एक विकेट के लुक्सान पर बने है तो भई यहाँ पर दोनों ही बलेबाज यहाँ पर बहतर इन साज़ेदारी बनाते वे अब तक इन दोनों के बीच साज़ेदारी की बात करें तो 60 रनों की साज़ेदारी अब तक इन दोनों के बीच बन चुका है और यहाँ पर 42 भायों ने हमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं देखना होगा कि आज यहाँ पर जिस तरीकी की पहली ओबर में पहली ओबर से दवाब बना के रखाता आफगानिस्तन के ऊपर मगर अब रहमत सा और रियाईज हुसेन ने मिलके इस दवाब से उबरते हुए अफगानिस्तन को पहुचा दिया है 82 रणों की स्कोर पे और यहाँ पर देखना होगा कि अगला बैट्समेन कौन आने वाला है फिलाल रहमत सा सामना करेंगे यहाँ पर वीवियन किंगमा जो की अपर तक चार ओवर डाले हैं इससे पहले चार ओवर में वीवियन किंगमा ने 12 रंदी हैं अच्छी एकोनमी रेट के साथ गेंदबाजी किया है वीवियन किंगमा ने आई हैं अपना 25 वावर डालने के लिए और सामना करेंगे रहमत साह兩個 पीटर सेलर चाहते हैं कि यहाँ पर विकेट निकाला जाए और इसलिए अपने तेजगेद बाज को लाए हैं राइट आम ओवर द विकेट बॉल करता हुआ पटकी वी लेक्स टेम पे पीछुई थी वो all ball चला गया है इस बार डिम मिड विगेट के दिज़ा में दो रन अलाम से ले लेंगे यहाँ पर रहमत सा बहुत ही बहतनी रनिंग बिटें दो विगेट और इसी दो रनों के साथ अफगानिस्तान का इसको 84 रन बन चुका है एक विगेट के लुकसान पे तो भाई दूनों बल्ले बाजों ने यहाँ पर अच्छी बल्ले बाजी करते वे नजर आ रहे हैं कितने ओवर का खेल है भाई पचास ओवर का है भाई पचास ओवर का मैच है ये थैंक्यू सो मच भाई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए फिर सेक बार इस ओवर की अगली गेंद और सामना करेंगे यहाँ पर रहमत सा बाई जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने कि बाई सब्सक्राइब जरूर कर लेना काफी बहतरीन मैच होता हुआ फिर सेक बार इस ओवर की यहाँ पर क्या लगता है बाई कौन सी टीम आज यहाँ पर जीतेगी कॉमेंट्स जरूर कड़े और कहां से आप आमारी कॉमेंट्री को सुन रहे है जरूर बताए रहमस सा जो की एक कावन गेंदों पर 33 रनों की स्कोर पर है फिलाल सामना करेंगे वीवीएन किंगमा की गेंद का यह बीवीएन किंगमा का पांचमा ओबर है और फिलाल 14 रन दे चुके हैं काफी अच्छी यहाँ पर गेंद बाजी किया है फिर सेक बार राइट आप ऑबर दो लेकर गेंद बाजी करता बार रहमस साख पटकिविग गेंती सौटव लेंदाली थी स्लोर बॉल और यहाँ पर कैच चुटा है ग्लोवर से ब्रेंडन ग्लोवर की हाथ से कैच चुटा है मीड ओफ में स्लोर बॉल था बॉल को पेस को भाब नहीं पाये थे बला आगे लेके चले गए थे बैट यहाँ पर मीड ओफ की तरफ बॉल गया था और यहाँ पर ब्रेंडन ग्लोवर की हाथ से कैच चुटा है और इसी के साथ डॉट बॉल होता हुआ बॉल भी होता हुआ तो भाई लाइक ज़रू करें थेंक्यू सो मजब लाइक करके सपोर्ट करने के लिए चुआलीस भाईयों ने हमें लाइक कर दिया है और आप भी हमें लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं तो दोनों ने पाड़ी को समालते हुए पूरी तरीके से पाड़ी को समालते हुए नजर आ रहे है यहाँ पूरी तरीके से पाड़ी को समालते हुए अफगानिस्तान के गुर्बाज आउट हो जाने के बाद रन की गति को जो है वो कम नहीं होने दिया है और फिलाल जो है कारें रन रेट तीन दसमलोग साथ दो का बन चुका है फिर से एक बार अफगानिस्तन की तरब से सामना करेंगे रियाज हुसेन और बॉलिंग करेंगे किंगमा का यह आकड़ी बॉल है इस ओबर का इस ओबर का अखड़ी गेंड और सामना करेंगे यहाँ पार रियाज हुसेन डाइनेहाद को खिलाड़ को डाइनेहाद से ओबर दो विकेट गेट बाजी करते वेक बीवियन किंगमा अच्छी गेंड बाजी किया है अब तक फिरसे एक बार पटकी भी गेंड शुआर बॉल था पूल करने की कोसिज बैट का एज लिया बॉल चले गया डीप स्कोर लेक की तरफ सिंगल मिल जाएगा और इसी सिंगल के साथ 23 ओबर खतम हो चुका है 23 ओबर के बाद स्कोर जो है 86 रंबर है एक बगेट के लुकसान पर तो हमारे साथ 45 भाईयोंने लाइक कर दिया है तो स्रिप और 5 भाईयोंने लाइक करना है ताकि यहाँ पर 50 लाइक तर जल से जल पहुँचा दे जी हाँ भाई यहाँ पर 45 लाइक तक अब 45 भाईयोंने हमें लाइक करती है तो आप भी लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं जी हाँ भाई आप भी यहाँ पर लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं तोनों के बीच अच्छे साजेदारी बनतावा नजर आ रहा है दो लों के बीच अच्छे साजेदारी बनता हुआ नजर आ रहा है और रियाईज हुसेन की बात करें तो 69 गेंदों पे इन्होंने 36 रन बना के नौट आउट है रामा सा 34 रनों के स्कोर पे नौट आउट है फिलाल देखना होगा कि यहाँ पर 24 मा ओवा डालने के लिए तैयार है साकीव साकीव जी हाँ यहाँ यहाँ पर साकीव आए हैं गेंद बाजी के लिए साकीव आए हैं गेंद बाजी के लिए तो हमारे साथ बने रही है साकीब जूलफीकार जो कि यहां पर गेंद बाजी करने के लिए आए हैं और सामना करेंगे यहां पर रियाईज पहली गेंद चीहां इस ओबर की पहली गेंद राइट आप ओवर दे विकेट बॉल दालतावा फ्लाइट गेंद और स्विप कर दिया है और बड़े सोट की कोई जोखिम नहीं लेते हुए क्योंकि जानता है यहां पर सिंगल करके कम से कम यहां पर 30-35 ओबर तक खेला जाए तो यहां पर आखले जो है रितेस क्रियेशन जी नहीं भाई अभी तक तो यहां पर बॉलिंग नहीं दिया गया है आरियन दत को जी हां आरियन दत को फिराल तो गेंद बाजी के लिए नहीं दिया गया है देखना पड़ेगा कि आरियन दत मुझे अभी बहुत सारे ओबर बाकी है बहुत सारे ओबर बाकी है आरियन दत को बॉलिंग दिया जाएगा ऐसा नहीं है कि नहीं दिया जाएगा मुझे लगता है कि अब तक यहां पर छे गिंद बाज को यूज किया है छे गिंद बाज को यूज किया गया है जी हां यहां यहां पर नेधरलेंड्स की तरफ से छे गिंद बाज को यूज किया गया है फिलाल देखना होगा कि यहां पर बर्लिंग करता हुआ इस ओबर की अंगली गेंद के लिए तैयार साकीब राइट आम अबर दोगेट इस बार बैकपूर में गये बॉल को लेग स्टेंप पे पीछ वी थी लेग ब्रिक डालने की कोशिस कर रहे हैं यहां पर साकीब जुल्फिकर और इसी के साथ 23 ओबर 4 गिंद के बार अफगानिस सथ के स्कोर 90 रन एक वेकर टूर सर पे कहां से कहां के लेके आ गया स्कोर को एक टाइम था जहां पर धाय यहां पर 2.50 की हिसाब से रन बनने था फिर से बार जिस्टेप ओट करके बहुदा सौर्ट यहां पार फिल्डर नीचे नहीं थे मगर खुसकिसमत रही यहां पर बड़ा सौर्ट की कोशिस तार याई हुसेन का दो रन जरूर आ गया है मगर मुझे लगता कि बाउंडरी लाइन पे लॉंग ओन लॉंग अफ में क कोई फिल्डर नहीं है मुझे लग डीप एक्स्टर कवर की तरफ एक फिल्डर है तीन चार चार फिल्डर जो है बाहर की तरफ रखे गहें और जहां पर लॉंग ओन पर कोई फिल्डर नहीं था अगर लॉंग ओन पर साइद फिल्डर रहते तो साइद इस बॉल पे आउट हो सकते थे फिलाल जो है यहाँ पर 24 ओवर के बाद अफगानिस्तान का इसको 93 रन एक विकेट के लुक्सान पर बने हैं 50 ओवर जी हाँ कौन जीतेगा मौनोज सोनी जी आपको बता दे कि यहाँ पर मैच जीत सकता है अफगानिस्तान क्योंकि करामती खान गेंदबाजी करेंगे भाई करामती खान जब गेंदबाजी करते हैं तो भाई यहाँ पर पूड़े 10 ओवर में कम से कम तर 3 विकेट जरूर लेंगे क्या लगता है भाई लेंगे की नहीं लेंगे कॉमेंट जरूर कड़े कॉमेंट करके मैं जरूर बताईए और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजिएगा और यहाँ पर विकेट जी नहीं महती उंदा सौट लगाय था रहमत सा जो की सामना करेंगे इस बार वीवियन किंगमा की गेंद का यहां पर गलत बात बड़ी जोड से लगा था सौट मगर रन नहीं बने बोलर ने सीदेबल बॉल जो है यहां पर पैड पे मरा था दोनहीं मुस्कुराते बे रहमसा और दीवियन किंगमा फिलाल इस ओबर के अगली गेन और सामना करेंगे यहां पर रहमसा राइट आम और दीवियन किंगमा इस बार सुर्वर बॉल था बॉल बैट का एज लिया डिप बैक ओड प्रॉंट की तरफ गया है और यहां पर फिल्डर आके बॉल को फिल्ड करें तब तक एक रन लेते बे रहमसा पहुंच चुका हैं से 30 रनों के स्कोर पे और स्कोर हो चुका है बैट 24 और तीन गेंद को बाई पचानवे रन एक फ्रेकर के लुक्सान पे 46 भायों ने हमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहां पर लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं पचास ओबर ही थे स्क्रियस जीन फिलाल मौजूद है और इस सोबर की चौथी गेंद जी हाँ इस सोबर की चौथी गेंद राइट आम ओबर दे विगेट बॉल राता हुआँ इसमार लेक्स्टेम पे पीछ भी गेंद थी वाइड बॉल का इसारा आमपयर का वाइड बॉल होना चाहिए जी हाँ वाइड बॉल का इसारा आमपयर का और इसी वाइड के साथ स्कूर जो है यापकरनिस्तन का 96 रन एक विगेट के लुकसान पे बन है तो भाई यहाँ पर 46 भाईयों ने में लाइक किया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं यहाँ पर वीवियन किगमा गेदबाजी करते वे फिलाल अफगानिस्तन का स्कूर जो है 96 रन बन है एक विगेट के लुकसान पे अभी यह 25 वाँ चल रहा है और इसके बाद और 25 वाँ खेलने हैं अब देखना होगा कि दोनों के बीच साजेदारी तो बहुत ही अच्छी बन चुकी है अब तक पांच एक्स्ट्र रन दिये हैं अच्छी गेंदबाजी किया है यहाँ पर नेदरलेंड्स ने वीवियन किंगमा की बात करें तो वीवियन किंगमा ने अब तक 19 रन दिये है गेंदबाजी में अपनी पांच ओवर चार गेंदगी हैं और यह इनका इस ओवर की पांच भी गेंदग और आमप्यार के लिए साइद मुझे लगता है कि बाल को चेंज करने की हिदायत दिया वीवियन किंगमा के हाथ में दिया है तो भैं लाइक जरू करें लाइक का मंदगता है सपोर्ट सपोर्ट हमें जरू करें इस ओवर की पांच भी गेंद और जिसका सामना करेंगे रियाई जुसेन 65 गेंदों का सामना की वे 42 गेंदों की स्कोर पे है रियाई जुसे डाइनाट के खिलाड़ी है ओवर दो गेंद बाजी करता हुआ सौट अब लेंद बाल डाली थी पूल कर दिया है बाल को डीब स्कोर लेक की तराफ जहां पर ब्रैंडन ग्लोवर फिलिंग कर रहे हैं और यहां पर सिंगल लेता हुआ और इस सिंगल के साथ इस कोर जो है चोविस ओवर पांच गेंद बाद अबक आखरी बॉल पे यहां पर अच्छी गेंद बाजी सीधा यहां पर विकेट कीपर के पास क्या है कोई रन नहीं डॉट बॉल होता हुआ 25 ओवर के बाद अफगानिस्तान का इसको 97 रन एक विकेट के लुकसान पर रियाई जुसेन जोकी 46 गेदो पे 43 जनोगी स्कोर पे रहमा 37 जनोगी स्कोर पे खेल रहे है फिलाल 6 गेंद बाज को यूज किया है किंग मार ने 6 ओवर कंप्लिट कर लिया है 6 ओवर ने 20 रन दिया है और कोई सफलता नहीं मिला एक बाद तो सफलता फ्लोएड को मिला था फ्लोएड जोकी 8 ओवर में 2 मेडेन ओवर लिये 17 रन भी दिये और एक विकेट भी निकाला गुरुबाज का बेंडन ग्लोवर तीन ओवर डाले है 12 रन दिये और कोई सफलता नहीं मिला है बोईस भाई ने 5 ओवर डाले 23 रन दिये और इनको भी कोई सफलता नहीं मिला है पिटर सिलर ने 2 ओवर डाले है और साकीव जुल्फे करने 1 ओवर डाले है फिलाल देखना होगा कि यहाँ पर कौन आते हैं गेंद बाजी के लिए साकीव जुल्फे कर जो कि यहाँ पर बॉलिंग करेंगे और सामना करेंगे जुल्फे करके इस ओवर की लिए गेंद कर लास्ट 30 केदों पर 27 रना है तो इच्छी यहाँ पर दोनों ही बल्ले बाजों ने बल्ले बाजी किया है थैंक्यू सो मजब लाइक करके सपोर्ट करने के लिए 49 भायों ने में लाइक किया है और यहाँ पर सिर्फ एक लाइक दूर है 50 लाइक से इस उबर की अगली गेंद राइट आम अबर दो गेंद बैक पूर्ट में जाके बॉल को खेलने की कोशिस मगर कवर में फिल्डर मौजूद है पीटर सेलर जिर्फ ने बॉल को रोका है कोई रन नहीं डॉट बॉल होता हुआ तो यहाँ पर कोशिस होगी कि अफगनिस्तान अपना सौरन जल्दी से जल्दी पूरा करे सिर्फ एक रनों की जोरत है इस उबर की पांच भी गेंद फिल्द एक बार और इस बार हलके सब बैटर से खेल दिया है पॉइंट की दिसा में मगर फिल्द बैर एक बार डॉट बॉल होता हुआ अभी तक यहाँ पर पच्चीस उबर पांच गेंद हो चुका है यहाँ पर डीप एक्स्टर कवर की तरफ और इसी 6 रन यहाँ पर एक रनों के साथ 26 ओवर के बाद अफगनिस्तन के सको सो रट एक वकेट के लुकस्तान पर बोलर यहाँ पर फिलाल जो है छे गिंद बाज को यूज किया है हिरतेस क्रियेशन जी आठ गिंद बाज अभी तक तो नहीं यूज किया है फिलाल यह छे गिंद बाज यहाँ पर यूज किया है अब देखना होगा कि अगला गिंद बाज किसी को यूज करते है फिलाल 26 ओर के बाद अफगानिस्तान का स्कोर और 100 रन एक वकेत कर उफसान पे ब्लेंडन ग्लोवर आया है गेंदबाजी के लिए ये इनका चौथा ओबर है ब्लेंडन ग्लोवर का ये इनका चौथा ओबर है और देखना होगा इस चौथे ओबर में कुछ अलग कर पाते हैं की नहीं आप चलिए दोनों ही परले बाजी यहां पर परले बाजी करते हुए नजर आ रहे हैं यहां पर चौथा ओबर डाप रहे हैं तिलाल स्कूर्ट यहां पर 101 रहनों का बन चुका है एक बिटके के लिपसान के और यहां पर 27 ना ओबर चल रहा है रियाईज एकतर गेदो पर च्याली यहां पर 46 अमरी स्कूर पिखे हो रहे हैं वही अमारे साथ तो जिदी भी भैज चुट चुके हैं सभी के बदेंगे वही यहां पर 27 अबर चल रहा है इस अबर की चौथी दिन और सामना करेंगे यहां पर फिर तक बार रहमत साथ बहुत खेल दिया है सिंगल लेता हुआ स्कूर को आगे बढ़ा दिया है आपको बतादें दूनों बल्ले बाज यहां पर दूनों ही बल्ले बाज है सिंगल लेके स्क्राइक को रोके करें ज्यादा जोखिम नहीं ले रहे हैं क्योंकि जानते हैं यहां पर तूरे अगर यहां पर तूरे अगर खेला जाए तो अलांच यह स्कूर्ज है बहुत अच्छे हो सकते हैं सब्सक्राइब कर लिए फिलाल बहतरी नमाच होता हुआ जी हैं बहतरी नमाच होता हुआ नजर आग रहा था इसे लेकर लिगेंज इस वार पट्की लिगेंज थी खेल दिया बैक ओट पॉइंट की तरह चार रन अगर लिए रहमसा और इसी चौके के साथ अपना पचास भी पूरे कर लिए हैं लियाज हिसन नहीं यह पर पचास पूरे किया है बहतरी नमाच है बाई अपनी जो बहुत ही बढ़िया सो यह पर वाइड बॉल लेक्स टेम से काफी बाहर बॉल था वाइड बॉल दिया है यह पर ब्रेंडन ग्लोवर ने यह इनका चौथा ओवर है एक अथिरिक्तरगान स्कोर बोर्ड पे आता हुआ लाइक का मदबत है सपोर्ट सपोर्ट हमें जरू करे और चैनल पर पर चैनल को सबस्क्राइब जरू करे फिलाल यहां पर बहतरीन मैंच होता वा नजर आ रहा है दोनों बल्लेबाज लगातार कोसिस कर रहा है कि यहां पर एक अच्छी स्कोर खराकर दिया जाए 27 ओबर के बाद 171 प्रिकेट के लुक्तसान पे फिलाल 73 गेंदों का सामना की वे 75 रनोगी स्कोर पे खेल रहे हैं दोनों ही बल्ले बाच तो भाई बने रही हमारे साथ लाइक जोरू कीजिए और फिलाल जो है यहां पर स्कोर काट की अगर बात करें तो यहां पर एक बिकेट के लुक्तसान पे 107 रन बन चुके हैं 27 ओबर के बाद रियाई जुसेंजों की 50 रन बना के खेल रहे 73 गेंदों का सामना की वे और रहमसा 63 गेंदों पे 49 रनों के स्कोर पे खेल रहे हैं अफगानिस्तान का स्कोर हो चुका है 27 ओबर के बाद 107 रन बै अब हमारे साथ बने रहेगा लाइक जरूर किजीएगा और चैनल पर जैनल को सब्सक्राइब देज्यूर किजीएगा बहतरीन मैच होता वाँ फिलाल है यहां पर नजर आ रहा है तो भई यहां पर हमारे साथ बने रहिएगा जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए भई सब्सक्राइब जुरूर कर ले अफगानिस्तान और यहां पर मैच काफी रोचक हो जाएगा आखिर तक क्योंकि यह मैच जितना चाहेगी यहां पर जी हां यह मैच जितना चाहेगी नेधरलेंड्स तो फिर से एक बार बने रही है हमारे साथ और यहां पर विकेट जी हां कैच ले लिया गया है और इसी के साथ विकेट रिया एज ने बॉल को खेलने की को साकिव जुल्फे करकी गेंती फ्लाइट गेंती आगे निकल के खेलने की कोसिस बैट का एज लिया और फिर से एक बार मुझे लगता है की कैच ले लिया गया है और इसी के साथ है दूसरा विकेट जो यहां पर साजेदारी बनती भी नजाल आ रही थी यहां पर विकेट गिनने के बाद दूसरा विकेट भी चला गया है फ्लाइट गेंती थोड़ा सा स्टेप आउटनर के खेलने की कोसिस बाल बैट का एज लिया और यहां पर कवर में फिल्डिंग कर रहे फिल्डर ने कैच ले लिया है और इसी के साथ दूसरा विकेट भी चला गया है कैच लेने वाले खिलाडी है यहां पर डी लीडी जी हां डी लीडी ने कैच लिया है भाई तो भाई हमारे साथ बने रहे हैं लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा कि अगरा 272 तीन गिंदो को बाद 108 रंड दो विकेट पूर्पसान के यहां पर प्री आये जुसेंद आउट होग चुका है कि अग्याश कशक्तर गिंदो पे 50 रंगी स्कोर्ट पे पचास रंगी स्कोर्ट पे आउट होग चुका है कि अग्याश कर आप अग्याश कर दो चुका कर दो कि अग्याश कर दो कर दो मैदान पर मुझे लगता है कि यहाँ पर नजीमूल जर्थान आए हैं खेलने के लिए तो भैं हमारे साथ बने रहे हैं लाइक जलूर कीजिए यहाँ पर साकीब जूलफे करने विकेड नղिया है यहाँ साकीब जूलफे करने विकेड निकल लिया है भई पर आठी सर्माजी यहां पर बैटेंग अले वीजाई सर्माजी हमारे साथ जूर चुके हैं तो इसी तरीके साथ जूरे रहेगा लाइक जरू कीज़ेगा और चैनल प्रतमा चैनल को सब्सक्राइब जरू कीज़ेगा दून ही हस्मतुला ने आते ही अपना सिंगल रनों से खाता भी खोल लिया है 28 ओबर के बाद 110 रन बने है दो विकट का लुक्सान पे अफगानिस्तान के फिलाल यहां पर दूसरा विकट भी चला गया है जो की एक बहतरीन बैटिंग कर रहे थे रियाएज हुसेर और अच्छी साज़ेदारी यहां पर अच्छी पार्टी बाड़ी खेला है 75 गेंदों पर 50 रनों की एक अच्छी पारी अपनी डेवी मैंच पर खेला है हसमतुला और फिलाल मैदान पर है और रहमत साजो की 41 रन बना के मैदान पर है दोनों ही बल्ले बाज फिलाल नौट आउट है और देखना होगा कि यहां पर अगला गेंद बाज कौन आता है 28 ओवर के बाद अब गनिस्तन का स्कोर हो चुका है 110 रन दो विकेट के लुकसान पर फिर सेगबार लिक्स टेम से बाहर बाल वाइड बाल का इसारा आमपयार का बैन एन गलोबर आए है अपना पाच्वावर डालने के लिए आते ही पहली गेंद लिक्स टेम से काफी बाहर था जिसको वाइड बाल दिया गया है फिर सेगबार इस ओबर की पहली गेंद सामना करेंगे रहमासा राइट आप ओवर दिविकेट गेंद बाजी करता हुआ और इस बार फुल लिंद बाल बाल को ड्राइब कर दिया है सीली मीड ओफ के उपर से बाल चला है और यहांपर बहुत ही बहती बैतल इंद फिल्डिंग बीवी एन किंग मा का बहुत ही अच्छी थ्रो भी यहांपर रन नहीं ले पाए डॉड बाल होता हुआ अच्छी लेंद पर डाला था बॉल को बिडिल स्टैम का बॉल था फुल लेंद बॉल तो रहमत साक अपना क्या पचास रन पूरे कर पाएगा यह देखना होगा गाई तेंक यू सो मजब लाइक करके सपोर्ट करने के लिए यहांपर तरह पर भायों नहीं लाइक किया है आप भी लाइक कर सकते हैं और दोनों ही बल्ले बाज देखना होगा कि यहांपर कोशिस करने होगी रहमत साको यहांपर इस मैच में अगर अपना पचास रन पूरे करते ने की क्योंकि 41 रनों की स्कोर पे खेल ला है और अपने जो 50 रन है वो 9 रन दूर है अफगानिस्तान की एक अच्छी सुरुवात मिल चुका है 111 पे दो हो चुका है 2800 वद दो गेते के बाद और इस स्कोर को यहांपर अफगानिस्तान कहां तक ले जाते हैं देखना होगा इस ओबर की तिसरी गेंद सामना करेंगे रहमा सा राइट आम ओबर दो गेंद बाजी करता हुआ फुल लेंद बाल लेक्स टेम पे पीछवी गेंद इबाल को फ्लिक कर दिया है मगर इस बार मीड आन पे फिल्डर मौजूद है बाल को रोग लिया है बहतर इन देखने के लिए मिला है लेदर लेंड्स के तरब से दो कैच जरूद छूटे है पहली यहाँ पर फ्लोएट की गेंद पर एक कैच होड़ा था पीटर सेलर ने और एक कैच होड़ा था साइद ग्लोवर ने मगर उसके बाद और दोनों कैच को छोड़ दिया जाए तो बाकी जिदने भी फिल्डिंग हमें देखने के लिए मिला है वो काफी स्तांदार था और लगातार सिंगल डोकर दिया है यहाँ पर ब्रैंडन ग्लोवर ने तो आप भी यहाँ पर लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं रामत सा जोकी 41 रनों की स्कूर पर खेलना है सामना करेंगे इस ओबर की पाँच भी गेंद का ब्रैंडन ग्लोवर बॉलिंग करते हैं उनके लिए तेया इस ओबर की पाँच भी गेंद और फ्राइट आप ओवर दो गेंद बाजी करते हैं इस ओबर की पाँच भी गेंद इस बार पठकी भी गेंद थी हल्क स्लोवर बॉल था बॉल को खेलने की कोशी सकंदे की उचाई पर बॉन बाउंस का इस अराम प्यर का मगर अच्छी गेंद यहाँ पर मैं कहूंगा ब्रैंडन ग्लोवर का साजी भी गेंद बाजी यहाँ पर और इसी के साथ 28 ओवर पांच के लिए हो चुके हैं भाई हमारे साथ बने रियर लाइक जरूर कीजे और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा बहतरीन मैच होता हुआ फिला फिर एक बार पीटर यहाँ पर बॉलिंग करता हुआ ब्रैंड यहाँ पर ग्लोबर इस बार थोड़ी सी स्टेप ओट करके बॉल को खेल दिया है मिड ओफ के तराफ मगर वाँ पर वीवियन किंग मा जैसी तावर तोर फिल्डर मौजूद है कोई रन नहीं डॉड बॉल हो चुका है 111 रन दो विकट के लुकसान पर तो भाई यहाँ पर अब तरेपन भाईयों ने हमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं फिर आल अब गानिस्तान का स्कोर हो चुका है 111 रन दो विकट के लुकसान पर अब तक यहाँ पर नेदर लेंड्स ने साथ रन जो है वो एक्स्ट्रा रन दिया है और 29 ओवर के बाद फिलाल अभी भी 21 ओवर बाकी है तो दिखना होगा कि इस 21 ओवर में अफगानिस्तान जो है कितने रन चोड़ते हैं फिलाल हमारे साथ जीतने विभाई जूख चुके हैं तो लाइक जरू करें लाइक का मत बताए सपोर्ट हमें जरू करें और चैनल प्रदब चैनल को सब्सक्राइब जरू करें क्या लगता है भाई आज इस मैच में अफगानिस्तान जो है कितने रन का टार्गेट दे सकता है जी हाँ कितने रनों का टार्गेट यहाँ पर दे सकता है भाई फिलाल 39 ओवर हो चुका है फिर से एक बार आरियन दत्ता भाई और बहुत देर से रितेस क्रियेशन जी कर रहते कि आरियन दत्ता जी हाँ आरियन दत्ता है गेंद बाजी के लिए रितेस्ट्रियेशन जी पूछ रहते आडियन दत्ता कब आएंगे बॉलिंग करने के लिए तो यहां पर 29 ओवर में 30 ओवर डालने के लिए दिया गया है और पहली गेंद डॉड़ बॉल से सुरुवात किया है बहुती बढ़िया गेंद बाजी यहां पर आडियन दत्ता का लेक्स टेम पे फुल टॉस था फाइदा ने उठा पाए यहां पर अफगानिस्तान के हसीमत तुल्ला हसमत तुल्ला ने और आडियन खान एक बहतरी गेंद बाज है तो चलिए देखते हैं आडियन खान यहां पर गेंद बाजी करते हुए नजर आ रहा है और लगाता डॉट बॉले करता हुआ बैट्समन को फुल टॉस देंगे तो भाई आपको फाइदा मिलेगा हसमत तुल्ला यहां पर बड़े सौट ले सकते है इस ओबर की तिसरी गेंद राइटाम राउम यहां पर ओबर दो गेंद बाजी करता हुआ इस बार फ्लाइटेट गेंद थी विद दा स्पिंग बॉल को खेल दिया है लॉग ओन की तराफ सिंगल मिल जाएगा हसमत तुल्ला को और स्कोर हो चुका है अपगानिस्तन का 112 राइट के लुक्सान पे अगर आप भी हमें सुन रहे तो आपको पता दे कि आपर आरी अंदर ता आ चुके है गेंद बाजी के लिए और फिलाल कारें रेंडर जो है यहाँ पर अफगानिस्तन की थोड़ी सी नीचे आ चुका है और मुझे लगता है कि अब थोड़ी सी हाथ खोल के खेलने होगे रहमत सा को फिर से एक बार बॉलिंग करता है रहमत सा को रहमत सा जो कि यहाँ पर एक तालीस रणों की स्कोर पर राइट आम ओबर दुगेंद बाजी करता है इस वर की चाथी गेंद और बॉल को खेल दिया है लोंग उन की तरफ इस बार और यहाँ पर सिंगेल मिल चाएगा दुन ही बले बाज यहाँ पर बड़ा सौट की कोई रिक से नहीं ले रहे और यहाँ पर सिंगेल तो भई हमारे साथ बने रहे हैं लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब पर जरूर कीजिए बहतरीन मैच होता हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है तो चौवन भाईयों ने हमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके जरूर सपोर्ट कर सकते हैं रहमात सा जोकी 72 गेदों पर 42 रणों की स्कोर पर है और दूसरी तरब 30 ओवर के बाद स्कोर जो है यहाँ पर 114 रण बने हैं दो विकट के लुकसान पर जी हाँ 14 याँ पर 30 ओवर कतम हो चुका है 30 ओवर के बाद अफगनिस्तन का स्कोर जो है यहाँ पर बने हैं 114 रण दो विकट के लुकसान पर तो भाई है आपने पहली ओवर में स्रिप तीन रण दे हैं हसमतुला स्रिदी जहो की कप्तान है इस ट्रिप के वो यहाँ पर बल्ले बाजी करेंगे दिखना होगा कि कौन गेंद बाजी यहाँ पर गेंद बाजी करेंगा थैंक्यू सो मजब बैल लाइक करके सपोर्ट करने के लिए तेंक्यू सो मज़ बैल लाइक करके सपोर्ट करने के लिए हसमतुला जो कि एक बाय हाथ के खिलाडी है और ब्रेंडन ग्लोवर अपना छटा ओवर डालेंगे अब तक पांच ओवर में 20 रन दे चुके हैं अपना छटा ओवर डालेंगे ब्रेंडन ग्लोवर तो चलिए देखते हैं याप और हसमतुला साथ गेदों पे तीन डनों की स्कूर पे खिलते पे नज़र आ रहे हैं सामना करेंगे ब्रेंडन ग्लोवर की गेंद का चीहाँ ब्रेंडन ग्लोवर याप और बाय हाथ के खिलाडी को डाइने हास से रांड व金 गेद गेदबाजी करता हुआ हसमतुला कोड रांड विक गेद गेदबाजी करता हुआ ब्रेंडन ग्लोवर इसोबर की डूसरी गेंद परके वी गेंद पन्रेंडन पे पीछ भी गेंद एक दो फिल्डर लॉंग ओन लॉंग ओफ में हैं यहां पर दो फिल्डर जो है ओन साइड में लखे हैं फिलाल हस्मतुला इस ओबर की अगली गेन का सामना करेंगे इस ओबर की तिस अगली गेन का सामना करेंगे हस्मतुला जो की आठ गेनों पे तिन रनों की स्कोर पे हैं फ अमारे साथ कौनकोर भाई जो यहाँ पर 56 भाईों ने आमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहाँ पर लाइक कर दिया हैं तो चलिए दिखते हैं यहाँ पर अमारे साथ ब्रेंडन ग्लोबर अपना चटा ओबर डाल रहा है प्रोजेक्टेडी स्कोर की अगर बात करें तो अभी भी यहाँ पर पांच की करीब अगर रन बनते हैं अफगानिस्तान करीब पांच की करीब करके रन बलाते हैं यहाँ से तो मुझे लगता है दोसो बारा की करीब रन यहाँ पर बन चाएगा फिलाल राहमात सा बैटिंग करता हुआ 73 गेदों पे 42 तनों के स्कूर फे सामना करेंगे ब्रेंडन ग्लोवर की गेंद बाजी का 31 मां ओवर चलता है राइट आम ओवर दर विकेट गेंद बाजी करता हुए यहाँ पर राहमात सा को पटकिवी गेंद थी बैट का एज लिया बॉल चला गया डिप बैक्वार्ट पॉंट की तरफ सिंगल लेके यहाँ पर स्टाइक को रोटेट किया है और इसके साथ अफगानिस्तान का इसकोड़ 116 रन दो विकेट के लुकसान पर आपके आरी अंदता ने एक ओवर में तीन रन दिया है आरी अंदता आय है और एक ओवर डाल भी चुके है और इस एक ओवर में उन्होंने तीन रन दिये है फिराल हमारे 57 भायोंने लाइक कर दिया है तो इसी तरीके से भाई लाइक करें और चैनल प्रदबाद चैनल को सब्सक्राइब पर जरू कर ले भाई फिलाल याँ पर तीस ओबर पांच के इंदों को बाद 116 लाद दो विकेट लुकसार पर बॉल की जो है याँ पर अमप्यार से थोड़ी सी बातचीत होते वे कप्तान पिटर सालर की फिलाल बैच रुका हुआ है फिलाल मैच जो है रुका हुआ है थैंक यू so much बाई like करकर करने के लिए थैंक्यू सो मच भाय लाइक करकर सपोर्ट करने के लिए यह पर अठावन भायोंने हमें लाइक कर दिया है थैंक्यू सो मच यहाँ पर मुझे लगता है यहाँ पर किंगमा को वर्ण करते वे बॉल को खराब करने का यहाँ पर किंगमा को वर्ण करते वे बॉल को खराब करने के लिए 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 मुझे लगता है कि उनको वर्ण किया है अमप्यार ने और नय गेंद को लाया गया है जी हाँ नय गेंद को लाया गया है मैच के लिए तो थेंकियो सो मज़ भाई लाइक ज़रूर करें बॉल को चेंज कर दिया गया है जी हाँ बॉल को चेंज कर दिया गया है फिलाल हमारे साथ बने रही है या पर भी बिएन किंग मा बातचीत करते हुए तो भै आखरी बॉल है ये इस ओवर का ब्रेंडन गलोवर का ये आखरी गेंध है इस ओवर का और सामना करेंगे हसमतुला तो भै लाइक जरू करें लाइक का मज़बत है सपोर्ट सपोर्ट है जरू करें फिलाल बॉल के लिए या पर बॉल चेंज किया गया है नया बॉल लाया गया है 12 इस इनिंग्स में 12 एक्स्टर रन मिले हैं 121 पे पहुँच चुका है रन और दो विकेट के लुक्सान पे यहाँ पर राइट आम राउंड देगेट बॉल करता हुआ हसमातुला को अप्स्टेम पे बाहर बॉल और यहाँ पर डॉट बॉल होता हुआ और इसी डॉट बॉल के साथ इस कोर जा है यहाँ पर 121 रन 31 ओवर कतम हो चुका है 31 ओवर के बाद 121 रन दो विकेट के लुक्सान पे पाँच रन एक्स्टर मिले है यहाँ पाँच रन एक्स्टर मिले है अफगानिस्तान को बॉल को खराब करने के लिए यहाँ पर वीवियन किंगमा बॉल को खराब किया था और इसके चलते पांच तिरिक्तर रन मिले हैं अफ़गानिस्तान को तो भई हमारे साथ बने रहे यह लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर दो पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए फिलाल यहाँ पर 121 का स्कोर बन चुका है वो भी दो विगट के लुकस्तान पर 31 ओवर के बाद और मैदान पर बने हुए हैं यहाँ पर दोनों खिलाडी रहमाथ सा जो की चोहतर गेंदों पर 43 ओवर के स्कोर पर और हस्मतुला जो की यहाँ पर 11 गेंदों पर 4 रन मना के फिल्स है एक बार बता दे की यहाँ पर रहमाथ सा जो की यहाँ पर सामना करेंगे देखना होगा अगले गेदबाज कौन है जी आ आरियन दर्थ आरियन दर्थ आये हैं गेदबाजी के लिए और सामना करेंगे रहमाथ सा डाइने हाथ के खिलाडी को डाइने हाथ से ओवर दोविकेट गेदबाजी करते हुए आरियन दर्थ पोजेक्टे डिस्कोर की बात करें तो यहां पर मुझे लगता है कि 220-25 के आसपास यहां पर अफगानिस्तान के रन बन जाएगा मुझे लगता है 240 के करीब यहां पर रन बन सकते हैं अफगानिस्तान के आपको क्या लगता है भई कॉमेंट जरू करें כ idols comment करके मैं जोरू पता है इसंगल कि पहली गेन 32 में ऑफर की पहली गेन और यहां पर बैट पूर में जाने से मजबूर किया है बॉल को खेल दिया कवर्फ की पारिसर के लिए बागे है और यहां पर काफी इसान सिंगल रहमत सा ने लिया है और इसी सिंगल के साथ स्कोर भी अफगानिस्तान का 122 रन तक पहुँच चुका है यहां पर काफी बहतरी नहीं पाड़ी खेलतावा अफगानिस्तान की अगर बात करें तो यहां पर अफगानिस्तान की तरब से रहमत सा ने 2013 से लिके 2022 तक 89 मैच खेल चुके हैं और 89 मैचों में 2615 रन है सबसे बेस्ट इनका ODI में 114 रन बना है 36 का एवरेज है तो काफी अच्छे खिलारी है रहमत सा और अगर बात करते हैं इसके बाद आने वाले खिलारी नजीमुल जादरान की अगर बात करें तो नजीमुल जादरान ने अब तक 2012 में इनका डेबी हुआ था नजीमुल जादरान का और 2012 से लेके 2022 तक 73 मैच खेल 404 रन नौट आउट ये इनका सर्वच्च स्कोर है एक दीवसिया क्रिकेट में 29 की आउसत है 29 की एवरेज है जिन्स एवरेज है ये 1644 रन नजीमुल जादरान ने बनाए हैं नजीमुल जादरान इसके बाद आने वाले खिलारी है तो ये भी अच्छे बात्समैन है तो है और चार रन मिल गये है और रहमासा इसी चौके के साथ पहुच्च चुके हैं 48 रनों के स्कोर पे और यहाँ पर स्कोर हो चुका है भई आपको बता देकी 127 रन फिस एक बार रहमासा 48 रनों के स्कोर पे सामना करेंगे आरियन दा तक इस ओपर की एगली गेंद का क्या इस से गेंद पे अपना दो रन लेके अपना पचास पूरे कर पाएंगे रहमासा डाइनाइट का खिले गोवर दो गेंद बाजी करता हुआ इस पर बैक पूर में जाके बॉल को खेल दिया है आरी अंदार्ता का यह दूसरा ओवर है और सामना करेंगे रहमासा राइट आम अबर दो विकेट बाजी करता हुआ इस पर फ्लाइट अगेंद हल्के बैड़ो से खेला है बॉल को मीड़ आउफ के तरफ सिंगल लेने का चाहते थे मगर यहाँ पर कोई रन नहीं डॉड बाल होता हुआ 32 ओबर कम्प्लिट हो चुके है अब गानिस्तन का स्कोर 127 रन तो विकेट के लुक सांग पे फिलाल अब गानिस्तन के अगर बात करें तो यहाँ पर दोनों ही बल्लेबाज काफी जबरदस्त खेलता वा हस्मतुल्ला की बात करते हैं तो हस्मतुल्ला अब तक 2013 से लेके 2022 तक 44 एक दीवस यह मैच खेल चुके है 44 एक दीवस यह मैचों में इनोंने 34 की एवरेल से 1285 रन बना चुके है 97 रन इनका हैस्ट स्कोर है वो में नौट आउट से और काफी बहतरी खेलते हैं 2013 में हस्मतुल्ला साहीदी का डेबी हुआ था और साहीदी का डेबी हुआ था आपको पता दे वांडे में इंडिया के खिलाब बैंगलू में 2000 डेबी हुआ था केनिया के खिलाब ODI में 2013 में 2018 में टेस्ट खेले हैं 2013 में इनका एक दीवस यह करियार में डेबी हुआ था तो देखना होगा भाई यहां पर क्या कमाल करते हैं क्योंकि इस ओबर की अगली गेन और सामना करेंगे हसमातूला इस ओबर की दूसरी गेन सामना करेंगे हसमातूला बायाथ के खिलाडी को डाइने हाथ से रो राउंड अगर बग्रता जी कारता हुआ बायाथ को डीप एक्स्टा कबर की तरफ सिंगल लेता हुआ और इसी सिंगल के साथ स्कोर जो है 32 अबाद दो गेनों के पाद 128 जन दो विकेट के लुकस्तान पे बना है भाई या पार जिनने भी भाई जूर चुका है मारे साथ लाइक जरू कड़े लाइक का मदब बता है सपोर्ट सपोर्ट हमें जरू कड़े रहमत सा जो कि 48 रनों के स्कोर पे खेल रहे है फिलाल अपने 50 से अर्द सतक से अपने अर्द सतक से 2 रन की दूरी पे है जी हाँ याँ याँ पर रहमत सा अपने अर्द सतक से दो रनो की दोड़ी पे है और थोड़ा सा मुझे लगता है कि कैसे हो है राजी ब्राजन तिर्के जी थेंकिव सो मज़ भाई अमारे साथ चुड़े रहने के लिए मैं बहुत ही बढ़िया हूँ और उम्मीद करूगा कि भाई राजी ब्राजी ब्राजन तिर्के जी अब भी बहुत ही बढ़िया है और थेंकिव सो मज़ भाई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए गेंधबाजी करता हूँ ब्रेंडन ग्लोबर अपना 4 ओवर डाल रहे हैं अब तक अप्पी साजी भी सठी के गेंधबाजी किया है ब्रेंडन ग्लोबर ने यह इनका 7th ओवर चल रहे है और फिलाल 23 रण देचुके हैं और यहां पर हावे खेल दिया है बॉल को और पॉइंट में बहुती बहुती बहुतर इन कैच विकेड ब्रेंडन ग्रोबर को रहमसा 48 दिनों की स्कोर पे आउट होता हुआ ओप्स टैम के बाहर पीछुई ती गेन हाथ खोलने का मौकाविला था इस बार रहमसा को खेल दिया था पॉइंट की उपर से खेलने की कोशिज मगर पॉइंट में बहुती जबरदस फिल्लिग मैंने बहले ही का था कि पॉइंट में बहुती बहतरीन फिल्लिंग कर रहे है यहां पर आयलन्न के खिलारी ने और इसी के साथ तिस्रा विकेट गिरता हुआ रहमासा की रूप में 128 पे यापतीन विकेट आउट हो चुके है रहमासा आउट हो के पैबिलियन की ओर चल चुके है रहमासा का कैच लिया है डी लीडी ने दी लीडी का ये दूसरा कैच था जो की पॉइंट में लिया है और इसी के साथ आपको बता दे कि या पर अब गरनिस्तान के उपर दबाब और भी भर जाएगा तिसरा विकेट चला गया है एक पूरे सेट बैट्समन जो की रहमासा 48 रनों की स्कोर पे आउट हो गये है ब्रेंडन ग्लोबर का अपना पहला विकेट मिल चुका है और 48 से रनों की स्कोर पे आउट होता हुआ अब देखना होगा कि मुझे लगता है नाजीम उल्ला जद्रान आने वारे है यहां नाजीम उल्ला जद्रान आने वारे है जिरना होगा कि कौन आते है भाई मुझे लगता है कि नाजीम उल्ला जद्रान आने वारे है यहां पाई तो लाइक जबर करे वाई ड्रिंक्स ब्रेक हो चुका है ड्रिंक्स ब्रेक के बाद दोबारा से थोड़ी देर में मैच स्टार्ट हो जाएगा ड्रिंक्स ब्रेक से जाने से पहले विकेट खो दिया है अफगानिस्तान ने आज ये टॉस जीता टॉस जीत के पहले गिया पर बले बाजी करने का फैसला किया पहले बले बाजी करते हुए अफगानिस्तान ने अपना तीसरा विकेट खो दिया है राहमस सा आउट हो चुके हैं 48 जनों के स्कोर पे और स्कोर या पर अफगानिस्तान का 128 नंतीम विकेट के लुकसान पे बने हैं का कैंट hoc WILL toute अ कहएंट हैं कर आहर मिलद के लोका के लुकसा नंतीम लोंजब यूपारिक्ट्म के लुकसान से लियाओत ऑल यूझन साना वहाँ प्समेंगोगी उे धूफदो कर लुकस्व foreigner तो भाई बने रहिएगा लाइक जुरू किजिएगा और चैनल पर चानल को सब्सक्राइब जुरू किजिएगा तो चलिए देखते हैं जद्रान और स्ट्राइक जद्रान स्ट्राइक लेंगे बाई और पहली गें का सामना करेंगे यहां इस ओवर की पांच भी गेंद और यहां पार डॉर्ट बॉल होता हुआ नजीमुल्ला जद्रान फिला नए बल्ले बाज है नजीमुल्ला जद्रान की मैंने बात किये हैं 73 मैच केल चुके हैं और 73 मैचों में इन्होंने 1644 रन बना चुके हैं और 1150 और 100 रन बना चुके हैं 104 रन का सबसे अधिक स्कोर है तो भई हमारे साथ बने रही है आखिर काड यहां पर दिखना होगा की अफगानिस्तान जो है इस मैच में कितने रनों तक पहुँच पाता है 33 ओवर के बाद स्कोर जो है अफगानिस्तान का 29 रन तीन विगेट के लुकसान पे लास्ट भिकेट जो यहां पर रहमत सा आउट है है वो 48 रनों पे आउट है है रियाज और रहमत उल्ला ने पाड़ी को सवालते वे अच्छी साजेदारी लिभाई और रियाज आउट हो चुके थे साकीब जलफेकर की गेंद पे 50 रनों की स्कोर पे और रहमत सा फिलाल बैनन गोवर की यहां पर आउट हो गेंद पे आउट है है और डी लीडी ने कैच लिया है नजीम उल्ला एक रनों से अपना खाता भी खोल लिया है आरियन दत आया है गेंद बाजी के लिए दो ओवर में नौ रन देके यहां पर फिलाल गेंद बाजी करेंगे और यह इनका तीसरा ओवर है अच्छे गेंद बाज है देखना होगा यहां पर फिकेट ले पाते हैं कि नहीं बाए हाथ के खिलाड़ी है नजीम उल्ला जदरान डाइनया से ओबर देवे गेंद बाजी करता हुआ लेक्स्टर पे पीछवी गेंद बाज़कर फिलिक कर दिया है सौट थार्ड मेंड की तरफ कोई रन नहीं डॉट बाज होता हुआ तो भई हमारे साथ बने रही है आरियन दत्ता अपना ये तीसरा होगा डाल रहे है और फिलाल अफगानिस्तान का स्कोर 139 रन है नजीम उल्ला जद्रान की अगर बात करें तो नजीम उल्ला जद्रान ने 2012 में अपना डेबियू किया था और यहां पर चौका मिल चुका है बैट का एज जिलिया था और बॉल चला गया है थार्ड मेंड की तलब चार रनों के लिए बीवी एन किगमा पीछे थे मगर यहा अप गानिस्तान का स्कोर्ड 133 रन बन चुका है बई जी तेंक यू सो मजब या प्श्याइम उस्या बापल गुप जी अमारे साथ जूर चुका है बई तेंक यू सो मजब बाइक चूरने के लिए और आप भी अमारे साथ जूरे रहए यहां जरू कीजेगा फिलाल हमारे साथ जितने भी भाई जूर चुके हैं सभी को बता दे कि यहाँ पर बल्ले बाजी कर रहा है नजीमूल चाध्रान इस बार रिवर सुप करने की कोशिज मगर पॉइंट में बहतर इन फिल्डिंग विवियन कीमा खा विवियन कीमा जोकी यहाँ पर फिलाल पॉइंट में फिल्डिंग कर रहा है हमारे साथ जितने भी भाई जूर चुके हैं समको बोलेंगा भाई लाइक जरू कड़े लाइक का मलब बता है सपोर्ट सपोर्ट हमें जरू कड़े फिलाल दो गेंदे बागिया इस सोवन में फिर इक बार रिवर्स वीप और यहाँ पर चार रन सौर्ट थार्डमेन के फिल्डर के उपर से बॉल निकल गया है यहाँ पर चार रनों के लिए नजीमूला जाद्रान की यह पहला चौका और इसी चौके के साथ अफगानिस्तन का स्कोर 137 रन ती डुकेट के लुकसान पे ओवर की सवापती हो चुके है 34-34 ओवर के बाद 137 रन बन है तीन विगट के लुकसान पे यहाँ पर हमको बता दे कि यहाँ पर 35 में ओवर की सुरुवात होने जा रहा है देखना होगा कि यहाँ पर ब्रैंडन ग्लोबर री साथ मुझे लगता है कि 35 मां ओवर डालेंगे और फिलाल 35 में ओवर की सुरुवात होने जा रही है और देखना होगा कि पर 35 में ओवर की सुरुवात किसके हाथों से होता है विविएन किंगमा को गेन बाजी दिया गया है विविएन किंगमा का यह साथ मां ओवर है इससे पहले 6 ओवर डाल चुके है 20 रंदे चुके है पहली गेन्द राइटाम रंद अगर बॉल करता हुआ हसमतुला को और समतुला निस बार आप्स टेम पे खेल दियाने की कोशिस मगर कोई रंद नहीं डॉट बॉल हता हुआ तो काफी अच्छी या पर किंगमा को दोबारा बुलाया गया है या पर बले बहिया गेन्द बाजी के लिए किंगमा बॉलिंग करता हुआ तो क्या आप भी यहां पर लाइक कर सकते हैं देखते हैं यहां पर धीरे धीरे अफगनिस्तान के उपर दवावा बनते हैं कि नहीं क्योंकि रन थोड़ी सी जो है यहां पर कम बना है तो चलिए देखते हैं फिर से वर्किंग बार बॉलिंग करता हुआ इस ओवर की तीसरी के दोड़िया पर डॉट बॉल हुआ है अब इन दोनों को एक अच्छे साज़ेदार निवारी होगी यहाँ पर मुझे लगता है कि कम से कम 40 में ओवर तक इन दोनों को बलेबाजी करनी होगी और स्कोर को 1560 कि करीब अगर बना लेते हैं तो साहध यहाँ पर अभगनिस्तान कम से कम 200 की करीब जाने की कोसिस करेगा देखना पड़ेगा भाई क्या यहाँ पर अभगनिस्तान इस मैच में 200 की करीब रन आकड़े जो है यहा पर छूप आता है कि नहीं तो भाई हमारे साथ बने रहे हैं लाइक ज़रू किजिए और यहां पर अरसर भाईयों ने हमें लाइक कर दिया है थैंक यू सो मज़ भाई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए फिर से एक बार इस ओबर की पांच भी गेद और सापना करेंगे यहां पर नजीमुल्ला जार्दार लाइक करें भाई यहां पर अरसर भाईयों ने हमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहां पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं बसीर खोसल जी हमारे साथ जूर चुक है भाई थैंक्यू सो मज भाई हमारे साथ जूर ने करिए फिर से खबार इस ओबर की आखरी गेंद और नजीमुल्ला जादरान सामना करेंगे किंगमा बॉलिंग करता हुआ जादरान एंड हसमतुल्ला दोनों ही बायहाथ के खिलारी है बायहाथ के खिलारी को डाइने हास से राउंड दो गेट गेट बाजी करता हुआ वीवियन किंगमा इस ओबर की आखरी गेंद पटकी वीगेंस ओड़ पलेंद दालने की कोशिस और देखना होगा जी नहीं आपर वाइड देते हैं कि नहीं जी नहीं आपर कोई वाइड नहीं दिया गया है और इसी के साथ ओबर की समाप्ती वान बाउंस का इस अला भी किंगमा को और इसी के साथ पाई 30 ओबर के बाद है अफगानिस्तन का स्कोर 138 रन तीन विकेट के मैं देखने के लिए मिलेगा तो यहां पर 68 भाईयों ने यहां पर लाइक कर दिया है तो आप भी यहां पर लाइक करके बैस सपोर्ट कर सकते हैं जल्द से जल्द भाई लाइक करें और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब करें हसमतुल्ला सामना करेंगे नए गेंदबाज वोसभाइन की वोसभाइन जोकी एक स्पीन गेंदबाज है और उनकी गेंदबाजी का सामना करेंगे बोईस भाई गिंद बाजी करते हुए राइट आम राउंद गिंद बाजी करता हुआ हसमातुला को हसमातुला यहाँ पर तावर तोर बल्ले बाजी के लिए जाने जाते है राउंद गिंद बाजी करता हुआ इस बार बैक प्रूम में जाके बॉल को खेल दिया सीधा बोलर के हाथ में कोई रन नहीं मिलेगा डॉर्ट बोल होता हुआ तो भाई याँ पर हमारे साथ जिन्दे भी भाई जूर चुके हैं आप लोग हमें कहां से सुन रहे हैं कॉमेंट करके जरूर बताए और याँ पर याँ पर थेंक्यू सो मज़ भाई लाइक करके सपोर्ट करने लिए इसी तरीके से भाई लाइक करो और सपोर्ट करो भाई को तो चलिए देखते हैं याँ पर हमारे साथ जिन्दे भी भाई जूर है सबी को बता देखिए बोईस भाईन गेद बाजी करतवा और नजीम उल्ला जात्रान जो है याँ पर बैटिंग करते वे इस ओवर की अगली गेद पर डॉट बोल होता वाला लागाता दो गेदे याँ पर डॉट कर दिया है और इस ओवर में अब तक सिर्फ एक रण आए हैं जी हाँ इस ओवर में अब तक सिर्फ एक रण दिये हैं तो चलिए देखते हैं नजीम उल्ल जात्रान क्या याँ पर अफगानिस्तन की स्कोर को क्या पहुचा पाएगा भाई क्या लगता है दू नोही बल्लेबाज काफी अच्छी बल्लेबाजी करते हैं फिलाल और याँ पर चौका भई बहुती बढ़िया सौट चार रणों के लिए इसमार राउंड देखेट गेंद बाजी किया था बॉल को गैब में खेल दिया है कवर और एक्स्टर कवर के बीच में से चार रणों के लिए बहुती उंदा सौट यापर नजीम उल्ल जात्रान का और इसे चौके के साथ स्कोर भी अफगानिस्तान का 143 रण बन चुका है तीन बगेट के लुकसार पे जी हाँ बहुती इन सौट यापर नजीम उल्ल जात्रान का तो लाइक जुरू करे और लाइक का मदब बताए सपोर्ट सपोर्ट अभी जुरू करे फेला अलब बहतरी नमाच होता वा और बल्ले बाज दोनों ही कोसिस करें कि बड़ा सौट लिया जाए क्योंकि यहां से अगर बड़ा सौट नहीं लेंगे तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है क्योंकि अफगानिस्तान को कम से कमर 200 का आंकरा जोड़ू छुने चाहाएगी यहां पर नहीं तो मैंने हम लोगों ने देखा था कि पिछली दो मैचों में उन्होंने रन को डिफेंड भी कर लिया था जिस तरीके से यहां पर गेदबाजों ने अफगानिस्तान के गेदबाजी किया था उन्होंने 36 रनों से जीता था पहला मैच और 48 रनों से जीता था दुसरा मैच तो उसको देखते हुए लगता है कि यहाँ पर कुछ भी स्कोरों अफगानिस्तान जो है यहाँ पर डिफेंड कर लेगा 36 ओवर के बाद स्कोर जो है अफगानिस्तान का 144 रंग 3 बिगट के लुक्सान पर बने है करो दुक्ष कर दो रखी कि लुक्सा अभब हुए। जएती a. झाल झाल जी हाँ भाई धीरे धीरे यहाँ पर सत्तर भाई उन्हें लाइक कर दिया है और अफगानिस्तान जो है यहाँ पर धीरे धीरे अच्छी स्कोर की ओर बढ़ता हुआ जी हाँ अच्छी स्कोर के ओपर बढ़तावा नजर आ रहा है इस ओबर की चौथी गेन जी हाँ इस ओबर की चौथी गेन और सामना कुरेंगे नजीम उल्चाद्रान मगर यहाँ पर फिर से एक बार डॉट बॉल सिंगल लिया है और इसी सिंगल के साथ स्कोर जो है धीरे धी है तो भई अमारे साथ जितने भी भाई जूर चुके हैं सभी कवरों का लाइक जरू कड़े लाइक का मंदा बता है सब्सक्राद्ट जरू करें अधिर अधिर यहां पर बहतर इन मैच होता हुआ और अफगानिस्तान अपनी मैच के आखरी में पहुंच चुका है लगबग और इसके बाद थोड़ी सी मिस्पिल हुई है और यहां पर सिंगल लेने के लिए जा रहे थे मगल यहां पर एक रन मिलेगा और इसी एक रनों के साथ कोई रन नहीं मिले है कराची पाकिस्तान से साहिब नदीम जी अमारे साथ जूर चुका है सलाम भाई सलाम भाई नादी यहां पर साहिब नदीम जी अमारे साथ पाकिस्तान से जूर हुए है और यहां पर थोड़ी सी जो है स्टेच करके ड्राइब लगा के रन के रन पूरे किये थे हस्मतुल्ला और उसके चलते यहां पर थोड़ी सी ज्यादा स्टेच कर लिये थे इसी के साथ इंजियोड हो चुके हैं हस्मतुला हस्मतुला दोबारा से तैयार है बैटिंग करने के लिए जी हाँ हस्मतुला दोबारा से बैटिंग करने के लिए तैयार है और सामना करेंगे तो भई हमारे साथ बने रही है असमतुल्ला फिर्ज ते तैयार हो चुका है बैटिंग करने लिए नजीम उल्जा जद्रान स्टाइक लेंगे और सामना करेंगे बोईस भेन की गेंद बाजी का जी हाँ अफगानिस्तान का स्कोर 147 रंग तीन बेकट के लिकसान पे बने हैं तो हमारे साथ जीनने भी भाई जूर चुका हैं सभी को भाई लाइक जरू कड़े एकतर भाईयोंने हमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करे 151 रनों तक पहुँच चुका है जी हाँ 150 रन पुड़े हो गया अफगानिस्तान की नजीमुला जादरान जो है यहाँ पर 18 रनों की स्कोर पे पहुँच चुका है फिलाल तो वही अबारे साथ बने रहे हैं लाइक जरूर कीजिए और चैनल प्रतबर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा फिर से एक बार नजीमुला जादरान सामना करेंगे बोईस भाइन की गेंद बाजी का राउंड दर के गेंद बाजी करते हुए बोईस भाइन यहाँ पर लेक स्टम पे पीछवी गेंदी स्कोर पे यहाँ पर अफगानिस्तान का स्कोर हो चुका है 155 रन मुझे लगता है अब थोड़ी सी जो है रन की गती जो है यहाँ पर बढ़ने वाली है जी हाँ यहाँ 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 पर रन की गती जो है यहाँ पर बढ़ने वाली है तो हमारे साथ जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं के बज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा महतरीन मैच होता वहाँ यहाँ पर नजर आ रहा है दोनों बैट्समैनों के बीच अगर साज़ेदारी की बात करें तो इन दोनों के बीच 27 रनों की साज़ेदारी हो चुके है 38 ओबर के बाद यहाँ पर अफगानिस्तन का स्कोर हो चुका है 155 रन तीन प्रिकट के लिकसान पे तो भई 72 भई उने हमें लाइक किया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं यहाँ पर अगले जो बारा ओबर बाकिया इस बारा ओबर में अफगानिस्तन अपनी स्कोर बोर्ट पे कितने रन चोर पाएगा कॉमेंट जरू करें भई कॉमेंट करके जरू बताएए कि यहाँ पर अफगनिस्तान जो है कितने रन चोर पाएगा भई लाइक जरू करें लाइक का मदब बताए सपोर्ट सपोर्ट हमें जरू करें फिलाल बहतरीन मैच होता हुआ देखते हैं यहाँ पर काफी बहतरीन मैच होता हुआ नजर आर रहा है भई थैंकियों सो मच बैल लाइक करके सपोर्ट करने के लिए यह 49 मावार चल रहा है और दोनों ही बले बाजे फिलाल जो है कोई रिक्स नहीं ले रहे है और सिंगल लेके स्टाइक को रोटेट करते रहे है फिलाल कारेंट रेंडेट के अगर बात करें तो इसी तरीके से अगर 200 की करीब जरूर पहुँच जाएगा मुझे लगता है कि यहां पर 230 की करीब अफगानिस्तान का स्कोर बन सकता है आपको क्या लगता है कितना बन सकता है भाई आकरमेन अपना दूसरा ओबर डाल रहे है और पहली ओबर काफी कामयाब थे साथ और इस बार फुल टॉस बॉल था बॉल को ड्राइब कर दिया है डीब मिड़गेट के दिसा में सिंगल लेता हुआ सिंगल नहीं यहाँ पर दो रन कंप्लेट कर लिया है और सी दो रनों के साथ इस कोर जो है 169 रन तीर विकेट के लुक्सान पर बन जुका है तो भाई यहाँ पर जितने भी भाई हमारे साथ जुड़े गए हैं सभी को बोलोंगा भाई आब यहाँ पर से अफगानिस्तान का जो स्कोर है वो कहां तक पहुंस सकता है कुछ आइडिया है भाई कॉमेंट जरू कड़े काहे कि यहाँ पर 49 ओवर हो चुड़े हैं और सिब 11 ओवर बाकी है और 11 ओवर में मुझे लगता है कम से कम तो यहाँ पर 60-70 रन आने वाले हैं आपको क्या लगता है भाई 74 भाईयों ने हमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं यहाँ पर परसांग तामांग जी कर रहा है कि यहाँ पर 210 अंडर होंगे भाई 210 अंडर तो नहीं होंगे मुझे लगता है 210 से ज़्यादा ही होगा भाई देखते हैं परसांग तामांग जी जो की नेपाल से जुड़े हुए हैं हमारे साथ हमारे साथ नेपाल से जुरे हुए है परसांग 95 और और यही पाइच है ऐनल परन से सुर्वाय करे λkward नहीं पाए आप तो हमारे साथ और भी कोई दिखते हैं और किस भाई को कुछ कहना है तो जरूर कहिए ताकि यहाँ पर पढ़ना चले कि अफगानिस्तान जो है यहाँ पर कितने रेंट बना पाएगा फिर से एक बार इस सोबर की दूसरी गिंद के लिए तैयार वीवियन किंगमा तो भाई 74 भाईयों ने हमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करें वीवियन किंगमा जो की सोबर की चौतिया और यहाँ पर फिर से एक बार डॉड बॉल खेलता हुआ नजीम उल्ला चार्दान 23 दूगी स्कोर पे खेल रहे थे राउंड दे किंगमा ने हार्ड हिट किया मगर फिर से एक बार मीड आफ पे फिल्डर मौजुद थे तीजगज के दाइरे के अंदर बॉल को रोक लिया है गैप निकाल नहीं पा रहे हैं यहाँ पर नजीम उल्ला जाद्रान और लगातार कोशिज करे हैं यहाँ पर गैप में खेलने के लिए मगर गैप नहीं निकाल पा रहे हैं तो भाई यहाँ पर चोहतर भाईयों ने में लाइक किया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं और जो लोग चैनल पर ने हैं तो भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना अफगानिस्तान ने फिलाल 169 रनों की स्कोर पे तीन विकेट के लुकसान पे इस ओबर की तिसरी गेज़ राइट आम ओबर दिफिकेट गेज़ बाजी करतवान नजीम उल्चाद्रान को इस बाहर पूल कर दिया है बॉल को सौट पिछ गें थी और खेल दिया है डीफ फाइ 75 भाइयों ने लाइक कर दिया है थेंक्यू सो मच भाइय लाइक करके सपोर्ट करने के लिए वी किंगमा जो कि यहां पर गेंद बाजी कर रहे हैं और यह एक बार वान कर दिया गया है और अफगानिस्तान को मिले है बॉल इन्होंने टेंपरिंग करने का कोसिस किया था तो भई अमारे साथ बने रहे हैं लाइक ज़रूर किजिए और चैनल पर दो पर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किजिएगा अफगानिस्तान धीरे धीरे यहां पर 162 रनों की स्कोर पर पहुंच चुका है चलिए देखते हैं अब धीर किमा यहां पर गिन बाली करते हैं इस सोबर की पांच भी गिन और सामना करेंगे इस बार हाश्मा कुला पर गुण और यहां अफ़िया है इस अब तक पांच भण ले चुके हैं और यह आखरी गेंग है और देखना होगा इस आगली गेंद पर कितने रन आता है देखना है और यहाँ पर सिंगल आया है हसमतुला बायात के खिलेडे को ओवर दो विगेंद बाजी करते हुए बॉल को खेल दिया था डीप एक्स्टर कवर की दिसा में और यहाँ पर आखरी गेंद पर सिंगल लिया है और इसी सिंगल के साथ नो बॉल का इसारा फ्री हिट मिलेगा भाई रन जोकी बड़े सौट के लिए जाने जाते हैं फिलाल सामना करेंगे फ्री हिट का फाइदा है यहाँ पर देखना होगा अफगनिस्तान जो है इस फ्री हिट में फाइदा ले पाते हैं कि नहीं तो बाई 75 भाईों ने हमें लाइक किया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं फिलाल गेंद बाजी करने के लिए ते यार वी कंगमा और सामना करेंगे नजीम उल जादरान हाँ बेखेल दिया है बॉल को फिल्डर ने नीचे है वन बाउंस मिडविकेट के लुकसान पर फ्री हिट का फाइदा नहीं ले पाएं या पर अच्छी गेंद बाजी किया सौट अब लेंद आली थी स्लोर बॉल था बॉल को पूल कर दिया था डिब मिडविकेट के दिसा में मगर यहाँ पर सिफ एक ही रन मिले है तो किंगमा ने आट डाले है आट ओबर में 29 रन दी है और कोई सफलता नहीं मिला है यहाँ पर बैटिंग करता हुआ नजीमुला जाद्रान एंड हसमितुला स्री साहिदी जिनोंने पारी को समालते हुए स्कोर को 140 ओबर के बाद अफगानिस्तन का स्कोर 167 रन बने है तीम विकेट के लुकसान पर देखा जाए तो अफगानिस्तन के मुकाबले नेधरलेंड्स जो है काफी विक टीम है और फिलाल इन्होंने अच्छी परफॉर्म किया है ओवरल परफॉर्मेंस देखे नेधरलेंड्स की तो बहुत ही बढ़िया है जिस क्रिकेटिंग सोच के साथ अफगानिस्तन तब पहले से इंटरनेशनल खेल रहे है और टेस्ट को टेस्ट का भी इनको जो है टेस्ट भी खेलते है अफगानिस्तन मगर नेधरलेंड्स को टेस्ट का यहाँ पर नहीं मिला है मौकाब फिलाल यहाँ पर गेंद बाजी करने के लिए एकरमेन आए हैं दो ओबर एकरमेन ने किया है और यह इनका तीसरा ओवर है पहली गेंद और यहाँ पर सिंगल से सुरुवात किया है नजीमुल जद्रान ने मिडिल स्टाम का बॉलता फ्लिक कर दिया है बॉल को सौट फाइनले की तरफ सिंगल लेता हुआ नजीमुल ला आपर हम बात कर रहे थे नेधरलेंड की खिलारियों की तो नेधरलेंड की खिलारियों ने अच्छी पार्फर्म किया है खास करके कप्तान पीटर सेलर ने सीब दो अवर डाले है और कोई सफलता नहीं मिला है मगर दो catch लिया है एक catch लिया है पीटर सेलर ने और दो catch दी लीडी ने लिया है उम्मीद है कि यहां पर 76 भाईयो ने जीस तरीके से लाइक किया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके में जल्द से जल्द 80 लेक तक पहुचा देंगे अगर यहाँ से मुझे लगता है कि जिस तरीके की गेंद बाजी चल रही है यह 41 मा ओबर चल रहा है और फिलाल जो है 170 रन बन है अफगानिस्तान के 3 बिकट के लुकसान पे इस तरीके की गेंद रन चलता रहेगा तो 230 की करीब मुझे लगता है कि रन बना पाएगा यहाँ पर अफगानिस्तान दुनों बल्ले बाजल यहाँ पर कोशी और यहाँ पर सौट फाइनल लेकी तरफ खेल के फिर से एक बाद भाग चुके है और देखना होगा कि यहाँ पर थैंक्यू सो मज़ भाग लाइक करके सपोर्ट करने के लिए पराजिमुल्ल जादरान और हसमतुल्ला यह दोनों ही बल्ले बाज बैटिंग करता हो हाँ एकतालिस ओवर कतम हो चुक है ए और दोनों ही बल्ले बाज ताबर तोर बैटिंग अभी तक तो नहीं देखा है फिलाल अफगानिस्तन के इनिंग्स पे अब तक की इनिंग्स पे तीन छक्के लगे हैं स्लिप और नौ या दौस चोके लगे हैं भाई जदरान की स्कोर बताते रहो भाई जदरान की स्कोर तो जरूर बताते रहेंगे जद्रान फिलाल 29 रनों की स्कोर पे खेल रहे हैं जद्रान फिलाल 29 रनों की स्कोर पे और हस्मत उल्ला 20 रनों की स्कोर पे खेल रहे हैं यहाँ पर हस्मत उल्ला ने यहाँ पर एक भी चोका एक भी छका नहीं लगाया है नजीमुल जद्रान ने चापांच चोके लगा चुके है फिलाल अफगानिस्तान का स्कोर 41 ओवर के बाद 173 रन तीन विकेट के लुकसान पे तो भई हमारे साथ जितने भी भई जूर चुके हैं भई लाइक जरू करें फिलाल यहां पर बहुती बढ़िया मैच होता हुआ तीन विकेट के लुकसान पे यहां पर रन बन चुके हैं अफगानिस्तान के 173 रन 78 भई हमें लाइक किया है तो आप भी यहां पर लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा ताकि आगे अने वले मैचेस की कॉमेंटरी आपको जरूर सुनने के लिए मिल जाएगा कौन है स्टाइक पार बाई स्टाइक पार है हसमतुला सत्यम जादब जी स्टाइक पार है हसमतुला साहिदी 32 गिंदों पे 20 रणों की स्कोर पे गिंद बाजी ब्रेंडन ग्लोवर ब्रेंडन ग्लोवर जो की अब तक 7 ओवर डाले हैं 24 रण दे चुके हैं और एक विकर भी ले चुके हैं तेंक्यू सो मज़ बाई करके 80 लाइक तक पहुचाने के लिए अब तक 20 गिंदे हो चुके हैं अब तक बाउंडरी नहीं आया है फिलाली सोबर की पहली गेंद और यहां पार हसमतुला ने सिंगल लेके नजीमुल जादरान को दिया है स्टाइक दोनों बल्ले बाज यहां पार सिंगल लेके स्टाइक को रोटेट करते रहा है बहुत देर से 20 गिंदे हो गए बड़ी सोट नहीं आया है बाउंडरी कोई आ नहीं आया है फिलाल यहां पर बल्ले बाजी करते वे नजीमुल जादरान सामना करेंगे इसोबर की अगली गेंद का बैंडन ग्लोबर बैंडन ग्लोबर प्रणों के लिए बैतरिन सोट यहां पर नजीमुला जादरान का 34 गिंदों पर 33 गिंदों के स्कोर पर यह इनका छटा चौका है तो भाई लाइक करके हमें सपोर्ट जरू करिएगा बिरासी भाईयों ने यहां पर लाइक किया है और चैनल पर नमचल के सब्सक्राइब जरू की जगा इस ओबर की 30 गेर और यहां पर फिर से एक बार सिंगल लिया है और इसी सिंगल के साथ इसकोर जो है धीरे धीरे अफगानिस्तान का 180 रन बन चुके है बैट्समेन थे यहां पर नजीमुला जादरान और ग्लोबर की राउंड दा विकेट गिंद बाजी और हलके से बॉल को खेल दिया था डीप फाइन लेकी तरफ सिंगल लेके 180 तक पहुच चुका है अफगानिस्तान का इसकोर तीन विकेट के लुकसार पे तुनों के बीचे साजेदारी की अगर बात करें तो इन दोनों के बीचे 52 रनों की साजेदारी बन चुकी है जी हां बहुत ही बड़ी अबावन रनों की साजेदार इन दोनों के बीच बन चुका है तो भाई लाइक जोर करें लाइक का मदबतर सपोर्ट तो यहां पर बिरासी भाईयों ने जैसे लाइक किया है आप भी यहां पर लाइक करें सत्तम जद्व जी भाई नहीं दिखा सकते जहीं भाई यहां पर लाइव तो नहीं दिखा सकता सौरी भाई चली भाई यहां पर फर्स्ट बाउंसर बॉल था जो कि यहां पर वाइड दिया है और इसी वाइड के चलते स्कोर जो है 181 रन काफी उंचा बहुती बढ़िया बामसर था और बैट्समैन को डड़ाने की कोशिस यहां पर ब्रैंडन ग्रोवर का तो बैट जिस तरिके से बीरासी भाई ने लाइक किया है आप भी यहां पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं फिर से बार आँक यहां पर सिंगल लेके हसमत उल्ला ओप स्टेंप पे बॉल हाथ कोलने का मौका मिला बॉल को खेल दिया था मिड ओफ के तरफ जहां पर आडियन दर्थ फिल्डिंग कर रहा है बॉल को रोका है 30 गज़ के दाइरेक के अंदर मगर रन को नहीं रोक पाए गोलबार है गोलबार जो कि अपना आटवा ओवर डाल रहा है यह आखरी बॉल है और यहां पर आखरी बॉल पर सिंगल लिया है जादरान ने स्लोवर बॉल था बॉल को खेल दिया डिप स्कॉयल लेक की तरफ और सिंगल लेता हुआ 42 ओवर के बाद स्कॉर जो है अफगानिस्तान का 183 रं 3 वेकट के लुकस्तान पे बने हैं तो 82 यहां पर साहनाबाद आलम जी हमारे साथ जुर चुक है भई साहनाबाद आलम जी हमारे साथ जुर चुक है थैंकिस सो मज़ भई आज बात करें कि यहां पर बहतरी ने मैच होता हुआ और बने रही हमारे साथ लाइक जरू कीजिए और चैनल प्रतबर चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिएगा 42 ओवर और 8 ओवर बाकी है और इस 8 ओवर में देखना होगा M.D. साहिल जी आवारे साथ जुर चुक है थैंकिस सो मज़ भई साहिल जुर जुर ने के लिए कहां से अप लोग मेरी कॉमेंटी सुन रहे हैं कॉमेंट करके जरू बताईएगा नाजीमुल जादरान है स्टाइक पर और सामना करेंगे वाई कितने रान होगा बाई सुनिल मिस्रा जी यहां पर मुझे लगता है कि कम से कम यहां पर 220-25 से लेके 230 रेनों के बीचे स्कोर हो सकता है 225 से 30 के बीचे स्कोर यहां पर हो सकते है उज्जैन से सुनिल मिस्रा जी हमारे साथ उज्जैन से जुर चुक है है बेटिंग राजा जी आमारे साथ जूर चुक है भाई तैंकी सो मज भाई जूरने के लिए सबी दोस्तों को बोलने को भाई बिरासी भाईयों नहीं आपा लाइक कर दिया है तो आप भी आपा लाइक करें फिलाल आकेरमेन गिंदबाजी करते हुए अपना चौथा हुआ डाल रहे हैं माइनदय और इस बार हाड इट किया है बोलर के बगल से बॉल निकल गया है चार रनों के लिए 72 इन सौट याँ पर हस्मतुला साहिदी का कप्तान हस्मतुला साहिदी का ये चौका और इसी चौके के साथ हस्मतुला साहिदी पहुँच चौका है 26 रनों के स्कोर पर याँ पर अफगानिस्तान का स्कोर हो चुका है 188 रन दिल्ली से जूर चुका है और याँ पर 42 ओवचार के दुग बाद 190 रन बन चुका है और आप भी आप लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं महिंदर जी आमारे साथ जूर चुका है तैंक्यू सो मज़ भाई फिलाल और याँ पार हस्मतुला ने बॉल को खेल दिया है थाओ में खेल दिया है थोड़े से स्टेप आउट करके बॉल को खेला था मीड ओफ के ऊपर से और याँ पर वन बाउंस फिल्डर के पास पहुचा है सिंगल मिलता हुआ डीप एक्स्टर कवर में फिल्डर मौजूद थे और याँ पर सिंगल के साथ स्कोर जो है धीरे धीरे बारता हुआ ब्यालीस ओवर पांच के दोगबाद एक सो एकानवे रहा है आज बाई आज तो मुझे लगता है कि मैच जो है काफी रोचक होगा आखरी बॉल तक जाएगा मैच और इस मैच में कुछ भी हो सकता है अगर याँ पर पूरे मुझे लगता है कि याँ पर नेधरलेंड्स को कोसिज करने होगी कि जो रसी इस मैच में भी मुझे लगता है कि अफगानिस्तान ही काफी अच्छा खेलेगा और इस मैच को भी जी देगा वास आउट कर देगा साइदिया पर नेधरलेंड्स को तो आपको क्या लगता है भई आज इस मैच में क्या होने वाला है कॉमेंट जरू करे और यहां पर कितने स्कोर बनेंगे ये भी कॉमेंट जरू करे आरियन दर्थ आये हैं गेंदबाजी के लिए अब तक तीन ओवर डाल चुके हैं और सत्रा रंदी हैं कोई विकट इनको नहीं मिला है 84 भईयों ने जिस तरीके से लाइक किया है आप भी हमें लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं भई तो चलिए देखते हैं यहां पर एकरमेन का ओवर हो चुका है और यहां पर फिर्थ इक बार आरियन दर्थ आये हैं गेंदबाजी के लिए इस ओबर की अगली गेंद के लिए तेया और यहां पर जी यहां यहां पर बोल्ड कर दिया है नजीमुल जद्रान को क्लीन बोल्ड कर दिया है आउटसाइड दो आपस्टेम बॉल था बॉड़ी यहां पर बैक फूट में जाके बॉल को खेल लेकी कोशिस किया था चार हो चुक है भाई तो भाई इसी तरीके से हमें लाइक ज़रू करें तो काफी अच्छी गिंद बाजी यहां पर आरी अंदाता का पैला विकेट आरी अंदाता का तीन ओबद दो गिंदो पे सत्रा रंदे के यहां पर एक विकेट निकाला है अफगानिस्तार का 191 पे 4 हो चुका है 84 भाईयों ने हमें लाइक किया है तो आप यहां पर लाइक जरूर कड़े हमारे साथ बहुत सारे भाई जूर चुका है थैंक्यू सो मजब जूरे रहने के लिए थैंक्यू सो मजब जूरे रहने के लिए और इसी तरीके से जुरे रहे हैं लाइक ज़रूर किजिए सभी दोस्तों को बोलों को बाई अगर चानल पर नदर बचानल को सब्सक्राइब ज़रूर किजिए यह तीसरा ODI मैच है जो कि यहाँ पर खेला चार रहा है अपकरनिस्तान और नेधरलेंड्स के बीच दो मैच अल्रेडी नेधरलेंड्स यहाँ पर हार चुका है और यह तीसरा मैच है जो कि यहाँ पर अफगानिस्तान के पास फिलाल 191 रनो का बहुत बड़ा स्कोर है चार बिगेट को के यहाँ पर बना लिया है तो यह पर नाई ब भले बाज यहाँ पर आचुका है उमर्जाई अजमतुला उमर्जाई जीयाँ आचुका हैं यहाँ पर बैटिंग करड़े के लिए त्वेय était फिलाल बहतरीन मैच होता हुआे यहाँ- आर रहा यहेँ पूरी नई टीम के साथ वांडे उत्र हैं रसिद खान, नजीम उल्ला जादरान, गुर्बाज ये सारे खिलारी कुछ खिलारी है जो की पुराने है मगर बाकी जितने भी खिलारी है पूरी तरीके से नए है जैसे आज रियाईज हुसेन को मौका मिला खिलने का डिब्यू किया उन्होंने तो मुझे लगा कि इसी तरीके सी अफगानिस्तान क्रिकेट भी अपनी निउ जेनरेशन को फिस एक बार लाने की कोशिस कर रहे है पचास ओवर कप वर्ल्ड कप बहुत ही जल्द होने वाला है और उस वर्ल्ड कप के लिए अपनी टीमों की तैयारी दोनों ही टीम करते वे सभी टीम कर रहे है और यहाँ पर करते वे नजर आ रहे है अब गानिस्तान तो भाई जिनने भी भाई हमारे साथ जुड़े हैं सभी को मुलने का भाई यहाँ पर आखरी गेंद है और इस पार आखरी गेंद ओवर्ड गेंद बाजी करता हुआ पर फ्लिक कर दिया है बॉल को बॉल चला गया है यहाँ पर डीप एक्स्टर कवर की तरफ सिंगल लेता हुआ और इसी के साथ ओवर की समापती यहाँ पर चुआलिस ओवर हो चुका है चुआलिस ओवर के बाद एक सो तीरानेवे रन बने है चाप बगेट के लुकसान पे थिरानेवे रन बन चुके हैं एक सो तीरानेवे रन चाप बैक लुकसान पे दुख ली सोर के बाद फिलाल चे ओवर का मैच अभी भी बाकी है अफगानिस्तान के लिए और अफगनिस्तन इस श्योवर में कितने रन बना पाते है यह देखना होगा मेरा हिसाब से अगर दे देकी नजीम उल्ला फिलाल बने हुए है आउट होने वाले खिलाली है हस्मतुल्ला हस्मतुल्ला आउट हो चुके हैं नजीम उल्ला जद्रान बने हुए है पहली गेंती चार रन से भी किंगमा का स्वागत किया है नजीम उल्ला जद्रान ने नजीम उल्ला जद्रान पहुंच चुका है 42 रनों की स्कोर पे भी किंगमा का स्वागत किया है इस ओवर में नजीम उल्ला जद्रान ने चौके के साथ फिलाल अमरे साथ बने रही है वाई लाइक जोरू किजिए काफी भैतरीन मैंच होता हूँ है यहाँ पर नजर आ रहा है यहाँ पर दो रन मिले हैं और इसी के साथ दो रन मिले हैं और इसी दो रनों के साथ स्कोर जो है यहाँ पर बन चुका है दो रनों के साथ बने हैं यहाँ पार 99 गेंद हो चुका है चुआलिस ओबा चाल गेंद के बाद 200 रन पूरे हो गए यहाँ पार अफगानिस्तान के चार दगट के लुकसान पे हमारे साथ यहाँ पार नजीमुला जादरान बने हो ए है 44 गेंद पे 45 रनों के स्कोर पे और उमर जाई जो के एक रन बना के अपना खाता भी खोल चुका है फिलाल यहाँ पार अब 200 रन पूरे कर लिए है अफगानिस्तान ने और अमारे साथ जितने भी भाई जूर चुका है यहाँ पा लाइक जरूर करे लाइक का मदब होता है सपोर्ट सपोर्ट अब जरूर करे भई और 87 भायों ने लाइक कर दिया है तो आप यहाँ पर लाइक जरूर करे वी किंगमा यहाँ पर गेंद बाजी करते हुए और सामना करेंगे इस ओबर की अगली गेंद का उमर्जाई फिलाल 225-230 रणों की बीचे रण जरूर बने जाएगा यहाँ पर अफगानिस्तान के और दिखना होगा उमर्जाई जो की यहाँ पर सामना करेंगे इस ओबर की अगली गेंद का उमर्जाई तैयार है पूरी तरीके से डाइने हाथ का खिलारी है उमर्जाई ओमर्जाई सामना करेंगे राइटाम ओवर्ज़ गेंद बाजी करता हुआ फुल लेंद बॉल स्लोर बॉल था सीधी बलने से खेल दिया है बोलर के पास कोई रण नहीं डॉट बॉल होता हुआ चार ओवर पांच गेंदे हो चुका है चार ओवर पांच गेंदे च्वालीस ओवर पांच गेंदे के बाद स्कोर जो है यहाँ पर दोसो रण चार बिगट के लुकसान पर विकास कोहली जी कहा रहा है अठासी बही अठासी क्या दोसो तो भई बने रही है यहां पर टीवी पे तो यह मैच नहीं आ रहा है भई जी हां यहां यहां पर 45 ओवर खतम हो चुके हैं 45 ओवर के बाद 201 रन उमर जाई जो की यहां पर 2 रनों की स्कोर पे नजीम उल्लज जद्रान जो 44 रनों की स्कोर पे खेल रहे हैं किंगमा भी किंगमा ने 9 ओवर डाले हैं 37 रन दिया है और कोई सफलता नहीं मिला है फिलाल आपको क्या लगता है होगा जी हां भाई अजमात सेख जी यहां पर मुझे भी लगता है कि 225 से 230 रनों के बीचे कुछ भी हो सकता है और हमारे साथ बहुत सारे भाई जूर चुकता है सभी को बोलेंगा भाई लाइक जरू करें न 91 भाईयों नहीं लाइक किया है तो आप यहां पर लाइक कर के सपोर्ट कर सकते हैं एक कानेवे भायों ने हमें लाइक कर दिया है तो अब भी यहाँ पर हमें लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं फिलाल यहाँ पर यहाँ पर नेदरलेंड्स ने अपनी इस इनिंग्स में आठ गिंद बाज को यूज किया है फिलिब वोईस बैन ने 7 अबर डाले हैं ब्रैंडन ग्लोवर ने 8 अबर डाले है जिनोंने कामिया भी गेंद बाजी किया था पहला विकड लिया था गुरभाज का बहुत ही महत्तपुन विकड था फ्रेड जिनोंने 8 अबर डाले है विकिंग माने 9 अबर डाले हैं 37 अबर कोई सफलता नहीं मिला है फिलाल इस बार अगले यहां पर गेंद बाजी करतावे आडियन दर्ता अपना 5 अबर डाल रहे है माममद समसेर जी अमारे साथ जूर चुक है तैंकियो सो माज भाई इसी तरीके से अमारे साथ बने रहे है और नजीम उल्ला जादरान अपनी 50 की ओर बढ़तावा नजर आ रहा है क्या कर रहे है बै क्या कुछ नहीं कर रहे है यहां पर थोड़ा सा अच्छा मैच चल रहा है उसी को लुप्त उठा रहे है आरियन दर्ता अपना 5 अबर डाल रहे है और देखना होगा कि इस ओवर में भी क्या विकेट रिले सकते हैं जोरदार अपील पैड पे लगी थी मगर यहां पर कोई रन नहीं बहुत ही अच्छी गेजबाजी यहां पर आरियन दर्ता का फ्लाइट गें थी पूरी तरीके से रिवर स्विप करने की कोसिस किया था पूरी तरीके से मिस किया टाइमिंग और बॉल जो है पैड पे टगड़ाया नजी मुल्ला जादरान लगातार कोसिस कर रहा है बड़े सौट का क्योंकि जानते हैं यहां से अगर बड़े सौट लेंगे तब ही स्कोर को एक अच्छी जगा पे पहुँचा सकते हैं तो भई यहां पर तिरानवे भईयों ने हमें लाइक किया है अरबाज सेख से वन टाइम अरबाज सेख जी अमारे साथ चूर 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 है और इसी तरीके से भई अमारे साथ जूरे रहिए यहाँ पर 33 भाईयों ने लाइक किया है तो आप भी यहाँ लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं इस ओबर की आखरी गेंद है और जिसका सामना करेंगे उमर्जाई आरियन दर्ता का जी हाँ आरियन दर्ता का इस ओबर की आखरी गेंद और सामना करेंगे उमर्जाई और फिर से एक बार यहाँ पर बहुती बड़ा चौका लगाया है यहाँ पर उमर्जाई ने तो भाई बने रहीएगा लाइक जरू कीजिएगा और इसी चौके के साथ 46 ओबर के बाद 207 रन 4 विकेट के लुकसान फे फिलाल अभी भी चार ओबर बाकी है तो भाई चुरानवे भाई उने हमें लाइक कर दिया है तेंक्यू सो मज़ भाई लाइक करके सपोर्ट करने लिए इसी तरह भाई लाइक करो और सपोर्ट करो अफगानिस्तान की दोनों बल्लेबाज मौजूद है नजीम उलाज चादरान 46 रणों के स्कोर पे और उमर्जाईयां पर 7 रण बना के खिल रहे हैं फिलाल अगर स्कोर की बात करें तो 225 से लेकर 230 रणों के बीच कुछ भी हो सकता है आपका नेट स्लो है क्या जी नहीं भाई अजमत सेख जी मेरा डेट स्लो नहीं है थोड़ असा डिस्टर्ब हो रहा है थोड़ असा स्लो हो रहा है भाई यहां पर फिलाल 34 रण बने हैल आखिर के 30 गेंदों पे और एक विकेट भी गया है और फिर से बार ब्रेंडन ग्लोवर को दिया गया है आट ओबर डा रहे हैं ग्लोवर ने और 34 रण देके एक विकेट भी निकाला है और चार रणों के लिए बहतरीन सौट नाजीमुला जद्रान और इसी चोके के साथ नाजीमुला जद्रान 50 रणों की स्कोर पे ब्रेंडन ने इस बार ओबर दिविकेट गिंद भाजी किया था काफी बाहर बाल था बाल को बोड़ी से दूर जाके बाल को खेला नाजीमुला जद्रान ने मिड़ॉफ के ऊपर से चार रणों के लिए इसी चोकी के साथ नाजीमुला जद्रान भी 47 से गेदों पे 50 रण पूरे कर लिए हैं भैई अफगानिस्तान का इसको 211 रंग चार रिकत के लिख साथ है तो लाइक जरू करें भाई लाइक करना जरू करें सपोर्ट सपोर्ट हम जरू करें और चाहां सब्सक्राइब जरू करें अब तो लगता है कि आपा 200 रंडेड लाइक जरू करें लाइक करें सपोर्ट सपोर्ट हमें जरू करें और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरू करें अब तो लगता है कि आपा 235 प्लास रंड बन जाएगा अफगानिस्तान का 235 रंड के उपर रंड बन जाना चाहिए चलिए लाइक जरू करें भई लाइक का मदब बते सपोर्ट चौस यहां पर चुरान वे भाईयों ने हमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहां पर लाइक करें सपोर्ट कर सकते हैं और मुझे लगता है कि यह स्कोर 235 तक जरू जा सकता है जिस तरीके अंदाज बे यहां पर नजीम उला जद्रान बैटिंग कर रहा है लाइक जरू करें भई बैटिंग करता हुआ नजीम उला च्छा है यहां पर 56 रनो की स्कोर 235 तक जरू बर की चौथी गेंद और यहां पर फिर से एक चक्का बहुत ही बढ़िया च्छक्का लगाया है नजीम उला जद्रान ने बैटन ग्लोबर की गेंथी जिसको घुमा दिया है चाच्छे रनो के लिए तो कमाल की यहां पर बैच चलता हुआ भई लगाता दो दो चक्के इस ओबर में लग चुके है तो आज नेदरलेंड्स के खिलाब सबसे अधिक रन बना लेगा फिलाल अफगानिस्तान का सबसे अधिक स्कोर जो है नेदरलेंड्स के खिलाब 269 रनो का है 259 का है अब देखना होगा कि यहां पर उस रिकॉर्ड को यहां पर नजीम उल्ला जादरान और उमर्जाई यह दोनों ने मिल के तोर पाते हैं कि नहीं तो भाई लाइक ज़रू करें 95 भाईयों ने लाइक किया है तो आप भी यहां पर लाइक करें तो काफी अच्छी मैच हो रहें की उमीद 47 ओवर के बाद अफगानिस्तान का स्कोर जो है 224 रन 4 बिकेट के लुकसान पर फिलाल 3 ओवर अभी भी बाकी है और 3 ओवर में कम से कम उम्मीद है कि यहां पर 26 रन और जोड लें अफगानिस्तान तो 250 रन तक जरूर पहुचाएगा तो भाई जो लोग अभी तक चैनल को लाइक नहीं किया भाई लाइक जरूर कर दे तक यहां पर महमसिम सेर्जी हमारे साथ जुड़े हैं मन्जय कुमार जी हमारे साथ जूड चुकए थैंकि सो मजबर मन्जय कुमार जी और फिर से बार इस सोबर की पहली गेंग और यहाँ पर पहली गेंग पे दो रन लिया है इस बार आउटसाइड डॉपस्टेम बॉल था बॉल को हटके बॉल को खेल दिया है और इस ओबर की दूसरी गेंट फिर से एक बार सिंगल लिया है उमर्जाई ने यहाँ पर सिंगल लिया है आरी अंदर ताकी गेंटी हार्ड हिट करने की कोशिज बॉल चला गया डिम मिड्विकेट की दिसा में और सिंगल लेता वा और इसी सिंगल के साथ 226 रन बन चुका है लगातार यहाँ पर सिंगल बडोडते वे नजीम उल्ला जादरान जो की एक अच्छी गेंट बल्ले बाज है अब तक 52 के दुबर 64 रनों की स्कोर पे बल्ले बाजी करते वे और यहाँ पर देखना होगा कि नजीम उल्ला जादरान इसी स्कोर को कब से कब 250 तक ले जा पाते हैं की नहीं और इस वार के अगली गेंट और यहाँ पर डॉड बॉल होता हुआ कोई रन नहीं डॉड बॉल होता हुआ और इसी डॉड बॉल के साथ स्कोर तो भाई आमारे साथ बने रही है और याँ पर हमें 99 लाइक तक पहुचा दिया है भाई ने तो आब भी यहाँ पर लाइक कर रहा है प्रत्पे चानल को सब्सक्काइब ज़तरान और याँ बॉल गर बिच एक अच्च्छे स्ताजैदारी बनता हुआ और जोड़त है तो बड़ा सौट की फिलाल डेथ ओबर चल रहे हैं और अभी तक हुमर्जाई ने बॉल को खेला था मगर यहाँ पर सिंगल मिलेगा और इसी सिंगल के साथ 228 तन बन चुका है फिर से एक बार आखरी गेंद का सामना करेंगे यहाँ पर नजीम उल्ला जादरान देखना होगा कि आखरी गेंद पर नजीम उल्ला जादरान क्या बड़ा सौट लेपाते हैं जी नहीं बड़ा सौट की कोश्टे इस पैट पर लगी और यहाँ पर डॉड़ बॉल होता हुआ और इसी के साथ ओबर की समापती अड़ तालीस ओबर के बाद यहाँ पर दो सौटाइस रन चार्ट ब्रिकेट के लुकसान पर बढ़े हैं तो भाई जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं के बाई सब्सक्राइब जरूर यह चाइनीज जी विसाल जी विसाल जी हमरा साथ जूर चुके हैं और से बाई यहाँ पर अफगानिस्तन और गयान मुझे लगता है धाईसो तक पहुंचना चाहेगी 22 रन दो ओवर में 22 रन आएंगे के नहीं आएंगे भाई जरूर हमें बताइए 99 भाईयों ने यहाँ पर सौ भाईयों ने लाइक कर दिया है थेंक्यू सो मज़ भाई थेंक्यू सो मज़ भाई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए सौ भाईयों ने यहाँ पर लाइक कर दिया है और आठ गेदबाज को यहाँ पर यूज किया है नेदा लेन ने इस मैश में किंग माज जो की यहाँ पर 9 ओबर डाले हैं फ्लोएड जिनने 8 ओबर डाले हैं 17 रंद यह काफी अच्छी गेदबाजी किया है और एक विकेड भी निका रहे हैं पीटर सेलर जो की कप्तान है सिब 2 ओबर डाले हैं ग्लोबर ब्रेंड ग्लोबर जो ने ने 9 ओबर डाले हैं 51 काफी महंगे रहे एक कावन रंद यह और एक विकेड भी निका रहे हैं तो थैंकियो सो मज भाई पहली गेंग और यहाँ पर एक रंद लेके उमर जाई ने नजीम उल्ला जादरान को दिया है तो देखना होगा कि यहाँ पर नजीम उल्ला जो की 55 गेड़ो पर 75 रंद की स्कोर पर खेल रहे हैं बड़ा सोट ले पाते हैं कि नहीं कि जोड़ आता है तो यहाँ पर बड़े सोट की तो भाई लाइक ज़रू करें लाइक का मदब होता है सपोर्ट सपोर्ट हमें ज़रू करें और चैनल पर दो पर चैनल को सबस्क्राइब ज़रू कर ले फिलाल नजीम उल्ला जादरान इस सोबर की दोस्टी गेंद और यहाँ पर विकेड़ जीया यहाँ पर वीवीन किकमा ने नजीम उल्ला जादरान को आउट कर दिया है और कैच आउट रहे हैं जो चुके हैं नजीम उल्ला जादरान अच्छी गेंग थी राउंड विकेट बॉल किया था इस बार फिला लेंद बॉल और मिड ओफ मेर फिल्डर जो है थोड़ी सी पीछे खड़े थे और यहाँ पर आउट हो चुके हैं नजीमुला जद्रान अफगानिस्तान का पांचपा विकेट गिलता हुआ दो सो उनतिस रनों की स्कोर पे आउट होके बाहर की तरब जाते वे नजीमुला जद्रान और इसी के साथ 48 सुबर एक गेंदो के बाद 239 रन पांच विकेट के लुकसान पे बने हैं अफगानिस्तान के तो यहाँ पर जो उम्मीद लग रहा था कि 250 रन पहुंच जाएगा अब देखना होगा यह रन पहुंच पाता है कि ने 103 भाईयों ने यहाँ पर लाइक किया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं और नो बॉल को जाचा जा रहा है मुझे लगता है कि यह नो बॉल की बहुत ही करीब है और अमप्यार इसका डिसन क्या निन्ने जो है यहाँ पर क्या देता है फिलाल मैदान से बहार नहीं और यहाँ पर मुझे लगता है कि यह बहुत बड़ी नो बॉल है जी हाँ यहाँ यहाँ पर फिर से एक बार नो बॉल है और फ्री हिट में मिलेगा भाई विवी एन किंगमा का ये नो बॉल था तो यहाँ पर रण नजीम उल्ला जद्रान फिर सिख बरो आपस आते वे फ्रीड बाला बॉल का सामना करेंगे नजीम उल्ला जद्रान तो भई अमारे साथ बने रहे हैं दो सो तीस रण बन चुका है चाप विगट का लुकसान पर यहाँ पर एक सो तीन भाईयों ने हमें लाइक किया है और अब भी यहाँ पर लाइक करके सिपोर्ट कर सकते हैं फिलाल बहतरीन मैच होतावा नजर आ रहा है इस ओबर की दुसरी गेंड वी किंग मा बॉलिंग करतावा नजीम उल्ला जद्रान को, डाए bekommt यहाँ पर राउंद अगे बाल करतावा इस ओपर के अगली गेंद राउंद अगेट गेंद बाजी करता हुआ और यहां पर कोई रन नहीं डॉट बालोता हुआ बहतरीन गेंद आउटसाइड दॉपस्टेम एंगल क्रेट करके बाल किया था सीद अब विकेट कीपर की दस्तने में गया है बहतरीन गेंद बाजी यहां पर विवियन किंगमा का यह विवियन किंगमा का आखरी ओवर है और अब तक इनोंने 9 वद 2 गेंद किया है 49 रंदी है बहती बहतरीन गेंद बाजी करता हुआ विवियन किंगमा तो भाई 104 भाईयों ने लाइक किया है तो भई बने रहेज़ेगा लाइक जरू कीज़ेगा और याँ पर छे रनों के लिए नजीमुला जद्रान ने छक्का लगाया है भई बहुत ही उन्दा सौट अपस्टेम पे बॉल था बैकपूर में गया बॉल को खेल दिया है लॉग ओन की उपर से छे रनों के लिए नजीमुला जद्रान ने याँ पर छक्का लगाया है और पहुँच चुका है एकत्तर रनों की स्कोर पे फिलाल अफगानिस्तान का स्कोर जो है दो सो चतिस रन चाथ बिकेट के लुक्सान पे बने है 72 इन पारी खेलतावाई याँ पर नजीमुला जद्रान 58 गेदों पे तीन छक्के लगा चुके हैं अब तक आठ चौके भी लगा चुके हैं अपनी एकत्तर रनों की इनिंग्स में फिलाल 122 की स्टाइक रेट से बल्ले बाजी करते हैं नजीमुला जद्रान ओर सामना करेंगे इस ओवर की चौ energized का तो भाई लाइक जिरू करें और यहां पर हमें हमारे साथ बने रहे यहई 104 भाई नहीं यहां पर लाइक किया है तो आप भी यहां पर लाइक करें सपोर्ट कर सकते हैं फिलाल यहां पर नजीम उल्ला जद्रान सामना करेंगी इस ओबर की चोथी गेत का वीकिंग मा काफी महांगे साभिस होते वे इस ओबर में इस बार बाये हाथ के खिलाड़ी को डाइने हाथ से राउंड देक गेंद बाजी करता हुआ मगर यहां पर विकेट जी हाँ वीकिंग मा ने फिर से बार नजीम उल्ला जद्रान को आउट कर दिया है और इसी के साथ पांचमा विकेट गिता हुआ फुलान लिंद बॉल था बैट का एज लिया और विकेट कीपर नहीं यहां पर कैच लिया है और यहां पर बैट का एज लेके सीद अफ विकेट कीपर की दस्तने में गया है फिलाल यहां पर नजीम उल्ला जद्रान जो है आउट होके पैविलियन की तरब जाते वे और यहां पर कोई नो बॉल नहीं है फिलाल अप गरिस्तार का स्कोर 236 और पांच पिकेटे लुकसान पे 48 ओवर चार गिंदे के बाद तेंक यू सो मज़ भाई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए 106 भाईयों ने हमें लाइक किया है तो आप भी यहां पर लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं फिलाल आठ गिंदे बागी है अफगानिस्तान के इनिंग्स के और देखना होगा कि इस आठ गिंदों पे कितने रन यहां पर अफगानिस्तान बना पाता है तो लाइक जरूर करें भाई लाइक का बदर बता है सपोर्ट सपोर्ट अबे जरूर करें और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें 107 भाईयों ने यहां पर लाइक कर दिया है तेंक्यू सो मच भाई धी किंग माह अभी भी दो गिंदे बागी है इस ओबर में और गिंद बाजी करते हुए और यहाँ पर सिंगल लिया है जी हाँ रसित खान फिलाल बले बाजी करते वे नजर आ रहे हैं और यहां पर 48 ओबर 5 गेतों के बाद 237 रन बन चुका है पांच विकर्ट के लुक्सार पे इस बार उमर जाई है स्ट्राइक पे जी हाँ उमर जाई है यहां पर स्ट्राइक पे 13 गेंदों पे 10 रनों की स्कोर पे सामना करेंगे इस ओबर की आखरी गेंद और यहां पर चौका बहतरीन चौका उमर जाई ने लगाया है फिलाल यहां पर उमर जाई ने बहतरीन चौका लगाया है वी किंग बागी आखरी गेंद पे और इसी चौके के साथ स्कोर जो है 241 रन बन चुके है स्लोवार बॉल था पूल कर दिया था डिप मिडविकेट और लॉंग ओन के बीच में से चार रनों के लिए गैब में खेला हुआ सोट था बहतरी न चिक रिकेटिंग सोट यहाँ पर उमर जाइका उन्चास ओबर के बाद 241 रन क्या आज यहाँ पर अफगानिस्तान नेधरलेंड्स के खिराब जो इनका हैस्ट स्कोर है उसको क्रॉस कर पाएगा नेदा लेंड्स के खिलाब यहाँ पर अफगानिस्तान का हैस्ट स्कोर 269 रनों का है 259 का है क्या उसको क्रॉस कर पाए का भाई लाइक जरूर करें लाइक कमदबताई सपोर्ट सपोर्ट हमें जरूर करें 107 भाई उन्हें लाइक कर दिया है 107 भाई उन्हें लाइक किया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं फिलाल देखना होगा कि कितने रन चोड़ पाते हैं यहाँ पार 49 ओवर हो चुके है अभी एक ओवर बाकी है यहाँ पर और ब्रेंडन ग्रोवर आ है गेंद बाजी के लिए नहीं क्रॉस होगा जी हाँ भाई यहाँ पर अर्मार यहीं क्रॉस होगा भाई मुझे भी लगता है 250 भी क्रॉस होगा कि नहीं होगा 250 क्रॉस हो सकता है चलिए देखते हैं मुझे लगता है 250 तो क्रॉस हो जाएगा जिस तरीके से रसित खान 20 पोटक बले बाज है और यहाँ पर सिंगल लेते हैं दबल दो रनों की कोशिस और यहाँ पर दो रन ले चुके हैं जी यहां रसीद खान ने यहां पर दो रन ले चुके हैं और स्कोर हो चुके है 243 रन रसीद खान भेट टी 20 में अच्छे औल राउंडर की भूमी का निभात हैं और आज देखना होगा कि यहाँ पर रसीद कान एक बड़ा सौट और यहाँ पर धाई सो का आंकड़ा पार हो सकते हैं जी हाँ रसीद कान की बल्ले से एक बड़ा सौट चाहिए जो कि यहाँ पर अफगानिस्तान को धाई सो का आंकड़ा पार कर आ सकते हैं राइट आम ओबर दे विकेट बिगेंद वाजी करता हुआ और इस बार भी बॉल को खेल दिया था डिब बैकवर्ड पॉइंट की तरब मगर अच्छे फिल्णिंग हुआ पर बाउंडर लैन पे फिर से बाद दो रन लेते वे और इसी दो रनों के साथ स्कोर जो है 245 रन पा बहतरीन चक्का रसिद खान का ओबसटों पे लेक ये गुमा दिया है जिस सोट के लिए जिस अनदाज के लिए जाने जाते हैं रसिद खान बिस पुक बल्लिवाजी रसित खान का और इसी छक्क्य के साथ स्कोर जो है अवगानिस्तान का 251 रण बन चुक है पाँच पिकेट के लुकसन पे जी हां भाई यहां पर पाँच पिकेट के लुकसान पे 251 रण बन चुक है पॉट्डक बल्लेवाजी रसित खान का और इसी चक्के के साथ स्कोर जो है अफगानिस्तान का 251 रन बन चुका है पांच पुट के लुकसान पे जी हां भाई यहां पर 5 पुकसान पे 251 रन बन चुका है अभी भी तीन गेदे बाखी है क्या आज 259 रनों का जो यहां पर हैस स्कोर है नेधरलेंड्स के खिराब अफगानिस्तान पार कर पाएगा और एक बड़ा सौट यहां पर पार करवा सकते हैं भाई यहां पर एक ररन ले लिया है और इसी एक ररनों के साथ फिलाल दो गेंदे बागी है इसोबर में एक 252 रन बन चुके हैं पांच फिलाल के लुकसान पे चली देखते हैं असाद अमद जी यहां पर मुझे भी लगता है कि यह क्रॉस नहीं होगा मगर उमर्जाई है यहां पर बने हुए और यहां पर चौका नहीं भाई यहां पर सिंगल मिलेगा और इसी सिंगल के साथ इसक तो 108 भाईयों ने हमें लाइक किया है तो आप भी आपन लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं तो चली यह देखते हैं 108 भाईयों ने लाइक किया है आमें और इस ओवर की आखरी गेंद और यहां पर फिर से एक बार सिंगल लिया है जी हां सिंगल लेके ओवर की समापती हो चु आपका स्वागत है अबरी चैनल पे सभी दोस्तों को दोविगा भाइट ओबर खतम हो चुके हैं पचास ओवर के बाद आम गानिस्तान ने दोस्तों चौवण जन बना हैं पांच विक तो लिपसां के फिलाल यहां पर निदर लेंग्स के पास है तार्गेट जो है वो है कि दोस्तों पच्पन रहां है कि फिलाल हमारे साथ जिद्री भाई जूचुके हैं सब्सक्राइब लाइक जोड़ी करें सपोर्ट सब्सक्राइब जोड़ी करें नजीम उल्ला जगरान में आज तर्ण की जवर्दस्त पारी खरा है और इसी पारी में अगर बात करें तो आठ चोखे भी लगाए हैं नजीम उल्ला जगरान में उमरजाई की बात करें तो उमरजाई में यहां पर नॉट आउट रहे हैं उमरजाई नॉक आउट रहे वहां में पंदरा रंबनाके 15 तेरा रंबनाके नॉक आउट रहे हैं और आफिंकार यहां पर दोस्तों चोवन रहे हैं श्यपए यहां पर पांच में प्रक्षाण के पूर्य पचास ओगराई जीसमें से सक्रा जो है इसक्टा रहे हैं तो भई अमारे साथ जिद्ली भाई जूब चुए हैं सभी करें पो फोपर्ट हमें जरूर करे यहां पड़ टार्ड़ेट जो है नेदर लेंज के पास पर भेड़ को है तीर्गेट जो है वो है 255 रुनों का क्या आज यहांपर 255 डुमेर पूरे कर पाएंगे वही क्या लगता है बने रहेएगा लाइक ज़रू की Dob während और चैनल प्रदमे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा अफगानिस्तान ने आज टॉस जीता था टॉस जीत के बले बाजी करने का फैसला किया है और बले बाजी करते वे आपको बता दी कि यहां पर बले बाजी करते वे सुरुवात अच्छा नहीं हुआ था और गुरुबाज जो है स्रीब 12 रन बढ़ा के बहुती धीमी सुरुवात हुआ था और गुरुबाज जो है वो 12 रन के स्कोर पे फ्रुएड की गेंद के सिकार बने पीटर सेलर ने स्लिप में कैच लिया उसके बाद रियाज हुसेन और रहमत सा के बीच एकच्छ साज़ेदारी बने रियाज हुसेन ने भी 50 रन पुड़े किये और साकीब जुलफे करकी गेंद पे 50 रन बना के आउट हो गये रहमसा और हस्मतुला साहिदी जो की कप्तान है उनके बीच एक अच्छे साज़ेदारी बनी और 28 रन बने है 28 रन बना के हस्मतुला साहिदी पहले आउट है या पर रहमसा 48 रनों के इस कुर्पे जो की अपना 50 रन पूरे नहीं कर पाए और उसके बाद हस्मतुला भी आउट हो चुके है और हस्मतुला जजाई को बोल्ड किया था यहां पर हस्मतुला जजाई यहां पर हस्मतुला साहिदी को बोल्ड किया था आरियन दत्ता ने नजीमुला जद्रान भी एक बार आउट होके बाहर जाले गए थे मगर किंगमा ने नो बॉल किया था उसमें फ्रीड मिला और उसके बाद उसी ओवर में फिर से एक बार नजीमुला जद्रान को भी विवियन किंगमा नहीं आउट किया एकत्तर रन बनाएं 69 गेंदो पे आठ चोके और तीन छक्के की मदद से और यहां पर पचास ओवर में अफगानिस्तान ने 254 रन बनाए हैं 5 विकेट के लुकसान फे फिलाल बैटिंग करने वाले हैं यहां पर जी हां योके अल्ला हफीजन नाइस कोमेंटी थैंक यू सो मजब भाई थैंक यू सो मजब यहां पर बता दे कि थोड़ी ही देल में बैच स्टार्ट होगा तब तक के लिए भाई बने रहे हैं लाइक जरू कीजिए और चैनल प 10-15 मिट का ब्रेक है 10-15 मिट बाद दुवारा वे आपके सामने आऊंगा फिलाल नेधर लेंड्स के पास टार्गेट है 255 रनो का कि अथर प्रेयन का बाद दूदिए स्टार्ट का आपके थार ही दिए बने आपके लेख़ोगा के कि तो आपके सामने लाइक जड़िए और फिर्मादेशने सामाने नेचा बढ़ है जर गरेंड़ हैं प्रतर चैनल जर नेजरात हैं कि माई आपके सामने हैं यहारा और कि कि अो झाल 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 स्कॉट एड़ड्वर्ड्ड्ड और एकर्मेंट के उपर बहुत कुछी निलभर करता है अच्छी सुरवात है देने की कोशिज है नेधरलेंड्स को देखना होगा कि मुजीबूर रहमान दोनों ही ताबर तोड गेंद बाज मौजुद है एक तरब तो मुजीबूर रहमान है दूसरी तरब से रसित खान है और मुझे लगता है कि इन दोनों की कंबिनेशन अफगानिस्तान को इस मैच में भी जिता देगा इस फ्लाइटेड गेंद और तीड़ बल्ले से केला है बॉल को लॉंग ओन की तरफ दो रन की मांग है और यहां पर सिंगल मिला है तुम्हें लाइक जरू कड़े और लाइक का मदर बतर सपोर्ट सपोर्ट अभी जरू कड़े फिलाल यहां पर बहतरी मैच होतावा नजर आ रहा इस ओवर के पांच पी गेंद फ्लाइट गेंद थी स्वीप कर दिया है बॉल को डिब मेड़ विकेट के दिसा में दो रन अराम से मिल जाएंगे इस गेंद पर जी हां यहां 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 पर एकरमेन ने दो रन लेरके अपना खाता भी खोल लिया है और इसी दो रनों के साथ इसकोर जो है नेदर लेंज का पांच रन बने हैं एक ओवर पांच गेंदों के बाद एकरमेन और एडवर्ड्स यहां पर सुरुवात अच्छी देने की कोशिज है नेदर लेंज को मुझी बूर रहमान का इस ओवर की आँख्री गेंद डाइने हाथ से ओवर देवेकर गेंद बाजी करता वाल मिलिल स्टेम का बॉल को डिफेंट कर दिया है सीधा बोलर के हाथ में कोई रन नहीं दो ओवर समाप तो चुके हैं दो ओवर के बाद स्कोर जिनेदर लेंज का पांच रन विदाउट एनी लॉस यहां पर फारुकी मुझे लगता है कि यहां पर विगेट पहला जटका दे सकते हैं ऐसा नहीं है कि विगेट टेकर बोलर है यहां पर फारुकी काफी अच्छी गिंद बाज है फिर्सिक वर्बाएं हार से गिंद बाजी करते हुए पहली ओ यहां पॉट डॉर्ड बॉल होता हुआ एडवर्स से बैट्समेन और अभी भी 48 ओवर के बाद 48 गिंद ओवर में 250 रणों की जोड़त है फिलाव नेधर लेंड्स मैच में जीत हासिल करने के लिए क्या बाना पाएगा देखना होगा भई अब तक फारुकी ने बहुत ही जबर्दस्त गिंद बाजी किया है और यहां पर चोका जी हां बैटर इन सौट एडवर्स का बैट का एज लिया और चार रनों के लिए किसी भी तरीके से चोका आना चाहिए भई और यह पहला चोका नेधर लेंड्स इनिंस का लेफ टाम राउंड एकर बॉल किया था बैट का एज लिया बॉल चला गया डिप बैकवार्ट पॉइंट की तरफ चार रनों के लिए और इसी चोके के साथ नेधर लेंड्स का स्कोर नौ रर बन चुका है भई जी हाँ नेधर लेंड्स की एड़ड्स ने ये सॉट लगाए अच्छी क्रिकेटिंग सॉट तो भई यहां पर 116 भायों ने हमें लाइक किया है तो आप भी यहां पर लाइक करके सपोर्ट कर सकते है फारुकी जोकी एक अच्छी गिंद बाज है और भैतरिन गिंद करते हैं फिनाल एड़ड्स को गिंद बाजी करते हैं जुर्दार एपील जिस बात की रण था और यहां पर फिर से एक बार सिंगल मिलेगा लेग बाज का इसार आमपेर का और यहां पर दस रण पूरे हो चुके है दो उबद तीन के दों के बाद दस रण विदाउट एनी लॉस हमारे साथ जिन्दे भी भाई जूर चुके हैं सभी को भलों को भाई 116 भाई उन्हें हमें लाइक किया है तो आप भी यहां पर लाइक करें सपोर्ट कर सकते हैं किसी भी तरीके से यह मैच पर नेदरलेंज चाहेगी इस मैच को जीतने के लिए इस उबर की चौथी के फिल्टेबार्ड बना दे की यहां पर फारुकी बहतरीन गेंदबाजी करते हुए अब तक 6 रंद दे चुके हैं मगर अच्छी गेंदबाजी कर रहा है सजी हुई गेंदबाजी लाइन और लेंद पकड़ के गेंदबाजी कर रहा है और उम्मीद है कि इसी तरीके से अगर गेंदबाजी करते रहेंगे तो यहां पर सफलता जुरूर मिलेगा 116 भाई उन्हें लाइक किया है तो आप भी यहां पर लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं भाई तो चलिए धीर धीर एगी यहां पर मैच काफी रोचक हो चुका है और जिन्होंने अभी दख का चैनल को सब्सक्राइब ने किया वैज सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा ताके आगे आने वाली मैचस की लाइब कमेंटरी आपको सुनने के लिए मिल चाए फिलाल नेधरलेंड्स के अगर रिकॉर्ड्स की बात करते हैं जी हाँ नेधरलेंड्स की अगर रिकॉर्ड्स की बात करें तो थोड़ी देर में आपको भी परदा चलचाएगा रिकॉर्ड्स के बारे में नेधरलेंड का सबसे हाइस्ट स्कोर जो है तिन सो पंदर रन है पार्मूडा के खिलाब और आयरलेंड के खिलाब भी इनका 306 रनों का एक हाइस्ट स्कोर है और देखना होगा कि यहाँ पर नेधरलेंड्स ने सबसे अधिक अफगानिस्टन के खिलाब स्कोर बनाया है सबसे अधिक स्कोर अफगानिस्टन के खिलाब 231 रनों का सार्जा में बनाया था 256 रून बनाए थे अफगानिस्तान के खिलाब सब एही सरवाधिक स्कोर है नेधरलेंज का अफगानिस्तान के खिलाब और वो सरजा में बनाए था 2012 में तो देखना होगा कि आज यहां पर रून को चेज कर पाते हैं कि नहीं 3 ओबर के बाद 14 रून बने हैं विदाउट एनी लॉस यहाँ पर 117 भायों ने में लाइक किया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं फिर से एक बार गेंदबाजी करने आए हैं यहाँ पर मुजीबूर रहमान और मुजीबूर रहमान ने डॉट बॉल से सुरुबाद किया है लाइक जुरू करें फिर से बार गेंदबाजी करते हैं यहाँ पर चौका बहुत यहाँ बड़ी आसोट जी हाँ एकर्मेन ने इस बार चौका लगाया है लिफ्ट यहाँ पर गैब में खेला हुआ सोट था पॉइंट और कवर के बीच में से बाल को निकाल दिया है कोई फिल्डर 30 कजगे दाइडे का अंदर नहीं है बाहर नहीं है और चार रन मिल गया है पावर पिले का भरपूर फाइदा उठाता हुआ तीन ओबर दो गिंदो के बाद यहाँ पर नेदरलेंस का स्कोर जो है 19 रन बच चुके हैं आज नेदरलेंस पूरी फॉर्म की तरफ खेल रहे हैं आज लगता है कि यहाँ पर नेदरलेंस से इस रन को चेज करना चाहेगी एक सो ठारा भायों ने में लाइक करती है देगे एक अच्छी गिंद बाजी यहाँ पर मुझीबूर रहमान एक अच्छी गिंद बाज है यह दूसरा होगा चल रहा है मुझीबूर रहमान का और लगतार कोशी से है कि यहाँ पर बैट्समेन को बीट करवाय जाए और इसी तरीके से सिली मीडॉन पर फिल्डर रखे है दो फिल्डर जो है यहाँ पर सामने की तरफ रखा गया है यहाँ पर एटेकिंग फिल्ड सजाई है मुझीबूर रहमान ने लगा था डॉट बॉल एक हिंतवा रसीद कान का बहतरी फिल्डिंग और आप जानता है रसीद काल जब भी फिल्डिंग करते हैं वो लाल टोपी पहनते हैं तो इक बहतरी यहाँ पर फिल्डिंग रसीद कान द्वारा डायरेक्ट थ्रो अगर विकेट पर लगता तो साइद रन आउट भी हो सकते थे इस गेन पर रन लेन की कोशिस के था फिल्क के था बॉल को मिड़ोन पर फिल्डिंग कर रहे हैं रसीद कान अच्छी थ्रो यहाँ पर डायरेक्ट थ्रो अगर लगती तो साइद यहाँ पर खत्रा हो सकता था और इस बीचे सिंगल लेके ओवर की समापती हो चुकी है चार ओवर के बाद नेदरलेंस का स्कोर्ट 20 रन बने हैं विद आउटर एनी लॉस एकरमन 11 रनों की स्कोर्पे और एडवर्ड्स 7 रनों की स्कोर्पे बल्ले बाजी करते वह यहाँ पर 118 भाईों ने हमें लायक कर दिया है तो आप भी यहाँ पर लायक कर के सपोर्ट कर सकते हैं अभी भी यहाँ पर आपको बता दें कि 46 ओवर बाकी है और 46 ओवर में यहाँ पर 235 रनों की जोरत है जी हाँ 235 रणों की जोरत है नेदर लेंज को इस मैच में जीत हासिल करने के लिए पांच में ओवर्ट की सुर्बात होने वाला है और मुझे लगता है कि फारू की फिर्शिक बार आएंगे गेंद बाजी के लिए तेंक यू सो मज बार लाइक करके सपोर्ट करने में क्या लगता है कि आज यहाँ पर क्या नेदर लेंज जो है फाइट दे पाएगा अफगानिस्तान तो पूरी तरीके से मैच पे हावी हो चुका है फिलाल और यहाँ पर दिखना होगा कि कब ब्रेक्ट्रू मिलता है अफगानिस्तान को नेदर लेंग की सलामी जोड़ी यहाँ पर बल्ले बाजी करते हुए नजर आ रहे हैं फिलाल चार ओवर इस ओवर की दूसरी गेर सामना करेंगे यहाँ पर एकरमेन बैकरमेन को बाएहाथ के खिलारी बाएहाथ से ओवर दिखन गेंद बाजी करता हुआ फिर से एक बाद डॉट बॉल खेला है और यहाँ पर डॉट बॉल के साथ इसकोर जो है चार ओवर दो गेदो बाद 20 रन विदाउट एनी लॉस फारुकी यहाँ पर अच्छी गेंद बाजी कर रहा है लेफ टाम बोलर है और काफी कमाल की गेंद बाजी करता है और अच्छी पेस पे बॉलिंग डालते है अच्छी लेंद पे बॉलिंग डालता है और फारुकी ने अब तक एक भी गेंद सिर्फ एक गेंद साइड वाइ प्राइब जरूर की जगा 119 भायों ने हमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहां पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं फिर से एक बार इस ओबर की तिसरी गिंद फारुकी गिंद बाजी करते वे एकरमेन को और एकरमेन बहुती बढ़िया सौट इस बार आप स्टैम पे रूम मिला था बाल हाथ खोलने का खेल दिया है बाल को गैप में कवर और एक्स्टर कवर के बीच में से चार रनों के लिए एकरमेन का ये बहुती बढ़िया सौट और इसी चौके के साथ स्कोर जो है नेदरलेंड्स का चौविस रन बन चुका है चारो अब तीन के दगबाद बहुती उंदा सौट यापा फारुकी थोड़ा सा महंगे होते हुए और 119 भायों ने हमें लाइक किया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं फिलाल एकरमेन और यहाँ पर एकरमेन 18 गेंदो 19 गेंदो पर 15 रनों के इसको पर पहुंच चुके हैं इस बार विकेट कीपर अगर बॉल तक गुर्बाज दोर लगाये थे बॉल अच्छी लेंद पे दाला था सौट ओ बॉल डाली थे बैट का एज लिया और हाव में बहुत देर तक था मगर बॉल तक विकेट कीपर गुर्बाज पहुंच नहीं पाए नहीं तब catch out हो सकते थे और यहां पर खुस किसमत रहे यहां पर एकर में खुस किसमत रहे यहां पर एकर में, 4-5 गिने हो चुको है 4-5 गिने को बाद score जा है यहां पर 24 run without any loss तो thank you so much भाई, like करके support करने के लिए और इसी तरह बाद like करो और support करो भाई को देखते हैं हमारे साथ कौन-कौन भाई जूरे होए हैं और हमारे साथ इसी तरिके से जूरे रहेगा like जरूर कीजेगा और चैनल पर दोबाद चैनल को subscribe पर जरूर कीजेगा फिलाल हमारे साथ बने रहे है आडवर्ड्स जो की साथ रनो की स्कौर पर एकरमेन जो की यहाँ पर आखरी गें दिस ओबर की जी यहाँ बायाँ से ओबर दो विकिन गेंद बाजी करते पे फारूर की सामना करेंगे कॉलिन एकरमेन और यहाँ पर चोका बहुत यह बढ़ी आशोट चार रनो के लिए फिल से एक बार एकरमेन नहीं यहाँ पर चोका लगाया है चोका नहीं भई यहाँ पर हाव में खेल लिया था बॉल को यहाँ पर बाहर चला गया है बॉल छे रनो के लिए डीब स्कॉयल लिग की ऊपर से गया है बॉल छे रनो के लिए और इसी छक्के के साथ स्कोर जा है नेदर लेंज का तीस रनो तक पहुच चुका है पाँच ओवर के बाद जबरदस्त सुलवात या पन नेदर लेंज का पाँच ओवर में 30 रन बन चुका है नेदर लेंज का एकरमेन 21 रनों के स्कोर पे खेल रहे है एडवर्ड सर 9 के दो पे 7 रन बना के खेल रहे है दोनोंने अच्छी सुलवात देने का कोशिस किया है नेदर लेंज को नेदरलेंड्स ने 5 ओवर में 30 रन बना लिया है ये काफी मैंगा ओवर था फारुकी का इस ओवर में 10 रन आये है भई तो भई लाइक जरू करे या पर 119 भायों ने लाइक किया है तो हमें जरू लाइक करे और देखते हैं कि इतनी जरू आप लोग जल्द से जल्द लाइक करके में सपोर्ट करते है क्या लगता है भई आज कुछ अलग होने वाला है क्या जी हाँ भई मुजीबूर रह्मान आये है गेदबाजी के लिए और मुजीबूर रह्मान ने फिर से एक बार डॉट बॉल से सुरुवा तक क्या है तो भई क्या लगता है यहाँ पर इस मैच में क्या अलग होने वाला है कुछ पिछले दो मैच जैसे अफगानिस्तान ने जीता है उसी तरीके से इस मैच में कुछ अलग होने वाला है क्या कॉमेंट जरू करे और चैनल पे नहीं तो बाई चैनल को सब्सक्राइब जरू करे फिलाल यहाँ पर नेधरलेंड से बैटिंग करता हूँ आई सोबर की दूसरी गेंद और यहाँ पर डॉट बाल होता हूँ अगर बात करें तो 5.12 सुनने दो की यहाँ पर रिक्वाइड रंडिट है और यहाँ पर एक सीली मीडाउन पर फिल्डर रखे गया है दवाव बब बनाने की कोशिस है बैट्समेन के उपर क्योंकि जानते हैं यहाँ पर दवाव जितना बड़ेगा थोड़ा सा जो है स्ट्रेटीजी यूज करता हुआ मुजिलूर रह्मा और इस बार स्वीप करने की कोशिस पैट्ट पे लगी जुर्दा रपील और मुझे लगता है कि यहाँ पर आमप्या ने नॉट आउट दिया है तो बैल लाइक जरू कड़े लाइक कमल दवाथ सपोर्ट सपोर्ट अब जरू कड़े पांच ओबा चार गेंद हो चुका है पांच ओबा चार गेंद के बाद 32 स्रण बन हैं यहाँ पर विडाउड लॉस पिछली बॉल पे मुझे बुर रहमान ने अच्छी गेंद बाजी किया था पिछली गेंद पे और पैड पे लगा था जुर्दार एपिल किया था मगर आमपियार ने कहा कि आउटसाइड दा लिग स्टैम बॉल पीछ हुआ था और इसके लिए यहाँ पर डियारेस भी नहीं लिया गया है फिलाल हमारे साथ बने रहिए यहाँ पर 116 भायों ने लाइक किया है तो आप भी यहाँ पर लाइक कर गया है क्या लगता है यहाँ पर आज यहाँ पर नेदरलेंज के इस रन को चेज करने की कोसिस तो जरूर करेगा और यहाँ पर सुलुबार तो जरूर अच्छा हुआ है और यहाँ पर फिर तक बार बहुत अलकों खेल दिया है जब तक बॉल को फिल करें तब तक दो रन लेते हुए और इसी दो रनों के साथ इस कोर जो है धीरे धीरे बरतावा 34 रन बन चुका है चे ओबर के बाद नेदरलेंज का इसको 34 रन बन चुका है यहाँ पर 6 ओबर के बाद अभी भी चार ओवर पावर प्ले का मौज़ी यहाँ पर बाकी है फिर आल देखना होगा पिछली ओवर में काफी महंगे रहते फारुकी 10 रन आयते पिछली ओवर में भारुकी की और यहाँ पर फारुकी कोई ही गेंदबाजी करवाय जाएगा यहाँ दूसरे किसी गेंदबाज को यहाँ पर यूज़ किया जाएगा थैंक्यू सो मच भार लाइक कर गए सपोर्ट करने के लिए इसी तरह भार लाइक करो और सपोर्ट करो भाई को तो चलिए देखते हैं बने रही है और यहाँ पर भैतरिन मैच होता वार नजर आ रहा है यहाँ पर नेदरलेंड्स जो है 255 रन चेज कर रहे है और 255 रन बना है फिलाल नेदरलेंड्स को 221 रनों की जोरत है 263 गेंदों पर रसित खान फिलाल बॉलिंग करने नहीं आया है और फिरस एक बार एहमेद को गिया बाजी दिया गया है एहमेद मलिक फिराद फरहाद एहमेद मलिक इनको गिंदबाजी दिया गया है एहमेद को और देखना होगा कि यहां पर पिछली ओवर में पहले ही का था पिछली ओवर में फारुक की जो है काफी महंगर रहे थे तो इसके लिए उनको गिंदबाजी नहीं दिया गया है और एहमेद मलिक को गेंद बाजी दिया गया है काफी अच्छे गेंद बाज है एहमेद मलिक और यहाँ पर पहला ब्रेक्थूर दिला पाते हैं कि नहीं यह देखना होगा बाएहाथ के गेंद बाज है और तेज गेंद डालते हैं मुझे लगता है कि जल्द से जल्द रसीद खान को आना चाहिए और कम से कमा पांच ओवर तो इस बार करवाना ही चाहिए पावर प्ले के अंदर मुझे लगता है कि पावर प्ले के बाद ही रसीद खान को लाय जाएगा काफी अच्छी गेंद बाज है बाएहाथ के गेंद बाज है यहाँ पर आहमेद और अच्छी लेंद पर बॉलिंग डालते हैं तेज गेंद डालते हैं खास करके यहाँ पर बात करें अफगानिस्तान पूरी एक अच्छी टीम बन चुकी है फिलाल और यहाँ पर नेदरलेंड से तो काफी बहतर तीम है और बहुत द दीन से कहिए बहुत ही एक्सपेरियंस टीम है वन डे में और फिलाल नेदरलेंड जो है काफी विक टीम अगर देखा जाए दोनों टीमों की अगर ना की आए तो यहाँ पर नेधरलेंड्स अफगानिस्तन से काफी वीक टीम है फिलाल यहाँ पर अच्छी बल्ले भाजी करते वे इस ओवर की चौथी गेन और यहाँ पर फिर से बाद डॉट बाल होता हुआ लगा तारे डॉट बाल खेलता हुआ यहाँ पर एडवर्ड्स 14 गिन खेल चुके हैं एडवर्ड्स और 10 रणों की स्कोर पे बल्ले भाजी करते वे नेधरल्लेंस का स्कोर जो है 6 वाद 3 के दो 4 के दो के बाद 35 रण विदाओट एनी लॉस तो थैंक्यू सो मज़ भाई यहाँ पर 120 भाईों ने हमें लाइक कर दिया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके में सबोर्ट कर सकते हैं फिलाल जो मैच का सिचुएशन है दोनों ही बल्ले भाज यहाँ पार रहे है अराम से खेल रहे हैं कोई दिक्कत है यहाँ पर बड़ी सौट की कोसिस ही नहीं कर रहे है और मुझे लगता है कि यहाँ पर जोरुद भी नहीं है क्यूंकि रिक्वाइड रंडेट जो है 5 की कर पड़े ना तब ही जाके यहाँ पर नेदरलेंड्स एक अच्छी स्कोर को चेज कर सकता है मगर रसीद खान आने से मुझे लगता है थोड़ा सा फरक जरूर पड़ेगा इस मैच में किको रसीद खान ऐसे गेंद बाज है जो किसी भी विकेट में ये विकेट किसी भी पीच पे ये विकेट लेज सकते हैं अच्छी बोलर है इसलिए इसको करामाती खान भी कहा जा सकता है आखरी गेंद है और आखरी गेंद पे यापा सिंगल लिया है एडवर्ड्स ने और इसी सिंगल के साथ स्कोर जो है साथ ओवर के बाद 36 रंग विदाट इन लॉस मायाद के बल बॉल था और बॉल को खेल दिया था इस बार कवर की दिसा में रसीद खान फिरसे एक बार बॉल को फिल्ड किया है अब है लाइक जरू कड़े 120 भायों ने हमें लाइक किया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं फिराल बैतर इंड मैच होता हुआ साथ वर हो चुके हैं नेधरलेंड के स्कोर 36 रंड में हैं विदाउट इन लॉस शुरूवात अच्छा यहाँ पर शुरूवात अगर नेधरलेंड की सुरूवात और यहाँ पर अफगानिस्तन के सुरूवात की बात करे तो मुझे लगता है कि निधरलेंड की सुरूवात जो है वो बहुत ही अच्छा हुआ है इस मैच में फिस एक बार पहली गेंड चार रनों के लिए बाई यहाँ पर एडवर्ड ने चौका लगा दिया है आहमेद मलिक की गेंती जहाँ पर चोका लगाया है यहाँ पर एडवर्ड ने मुझीबूर रहमान आये थे गेंड बाजी के लिए मुझीब की गेंती मुझीब की गेंड रीउवर्ड विप किया है एडवर्ड और मुजीब को रीवर स्वीप खिलने का मतलब है आप बहुती भैतर पोजिशिन में है एडवर्ड्स और साथ ओबर एक गिंदो के बाद 40 रन बन चुका है नेदरलेंड्स का एडवर्ड्स ने डीवर स्वीप खिला है यहां पर मुजीबूर रहमान को तो बहुती बढ़िया यहां पर पोजिशिन में है यहां पर नेदरलेंड्स नेदरलेंड्स का स्कोर 40 रन बन चुका है साथ ओबर दो गिंदो के बाद तो भई हमारी साथ बने रही है लाइक ज़रूट यह और यहां पर देखते है शुरुगाती खेल खेलता हुआ यहां पर फिनाल मुजीबूर रहमान गिंदबाजी के लिए तैयार साबना करेंगे यहां पर एडवर्ड्स इस ओबर की चौती गे जी हां इस ओबर की चौती गे एडवर्ड्स स्कॉट एडवर्ड्स डाइने हाथ के खेलाडी को बाएहां यहां पर ओवर देखते हैं यहां पर एक चौका आ चुका है पूरे एक कंफिडेंट के साथ बैल ले बाजी करते वे एकर बैन अब तक 23 रणों की स्कॉर पे खेल रहे हैं और सामना करेंगे इस ओबर की आखरी गेंद का यहां पर आट ओबर के बाद एक तालिस रण बन चुका है विदाउट एन लॉस तो भई बने रहे हमारे साथ लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर चैनल के सब्सक्राइब पर जरूर कीजिए क्या लगता है भई आज कुछ अलग होने वाला है या सेम रेजल्ट होगा कि आफगानिस्तान जो है इस मैच में फिट से एक बाद जीत हासिल कर सकता है बढ़े रहे है भई नौवा ओवर स्टार्ट होने वाला है और नौवे ओवर की तो चलिए देखते हैं यहां पर बहुती बहतरीन मैच हो रहा है फिलाल और यहां पर आट वाद दो गिन वाद एक तालिस रण बैटिंग करता हुआ यहां पर एडवर्ड आमेद मलिक यहां पर अपना दूसरा ओवर करते वे तो इसी तरीके से भाई हमारे साथ बने रहेगा लाइक जरूर कीजेगा और यहां पर तिसरी गेंद आफ स्टैंप पर बॉल था बॉल को खेल दिया है डिप बैकवर्ड पॉंट की तरफ सिंगल के लिए भागे हैं और यहां पर सिंगल कंप्लेट करता हुआ तो भाई हमारे साथ बने रहे है लाइक जरूर कीजेगा तो क्या लगता है यहां पर बने रहे है काफी बहतरीन मैच होता हुआ यहां पर नजर आर रहा है हुआ है काफी बहतरीन मैच होने वाला है और यहाँ पर देखना होगा कि थोड़ी सी जो है यहाँ पर मैच रुका हुआ है जी हाँ थोरी सी जो मैच है यहाँ पर रुका हुआ है और यहाँ पर दोनों के दोनों फिल्डर टकराया है और इसके चलते गुर्बाज और और एक खिलारी जो है मैदान पर लेटे हुए हैं फिलाल देखना होगा कि इस मैच में क्या होता है क्योंकि यहाँ पर मैच रुका हुआ है आट और चार गिंदों के बाद नेदर लेंड्स के स्कोर जो है 42 रन बन हैं और गुर्बाज तो भाई बने रही है यहाँ पर बैतली मैच होता हुआ एडबर्ड्स 23 गिंदों पर 17 रन बन की स्कोर पर नॉट आउट है दूसरी तरफ एकरमें जो है 39 गिंदों पर 23 रन बन की स्कोर पर विगट की पार गुर्बाज जो है इंजियोड है भाई इसके चलते यहाँ पर मै लाइक जरूर कड़ें भ혈 लाइक का मन दब होता है सपोर्ट सपोर्ट हमें जरूर कड़ें दो 121 भायों ने लाइक किया है वगानिस्तानी स्कया जीत हासिल करेगा क्योंकि करामाती खान बाकी है अभी गेंद बाजी के लिए करामातिक खान जो है अभी गेंदबाजी के लिए बाकी है तो मुझे लगता है कि उनके आने से थोड़ा फ़रग जरूर पड़ेगा तो चलिए देखते हैं फिलाल मैच स्टार्ट नहीं हुआ है और मैच रुका हुआ है भई लाइक जरूर करें और लाइक का मंदबाज जो है इंजियोड है और देखना होगा कि यहां पर गुर्बाज बाहर जाते हैं कि नहीं फिलाल डॉक्टर मैदान पर है और उनकी जो है ट्रीडमेंट चल रहा है तो हमारे साथ बने रही है भई लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा बहतरी मैच होता हुआ यहां पर नजर आ रहा है थैंक्स ब्लो फॉर यो स्पूर्टिंग योर कंट्री थैंक्यू सो मज़ भई उमर फारुक जी हमारे साथ जूर चुके है भई तैंक्स सो मज़ भई फिलाल मैच अभी तक स्टार्ट नहीं वाय वाय और गुरुबाज बाहर जाते वे जी हां गुरुबाज बाहर जाते वे मैदान से बाहर जाते वे गुरुबाज जी हाँ यहां पर गुरुबाज जो है मैदान से बाहर जाते वे और देखना होगा कि यहां पर क्या होता है तो फिलाल हमारे साथ बने रहे हैं लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा यहां पर नायग यहां पर कीपिंग करेंगे तुसरे अभी भी दोसरो 13 रनों की जरूरत है अक्रम यहां पर कीपिंग करेंगे और देखना होगा गुरुबाज के बदले अक्रम यहां पर यहांपर keeping करेंगे विकेट कीपर का अदा रोल जो है यहांपर अदा करेंगे अक्रब फिर से एक बार गेंद बाजी करने के लिए तयार आमन मलिक और इस और कि अगली गेंद और यहांपर दो रन जी हां यहांपर दो रन मिलेंगे बहुती बढ़िया सौट लगाया था एकरमेंड ने बैट का यहां पर लेग स्टेम पर डीप स्कॉयल लेग की तरफ खेला हुआ सौट था और सिंग यहां पर दो रन मिल चुके हैं और इसी दो रनों के साथ नेजल रेंज का इसको और 44 रन बन चुके हैं ५िदाउड लॉस्ड उमर फारूग जी मैं कोटर में रहता हूँ चल यह बहुत बढ़िया भाई यह मैं एक कोटर स्टेडियम में ही है जी हाँ भाई राण बहुत स्लो चल रहा है यार जी भाई राण तो बहुत स्लो चल रहा है फिर से एक बार आपको बता दे कि यहाँ पर दुनिया के दिगज बोलर उसमें से दो बोलर यहाँ पर मौट खिल रहे हैं अफगानिस्तान के लिए और जिनको आप जानते हैं रसीद खान जो की करामातिक खान की तरफ से जाने जाते हैं दूसरे गन्दबाज है मुजीबूर रहमान जो भी एक बहुती उंदा गन्दबाज है फिलाल विकेड भले ही नाम मिले हो मगर अच्छी गन्दबाज है और इन दोनों गन्दबाज को बल्ले बाज जो है नेधरलेंस के अराम से खिलने की कोषिस करेगा और इसके चलते याथी कम होने से कोई दिक्कत नहीं है विकेट भी नहीं गिले तो यहाँ पर कोई गम नहीं है क्योंकि यहाँ पर रन को चेज करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा 254 रन बहुत ही टाफ स्कोर है भाई नेदरलेंड्स ऐसी विक टिम के लिए क्योंकि फिलाल अफगानिस्तान जो है अपनी क्रिकेट को अपनी बहतर कर लिया है फिर से एक बार हमारे साथ जिन्दमी भाई जूट चुके हैं स्टन की सोमाजबाई जूरे रहने के लिए लाइक जूरू करे लाइक का मदब होता है सपोर्ट सपोर्ट हमें ज़रू करे और मुझे लगता है कि इस मैच में कुछ अलग नहीं होने वाला है और फिर से एक बार अफगानिस्तान जो है अराम से जित सकता है इस मैच को फिलाल दोनों सलामी बल्ले बाज जो है यहाँ पर बल्ले बाजी करते हुए एकरमेन 25 रणों के स्कोर पे और स्कॉट एडवर्ड 17 रणों के स्कोर पे खेल रहे है अब यहाँ पर हजमतुला उमर जाई गेंद बाजी करने के लिए आए हैं अच्छे औल राउंडर रैप बैटिंग में काफी कमाल के करते हैं फिराल यहाँ पर बने रहे हैं हमारे साथ लाइक जरू कीजिए और प्रतबर चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिएगा पहतरी नमेश होता हुआ तो क्या लगता है भाई कौन सीटिम आज यहाँ पर विन होगा कॉमेंट जरू करे एडवर्ड्स यहाँ पर सिंगल लिया है और सिंगल लेके यहाँ पर स्कोर को 45 तक पहुचा दिया है अब मुझे लगता है कि यहाँ पर यह आगरी ओवर है पावर प्ले का जी हाँ यह आगरी ओवर है पावर प्ले का और इस आगरी ओवर में मुझे रबता है एक विगर्ट जरूर निकालने होंगे अफगानिस्तान को तो भाई लाइक जरूर करें लाइक का मतलब बतर सपोर्ट सपोर्ट हमें जरूर करें और चैनल पर दो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लीजेगा तो चलिए देखते हैं अमरे साथ 122 भाई उन्हें लाइक कर दिया है थैंक्यू सो मज़ भाई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए इसी तरह भाई लाइक करो और सपोर्ट करो भाई को जो लोग अभी तक चैनल को सबस्क्राइब ने किया भाई सबस्क्राइब जरूर कर लेना 9-2 गेंदों के बाद इसकोर यहाँ पर बन चुक है 9-3 गेंदों के बाद इसकोर जो है 45 रन बन चुक है चलिए बैज देखते हैं यहां पर बहतरीन मैच होता हुआ नजर आ रहा है इस ओबर की अगली गेंद और यहां पर डॉट बाजी यहां पर और लगातार यहां पर डॉट बॉले करता हुआ पारी कि यहां पर दोनों ने शुरुआ तो अच्छा किया था मगर मुझे लगता है कि कहीं न कहीं यहां पर रन पर रोक जरूर लगा है अच्छी गेंद बाजी यहां पर उमर्जाई का क्योंकि अब तक इन्होंने स्रिप इस ओवर में चार एक रन दिये हैं चार गेंदे डाले हैं स्रिप एक रन दिये हैं तो चलिए फिर्सिक पर एकरमन साबना करेंगे इस ओवर की पांच भी गेंद और यहां पर चौका मिस्फिल्ड हुआ है और चार रन मिल जाएंगे इसी तरिके से अगर मिस्फिल्ड करते रहेंगे तो थोड़ा सा दिक्कत होगा थोड़ा से स्टेप आउट करके बॉल को खेलाता है मीड आफ के तरफ और वाँ पर फिल्डर मौजूद था जिससे मिस्फिल्ड हुआ है और चार रन मिल गए है यहां पर एकरमन को और इसी सिंगल के साथ ही स्कोर जो है 50 रन में पहुँच चुका है नेदरलेंड्स का नेदरलेंड्स का लगातार कोसिस है कि हर एक ओबर में 5 करी 5 रन करके ले आजाए अगर यहां पर 5 रन करके लेंगे तो साइद इस मैच में जीत हासिल कर सेगेंगे इसी रन निती के साथ यहां पर नेदर लेंड्स आगे बढ़ता हुआ दस ओबर में 50 रन बने हैं विदाउट इनी लॉस 5 करके रन फिलाल बने हुआ है कारेन रन रेट 5 करके और रिक्वाइड रन रेट फिर भी एक बार बता दे कि यहां पर 5.1 का बना हुआ है अभी भी 260 गेंडों पर यहां पर नेदर लेंड्स को जीतने के लिए 220 रेनों की जोरत है मुझे लगता है एक ओवर करामाती खान को देना ही चाहिए इस के दौरान इन दोलों की साज़ेदारी तोड़नी है आफगानिस्तान को अगर इन दोलों की साज़ेदारी तोड़नी है तो मुझे लगता है कि एक बार करामाती खान कींग खान को बुलाना चाहिए जो कि रसीत खान यहां पर अगर गिंद बाजी करेंगे तो साइद कुछ फरक पड़ सकता है अगर जो करेंगे और चैनल प्रदबर चैनल को सब्सक्राइब जो करेंगे काफी बहतरीन मैच होता वाईयां पर नजर आर रहा है जी हाँ काफी बहतरीन मैच होता वाईयां पर नजर आर रहा है भाई चलिए देखते हैं फिलाल यहाँ पर अच्छा खासा स्कोर तो खड़ा करने की कोशिस है नेदर लेंड्स की हाँ हर एक ओवर में कड़ी 5 की कड़ीर रन ले जाने का कोशिस है और इस ओवर की दुस्री गेंद और यहाँ पर डॉट वाल होता हुआ और इस ओवर में अब तक 2 रन आ चुका है दस ओवर दो गेंदों के बाद इस स्कोर जो है नेदर लेंड्स का 22 रन बन है नेदर लेंड्स की दोनों बल्ले बाज की कोशिस है कि हर एक ओवर में 5 रन की करके लिया जाए अगर 5 रन करके जो यहाँ पर रिक्वाइड रन डेट है उसको बढ़ने ना दे उसको सेम रखे और स्टाइक को रोटेट करते जाए तो इसी कोशिस में बने हुए है दोनों यहाँ पर और आपको बता दे पहली पावर प्ले में पहला पावर प्ले जो था वहाँ पर अफगानिस्तान ने स्री 22 रन जोड़े थे और एक विकेट भी खो दिये थे मगर यहाँ पर नेधरलेंड्स ने उनसे 28 रन जादा बनाए है 50 रन और एक भी विकेट इनका नहीं गया है काफी अच्छी पोजिशन में है आया यहाँ पर नेधरलेंड्स अब देखना होगा नेधरलेंड्स से यहाँ से अपने पारी को सुधार सकते हैं कि नहीं एमद मलिक और बाएहाथ के बोलर है पटकी वी गेन थी पूल कर दिया है बॉल को डिम मिडिविकेट के दिशा में और मुजीबुर रहमा ने ड्राइब लगा के बॉल को रोका है सिंगल मिलेगा इस गेन पे और इसे सिंगल के साथ स्कोर जो है त्रेपन रन बने है दस ओवर तीन गेदो गबाद 122 भाईयों ने हमें लाइक किया है तो आप भी यहाँ पा लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं इस बार स्कॉट एडवर्ड्स है इस टाइक पे और देखना होगा स्कॉट एडवर्ड्स फिलाल इनकी बल्ले से उतनी बड़ी या स्कोर हमें देखने के लिए नहीं मिला है स्कॉट एडवर्ड्स ने दो चोके ज़रूर लगा हैं 18 रनों के 25 गितों का सामना की हुए तो क्या लगता है भाई आज इस मैच में नेधरलेंड्स क्या कमबैक कर सकेगा कॉमेंट दरूर करें भाई कॉमेंट करके हमें चुरूर बताइए 123 भाईयों ने हमें लाइक कर दिया है थैंक्यू सो मज़ भाई लाइक करके सबूर करनेंगी जी हाँ 123 भाईयों ने हमें लाइक कर दिया है और एहमद मलिक फिर से बार गेंद बाजी करते हैं इस ओवर की पांच भी गेंद और यहाँ पर कोई रन नहीं डौर बॉल होता हुआ दोनों के बीचे साजेदारी की बात करें तो यहाँ पर दोनों के बीचे साजेदारी जो है 25 गेंदों पर 33 रन बज़ चुका है आखरी बॉल है इस ओवर की जी हाँ आखरी बॉल है इस ओवर की बाईहाथ के बोलर है एहमद मलिक बाईहाथ से ओवर दो गेंद बाजी करता हुआ स्कॉट एडवर्ड्स को 124 भायों ने यहाँ पर लाइक किया है तेंक्यू सो मजब लाइक करके स्पोर्ट करने के लिए और यहाँ पर फिर एक बाई सिंगेल लेके स्टाइक को अपने पास रखा है स्कॉट एडवर्ड्स ने स्कॉट हो चुका है 11 ओवर के बाद ने डरल्ड्स का 24 रन स्कॉट एडवर्ड्स 26 गेंदो पर 27 गेंदो पर 19 रनों के स्कॉट पर एकरमेन 49 गेंदो पर 33 रनों के स्कॉट पर बैल लेबाजी करते वे तो भाई यहांपर हमारे साथ जिन्दे भी भाई जूर चुका है सभी को बनों पर लाइक जरू करें लाइक काम अदर बातãy सपोर्ट उसमें जरू करें और चैनल करदे चैनल को सब्सक्राइब बहतरीद मैंश होता है पांच की करीब रन जरू बनाने की कोशिस करेगा फिलाल अगर इस ओवर में स्रिप और स्रिप चार रन आये हैं जी हाँ इस ओवर में फिर आमेद मलिक ने स्रिप चार रन दिये हैं अब तक तीन ओवर डाले हैं फिराद आमेद मलिक और तीन ओवर में नो रन दे चुके हैं फिर से कुपार गेंद बाजी करने आये हैं यहाँ पर देखना होगा कि कौन आये भई तो भई हमारे साथ बने देए लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा उमर्जाई गेंद बाजी करते वे जरूरत है तो बड़े सौट की मुझे लगता है कि एक दो तो सौट लेने होंगे नहीं तो यहाँ पर बोलर्स की होसला बढ़ जाएगा और नेदरलेंज जैसी विक्टिम को यहाँ पर दिक्कत हो सकती है अभी भी 200 रेनों की जरूरत है तो देखते हैं हमाले साथ कौन कर भाई कहां कहां से जुड़े हुए है कॉमेंट जरू कड़े उमर्जाई यहाँ पर गेंद बाजी करते हुए इस ओवर की तिसरी गेंद बाजी करता हुए फिट एक बार डॉट बॉल लगाता तीन गेंदे यहाँ पर डॉट कर दिया है लगातार डॉट बॉले करता हुआ जी हाँ लगाता तीन गेंदे यहाँ पर डॉट किया है उमर्जाई ने अच्छी शुरुवात इस ओवर का अगर आप गानिस्तान की नजरियते देखा जाए तो फिलाल हमारे साथ जिन्दे भी भाई जूर चुका है चौथी गेंद है इस ओवर की और यहाँ पर सिंगल लेता हुआ बॉल को खेल दिया था इस बार मीड़ विकेट के दिशा में और यहाँ पर सिंगल मिल चाएगा अच्छी गेंद थी लेंद बॉल था तो इसी लेक स्टेम पे पीछ भी बाहर की तरब निगली हुई गेंद थी जिसको डिब मीड़ विकेट के देशा में खेल दिया है सिंगल लेता हुआ और इसी सिंगल के साथ इसकोर जो है दीरे दीरे बरता हुआ 56 रणों तक पहुँच चुका है स्कॉट एडवर्ड की बात करें तो 28 गिंदों पे 20 रणों की स्कोर पे खेल दे है और रिकॉर्ड रण रण रेट थोड़ा सा बड़ा है 5.19 का बन चुका है कारें रण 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 रेट जो है थोड़ा सा घटा है यहाँ पर नेदर लेंड्स का 4.80 का बना हुआ है तुमाई 124 भायों ने हमें लाइक किया है तैंकी सो मजब लाइक करके सपोर्ट करने के लिए और यहाँ पर कैच छोड़ा है जी हाँ स्कॉर्ड एडवर्ड की बॉल फ्लिक किया था एक रन जरूर मिला है ग्यारा ओवर्ड पाँच के लिए बाद दे सतावन रन जी हाँ एक बहुती जवर्डस्त कैच मिस से किया है नजीमुला जार्दान ने कैच में आच्छा नजीमुला जार्दान ने कैच छोड़ा है भई नजीमुला जार्दान जोकि पॉइंट में फिल्डिंग करे थे उन्होंने कैच छोड़ा है कासान सा कैस था मगर इसी तरीके से अगर कैच छोड़ते जाएंगे तो दिक्कत होता जाएगा क्योंकि बारा ओवर के बाद नेदर लेंस ने 57 रन बना लिया है इस ओबर में स्रिफ तीन रन आए है भई उमर जजाए कि इस ओबर से स्रिफ तीन रन आए है फिलाल है रिक्वाइड रन रेट जो है 5.2 सुने का बन चुका है लाइक जरू करे भई लाइक का मतलबत है सपोर्ट सपोर्ट हमें जरू करे अब तक नेदरलेंड्स की इनिंग्स में छे चौके और एक छक्का लग लग चुका है तो भई अमारे साथ जितने भी भाई जोड़ चुका है सभी को बने लाइक जरू करें लाइक का मतलबत है सपोर्ट सपोर्ट हमें जरू करें और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले फिलाल बहतरीन मैच होता हुआ यहां पर नजर आ रहा है फिर से बार एहमाद मलीग है यहां पर बायहांत के गेंद बाज बॉलिंग करता हुआ स्कॉट एडवर्ट को और जोरूर थैं तो यहां पर विकेट की नेधरलेंड यहां पर अफगानिस्तान आज पूरी तरीके से कोशिस कर रहा है मगर यहां पर सायंसाहाँ खान जी यहां चुट चुक है थैंक्यू सो मज़ भाई, अमारे साथ जूरे रेने के लिए तेंक्यू सो मज़ भाई हमारे साथ जुरे रेने के लिए देखते हैं हमारे साथ कौन-कौन भाई यहाँ पर जुरे हुए है अफगानिस्तान और नेदर्रेंट्स के बीच यह तीसरा ODI मैच है इसते पहले दो मैचेज में अफगानिस्तान ने जीत हासिल किया है बड़े अंतर से पहला मैच 36 रणों से जीता चाँ दूसरा मैच 48 रणों से जीता था फिलाल देखना होगा इस मैच में क्या होता है इस ओबर की तीसरी गेंद और यहाँ पर लगातार डॉट बॉल होता हुआ जी हाँ लगातार डॉट बॉल होता हुआ लगातार तीन गेंदे यहाँ पर डॉट खेल दिया है एडवर्ड स्कॉर्ड एडवर्ड ने तो इसी तरीके से अगर डॉट बॉल खेलते जाएंगे तो यहाँ पर दिक्कत हो साएगा जी हाँ साइनसा खान जी मुझे भी लगता है कि यहाँ पर अफगान ही जीतेगा अफगानिस्तान ही जीतेगा भाई अजय कुमार प्रजापती जी मारे साथ जूर चुक है फिलाल रिक्वार्ड रंडेर अगर बात करें तो पांच दसमला दो आटका हो चुका है और यहाँ पर सिंगल लेकर इस टाइक जो है रोटेट किया है एडवर्ड्स ने इस ओबर में अब तक एक ही रन आया है चार गेदो पे तो भाई लाइक जरू करें लाइक का मन्दब होता है सपोर्ट सपोर्ट हमें जरू करें 125 भायों ने हमें लाइक कर दिया है जी हाँ 125 भायों ने हमें लाइक किया है और इसी तरीके से भाई लाइक करते जाए सपोर्ट हमें करते जाए एकरमेन जो कि यहां पर सामना करें गया वाइड बॉल और इसी वाइड बॉल के साथ इसको जह है 69 बन चुका है आपको भाई थैंक्यू सर जी क्यों भाई अजाई कुमार प्रजापती जी फॉर वाट अजाई कुमार जी है मुझे थैंक्यू जा बोल रहे है अगर मुझे पता ही नहीं जाल रहा है कि अजाई कुमार जी क्यों मुझे थैंक्यू बोल रहे है तो रिपेया बताईए भाई देखते हैं भाई अजाई कुमार जी क्या कहते हैं मैं उच्छुक हूँ क्या कहते हैं अजाई कुमार जी 127 भायों ने में लाइक किया है फिरसिक बारी सोबर की पार्च भी गेंट और यहांपर डॉट बॉल होता हुआ ओप स्टेम की तलब बॉल था सीधे बले से खेला था बॉल को सीधे बैट्समन के पास बॉली रह गया और यहांपर विकेट की पार ने आके बॉल को फिल्ड किया है कोई रन नहीं डॉट बॉल होता हुआ 128 भायों ने हमें लाइक किया है तेंक्योट सो मज़ भाई यहांपर बहतरी ने गेंद बाजी करता हुआ एहमाद मलीक जी नहीं भाई यहांपर आउट नहीं हुए भाई आउट नहीं हुए भाई एक तो मौका जरूर बना था पिछली ओवर में पिछली ओवर में जिस तरीके से नजीमुल जद्रा ने पॉइंड में कैच छोड़ा था स्कॉट एडवर्ड से बैटी कर रहे थे और वो असान सा कैच था जो कि नजीमुल जद्रा ने छोड़ा है फिलाल यहां पर तेरा उबर के बाद 69 रन बना है विदाउट एनी लॉस नेदरलेंज का रन की गती बहुत ही कम हो चुका है अब फिलाल यहां पर मुझे लगता है कि रन की गती बढ़ानी होगी अगर रन की गती बढ़ाने जाएंगे तो साइद विकेट भी गिर सकते हैं नेदरलेंज की तो एक ऐसा जगा में खड़े हैं नेदरलेंज की कि यहां से रन की गती अगर नहीं बढ़ाएंगे तो साइद इस मैच में भी जीत नहीं पाएंगे Netherlands कोशिज करेगा कि पूरे 50 over तक खेला जाए क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि पिछले यहां पर Netherlands all out ज्यादातर हो चाएते हैं ज्यादातर matches में Netherlands जो है all out हो चुके हैं एक सो यहां पर पिछले पहला match में भी all out हो गया था और दूसरा match में भी all out हो गया थे तो फिलाल Netherlands की कोशिज है कि पूरे 50 over तक बैटिंग किया जाए और मुजिबूर रह्मान और रसीद खान ने सिफ एक विकेट निकाला था भाई पिछली match में तो देखना होगा कि आज रसीद खान कितने विकेट निकालते हैं दो मैचों में नेदरलेंड्स के खिलाब रसीद खान ने चार विकेट निकाला है फिलाल देखना होगा कि इस मैच में कितने विकेट निकालते हैं उमर जाई को देखे गिंदबाजी करवा रहे हैं और मुझे लगता है कि पंदरे ओबर के बाद साइद आस सकते हैं रसीद खान विकेट चाहिए तो भाई रसीद खान को लाना होगा देखना होगा कि यहाँ पर कप्तान की सोच क्या है फिलाल वाइड बॉल और विसी वाइड बॉल के साथ इसकोर जो है नेधर लेंज का बासर टर्न मन हैं विदाउट एनी लॉस जजाई की अच्छी गेंच सौट अब लेंज बॉल डालने की कोशिस सर के उपर से बॉल चला गया है और अमपयार ने इसको वन बाउंस का इससारा देते हुए वाइड करार दिया है और इसी के साथ आपको बता दे कि यहाँ पर धीमी हो चुकी है नेधर लेंज के बैटिंग पहली सुरुवात बहुत अच्छा हुआ था पहले 10 ओबर में तो 50 रन आ गये थे नेधर लेंज के विदाउड लॉस मगर उसके बाद जो दूसरा पाउर प्ले स्टार्ट हुआ उसके बाद से यहाँ पर वो बले बाजी नहीं देखने के लिए मिला है फिलाल इस ओबर के लिग गेंग और यहाँ पर लगाता डॉट बॉले होता हुआ लगाता डॉट बॉले खेलता हुआ तो 127 भाईव नहीं हमें लाइक किया है तो आप भी यहाँ पर लाइक करके भी सपोर्ट कर सकते हैं इस ओबर में अब तक 3 रन आ चुके है तो देखना होगा जितने ज़्यादा रन आएंगे उतने अच्छे है नेधरलेंड्स के लिए आज कोसिज करेंगे कि नेधरलेंड्स पूरे 50 ओबर तक खेले और 50 ओबर में खेले और जीते भी क्योंकि यहाँ पर नेधरलेंड्स की पूरी टीम दो मैच खेले गया है यहाँ पर बहतलिन खेल का प्रदर्शन करता हूँ आज अपने मेरे कोमेंड पढ़ा सर जी इसलिए अब多ब्लों आपको मेरा कोमेंड पढ़ने के लिए बहुत बहुत थैंकि बैई आपका कॉमेंट मैं जरूर पढ़ूंगा क्यों नहीं पढ़ूंगा अगर दिखाई देगा तो जरूर पढ़ूंगा भाई और 128 भाईयों ने हमें लाइक किया है थेंक्यू सो मज़ भाई और हमको भी खुसी होता है कि आप लोग का कॉमेंट पर करें मैं बहर बार बोलता हूं कि आप लोग कॉमेंट कीजिए ताकि आपका का कमेंट पढ़ सको उसका जवाब दे सको तो साइद चूक हो गए ही होगी मुझे से तो सौरी भाई उस चूक के लिए हो जाए कुमार जी फिर से एक बार इस ओबर के आखरी गेंद और यहाँ पर सिंगल लेता हुआ एकरमेन और इसी सिंगल के साथ स्कोर जो है दीरे दीरे बरता हुआ 14 रन बढ़ चुका है 14 ओबर के बाद एकरमेन पहुच चुका है 36 रनों के स्कोर के स्कोर पे 47 गिनों का सामना की हुए यहाँ पर हडिस से सुगला रॉक जी भाई तैंक्यू सो मज़ भाई तैंक्यू सो मज़ भाई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए 139 भायों ने हमें लाइक कर दिया है चलिए आखरी बॉल पर यहाँ पर नेदरलेंड्स ने सिंगल लेके यहाँ पर स्कोर को 64 रनों तक पहुचा दिया है उमर जाई ने 3 ओबर में 14 रन दिया है एकरमेन यहाँ पर बहतरीन स्टार्ट देने की कोसिस मगर मुझे लगता है कि फिलाल जो है नेदरलेंड्स की रन की गती जो है वो कम हो चुका है फिलाल थोरी सी जो है यहाँ पर रन की गती को बढ़ाना होगा नहीं तो रिक्वाइड रन जो है वो बढ़ता जाएगा तो उसकर दवाब यहाँ पर मुझे लगता है नेदरलेंड जैसी टीम बरदास्त नहीं कर पाए तैंक्यू हरस सुखला रॉक जी तैंक्यू सो माच यहाँ पर 129 भायों ने हमें लाइक किया है तो आप भी यहाँ लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं एक अच्छी बात है नेदरलेंड के लिए कि फिलाल दोनों की बीच ओपेनिंग साजेदारी में 64 रंज चोड़ लिया है नेदरलेंड ने फिलाल क्वाइस आमेद जो कि यहाँ पर लेक ब्रेक डालते हैं उनको गिंद बाजी के लिए बुलाए गया है फिलाल क्रिकेट बे अब तक 14 मैचों में 18 विकेट ले चुके हैं कुआई सामेद गिंद बाजी करते हैं यहाँ पर एकरमेंट को यहाँ पर लगातार अजय कुमार जी सर जी आप कहां से हैं बाई आजाई कुमार जी मैं वेस्ट बेंगॉल इंडिया वेस्ट बेंगॉल कलकत्ता से हुआ वेस्ट बेंगॉल इंडिया के वेस्ट बेंगॉल कलकत्ता से हैं भई कि वो काफी बैदर नियुक है कि हमारे साथ से जितने भी भाई जूड़ चुका थे हैं कि सो मजब जूड़ने जूड़ है रहने के लिए फिर से बार मुझे लगता है कि यात भाई यहां पारप प्रजापती जी मैंने तो आपको कहा कि मैं वेस्ट बेंगोल कलकत्ता से हूँ भाई यहां पर मैच रुका हुआ है फिल्डर इजूड है और इजूड वाले खिलाडी है कप्तान खूद है तो भाई लाइक जूरू करें फिल्डर मैच रुका हुआ है क्यूंकि यहां पर फिल्डर इजूड है तो भाई 139 भाईों ने हमें लाइक किया है और यहां पर ठीक हो चुके हैं 139 भाईों ने हमें लाइक किया है तो आप भी यहां पर लाइक करके हमें सपोर्ट कर सकते हैं फिल्डर जो है यहां पर मैदान से बाहर जाते वे गुर्बाज पहले ही बाहर चले गए है और यहां पर रहमात सा फिलाल बाहर जाते वे मैदान से तो भाई लाइक ज़रू करें लाइक का मदोबता सपोर्ट सपोर्ट हमें ज़रू करें क्या लगता है दोस्तो कि आज यहां पर इस मैच में कौन जीत सकता है क्या कुछ अलग होने वाला है नेदरलेंड्स की सलामी बल्लेबाज फिलाल जिस तरीके से बल्लेबाजी करते वे दिखाई दे रहा है तो यहां पर उम्मीद जग चुका है नेदरलेंड्स की फैन को कि यहां पर नेदरलेंड्स कुछ अलग करने वाली है स्विप किया था बॉल को बॉल चला गया है यहां पर सिंगल मिलेगा और इसी सिंगल के साथ 14 और चार गिन के बाद शासर डर्न विदाव डिनी लॉस सर जी आप बहुत अच्छे कॉमेंटरी कर रहे हैं भाई कोसिस कर रहा हूं आजय कुमार जी कोसिस कर रहा हो और कल का मैच में देखिएगा इससे भी बढ़िए आपको कॉमेंटरी लगेगा फिलाल तो मेरा जो मैं यहां पार कॉमेंटरी फिलाल नहीं कर पा रहा हूं क्यूंकि मेरा नेट बहुत स्लो हो चुका है मगर कल की जवर्दस्त कॉमेंटी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिजिएगा क्योंकि कल मैच काफी जवर्दस्त है नेधरलेंड्स फिलाल जुर्दार एपील और यहां पर कोई रण नहीं डॉड बॉल होता वा पैड पर लगा था बॉल और यहां पर डॉड वॉले होता वा पंदरा ओवर के बाद चासर टरं विदाउट इनिलो इस गेंद पेज जिस तरीके से एपील किया था क्वाइस आमेद ने उन्होंने उनको लगा था कि यह कंफिडेंट के साथ एपील किया गया है फिलाल पैंटीस ओवर यहां पर नेधर नेधर लेंड ने पंदरा ओवर में चासर टरं बना है अभी भी यहां पर दोस्त यहां पर आपको बता दे की फिलाल जो है यहां पर एक सो न यहां पर उनने बे रहनों की जोर रहत है दो सो दस की दो पर तो भाई अमारे साथ जितने भी भाई जुड़े भाई हैं सभी को लेंगा लाइक जरू करें लाइक का मन्द बताए सपोर्ट सपोर्ट हमें जरू करें और चैनल पर दो चैनल को आई भी जरूर कर लेए तैंकियू सो मज़ बाई लाइक करके干 यहां पर कमरूल हसान जी अमना दो साथ जूड़े लेने के लिए फिलाल यहां पर पंद्रा ओवर के बाद नेङलेंस का स्कोर जो है यहां पर बन चुका है छासर टरट रन और मुझे लगता है कि स्कॉर्ट एड रसीद खान जी हाँ करामती खान आ चुका है गईद बाजी के लिए और पहली गेंद और यहाँ पर चौके चौके से स्वागत किया है भाई स्कॉट एडवर्ड्स ने रसीद कान को चौके से शुरुआ यहाप स्वागत किया है और इसी चौके के साथ स्कूर जो है सर्तर रंग बन चुका है भाई नेदर लेड्स के तो चलिए देखने हैं अगला गेंद यहापर और अगले गेंद बे क्या होता है अब यहाँ पर विकेड मिले का चांस थोड़ा सा जरूर बड़ा है अब देखते हैं कि यहाँ पर विकेड लिकाल पाते हैं कि नहीं बहुँ अमारे साथ जो भी भाई जूट चुके हैं सभी को अगला लाइक जरूर गड़े एडवर्ड से और इस बार कट कर दिया है बॉल को थोरी सी मिस्पिल्ड हुई है क्वाई सावमेद से थोरी सी मिस्पिल्ड हुई है डिप बैकउट परंट के पर तरब चला गया है और दो रन अलाम से लेते वे जी हाँ दो रन अलाम से लेते वे तेंक्यू सो मुच भाई गोपी चंद जी हमारे साथ जूरे रहने के लिए जी हाँ गोपी चंद जी हमारे साथ जूर चुके है और इसी तरीके से भाई यहाँ जूरे रही है गोपी चंद जी 15 ओवर 3 गेतएक बाद 72 रन बने हैं विदाओट एनी लोस तो कमाल की मैचेस यहाँ पर चलता हुआ यहाँ पर फिर से आपको बता देखी रसीद खान जो है तोड़ा सा मैंगे सावित होते हुए इस ओबर में अब तक 6 रन दे चुके हैं और देखना होगा कि अगले जोग गेदबाज है दबाब तो यहाँ पर बना हुआ है नेदरलेंड्स के उपर और यहाँ पर विकेड ले पाते हैं कि नहीं लगातार सिंगल बटोर रहे हैं कोई दिक्कत नहीं हो रही है रसीद खान को खेलने में जी हाँ एकरबेन और एडवर्ड्स को कोई दिक्कत नहीं हुए रही है रसित खान को खेलने में और इस पीच जो है फ्लैट पीच है बैटिंग पीच है मुझे लगता है और बोलर्स को ज्यादा मदद इस पीच से नहीं मिल रहा है फिलाल यहां पर डॉट बोल होता हुआ 16 ओबर के बाद 73 रनबन है विदाओट इन लास जी हां द्रिंस ब्रेक के बाद दोबारा से मैच्छ थोडी ही देर में स्टार्ट होगा के लुटाइने लुटे मेंगर बस्ते हैं झाल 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 तो चलिए देखते हैं डिंग्स बेक खतम हो चुका है और डिंग्स बेक के बाद दुबारा से मैच स्टार्ट होने जा रहा है जी भाई हमारे साथ में जूरे रहने के लिए और यहां पर 31 भाई उने लाइक कर दी है फिराल यहां पर आपको बता दे कि यहां पर टॉप पार्टनर सी बगर नेदालेंड्स की बात करे तो यहां पर प्रेफ्ट 73 रंकी बन चुकी है जी बेक के बाद दुबारा से मैच स्टार्ट होने जा रहा है को spendkin पहाँ की बातै है यहाँ जी बेक्राटव जी बातत दी रिस दुण क्वाई सामेद आया है गेंद बाजी के लिए और इस ओवर की दूसरी गेंद और सामना करेंगे यहाँ पर स्कॉट एडवर्ड्स 44 गेंद पर 32 रणो की स्कोर पर खेल रहे हैं फिलाल 182 रणो की जोरत है नेदर रेंड्स को इस मैच में जीत हासिल करने के लिए चलिए देखते हैं यहाँ पर बने रहे है और लगातार यहाँ पर डॉट बॉले खेलता हुआ और थोड़ी सी अच्छी गेंद थी यह स्ट्रेच करके बॉल को ड्राइब करने की कोशिज किया था मगर अच्छी गेंद पूरी तरीके से बीट हो गया थे इस गेंद पे सोला हुआ थीन गंद के बाद 73 रन बने हैं विदाओट एनी लॉस तबहे हमारे साथ जिन्दे भी भाई जूर चुका थैंकियो सो माच बैज जूरे रहने के लिए लाइक जरू कीजिए लाइक का मदब बताए सपोर्ट सपोर्ट हैने जरू कीजिए और चैनल प्रतवा च सोट या पार और स्कोर निदरलेंज का 79-89 रन बन चुका है एड़ड 38 रनों की स्कोर पे पहुंच चुका है और 48 गिंदो का सामना की वे आज मुझे लगता है कुछ अलग करने वाला है निदरलेंज पूरी तरीके से हावी हो चुका है इस मैच पे भी हमरे साथ बने रही है या लाइक कर सब्सक्राइब जरू की जगा 20-90 आ अज्यादा राहा है कफिलाल कि जो लोग अभी तक चीनल कर सब्सक्राइब नहीं थे बैस सब्सक्राइब जरूर कर लिए चलिए देखते हैं 17 ओवर कदम हो चुके हैं और 17 ओवर गया अगर बात करें तो इस ओवर में भई इस ओवर में सिर्फ 6 रन आया है और वो भी बड़े छक्का लगाया था स्कॉट एडवर्स ने स्कॉट एडवर्स का खेला गया यह पहला चक्का था अब तक इन्होंने 50 गिंदों पे 38 रन बना हैं तीन चौके और एक चक्के की मदद से आँ तो फिलाल देखना होगा एकर मैन है स्ट्राइक पे और सामना करेंगे देखना होगा कि कौन गेट बाज आए हैं तो भाई अमाए जिद्दि भी भाई लाइक का मतलब है सपोर्ट सपोर्ट हमें ज़रुर करे फिलाल हमारे साथ जिद्दि भी भाई जून चुके हैं 254 रन बनाये थे 5 विकेट के लुक्सान पे उसके जवाब में यहाँ पर अच्छी शुरुवात हुआ है निदरलेंड्स का बीना कोई विकेट के खोए यहाँ पर 80 रन करीब है बना लिया है 17 ओवर एक गेंदों के बाद इस ओबर की दूसरी गेंद और यहाँ पर डॉट बाल रसीद खान थे बोलर और आज रसीद खान उतने अच्छे ले में नजर नहीं आ रहा है उसकी गेंद जो है उतनी तरीके से अच्छी नहीं दिखाई दे रहा है और बैक्समेन को कोई दिखाई और इस बार अंदर की तर जानक वो नीचे रहता है गेंद वो काभी खातक होता रहा है और यह इस गेंद पे भी दोड़ा सा बॉल नीचे था बैट का एज़ी में लिया और बॉल चला गया कवर की दिखाई में और यहाँ पर सिंगल मिलेगा और इसी सिंगल के साथ स्कोर जो है दीरे दीरे एकासी लन बन चुके हैं सत्रा ओबर तीन गेंदों के बाद एडवर्ड्स 49 रनों के स्कोर पे एकर में 38 रनों के स्कोर पे बल्ले बाजी करते हैं अब तक इस ओबर में तीन रन आ चुके हैं थेंक्यू सो मच बार लाइक करके सपोर्ट करने के लिए इसी तरह भाई लाइक करो चलिए देखते हैं बने रहिएगा लाइक जरू किजिएगा बहतरीन मैं चोतावा यहां पर नज आ रहा है जी हाँ यहां यहां पार बहतरीन मैं चोतावा नज आ रहा है चलिए बाई दोनों यहां पर साजेदारी अच्छी बन चुके है नेदरलेंड्स के दोनों सलामी बल्लेबाज यहां पर काफी बहतरीन बल्लेबाजी करते हैं नज आ रहे हैं फिलाल हमारे साथ जितने भी भाई जूर चुके हैं सभी को बनेगा भाई लाइक ज़रू करें लाइक का मदबत है सपोर्ट सपोर्ट हमें ज़रू करें और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब ज़रू कर लिए फिलाल बहतरीन मैच होता हुआ यहां पर नजर आ रहा है जी हां यहां यहां पर बहतरीन मैच होता हुआ नजर आ रहा है और चलिए देखते हैं यहां पर 135 भाई होने लाइक कर दिया है क्या आज यहां पर नेदरलेंड्स की यह जोनो सलामी जोड़ी कुछ अलग कर नेधर लेंड्स के लिए क्या इस मैच में जीत पाएगा नेधर लेंड्स बने रही है भाई तेंक्यू सो मज भाई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए यहां पर क्वाईस आमेद लगातार गेंद बाजी करते वे और यहां पर इसकोर जो है 18 ओबर दो गेंदों के बाद 85 रन बन चुका है भाई एकर मैंने इस गेंद पे दोनों ही बल्ले बाज दोनों ही सलामी बल्ले बाज है 40-40 की रनों की सकोर पे बल्ले बाजी करते वे रिक्वाइड रन रेड जो है यहां पर 5.37 का बन चुका है तो हमारे साथ बने रही है भाई लाइक जरू कीजिए यहां पर इसोबर की अगली गेंद और यहां पर डॉट बले होता हुआ क्वाई सामेद के यह अच्छी गेंद थी आप स्टेम पे पीछवी गेंद बल को खेल दिया था पॉइंट की दिसा में अगर कोई रन नहीं मिलेगा यहां पर तो चलिए देखते हैं यहां पर हमारे साथ बहुत साड़े भाई जूर चुका है तैंकिज सो मज भाई जूरे रने के लिए 136 भाईयों ने हमें लाइक कर दिया है फिलाल इस ओबर की पांच भी गेल बॉलिंग करता हुआ यहां पर क्वाईस अमेद और सामना करेंगे इस बार स्कॉट एडवर्ड्स 57 गेलों पे 40 रनों के स्कॉर पे है इस ओबर की अगली गेंद और यहां पर फिर से एक बार सिंगल लिया है बॉल को खेल दिया था डीम बिडविकेट के दिसा में दोर पड़े और यहां पर सिंगल कंप्लिट किया है एडवर्ड्स ने और इसे सिंगल के साथ इसकॉर जो है 86 रनों तक पहुँच चुका है तो भाई बने रही है यहां पर दोनों सलामी बले बाज अच्छी अच्छी तरीके से खेलता हुआ नेदरलेंड्स का स्कॉर इसकॉर जो है 86 रन बने है बीना कोई विकेट कोई आज यहां पर जो गेंदबाजी चल रही है अफगारी स्थान के उतने पहना पर नजर नहीं आ रहा है गेदबाजी में जो मदद मिलनी चाहिए इस ग्राउंड से यहां पर गेंदबाज को वो मदद यहां पर गेंदबाज को नहीं मिलता हुआ नेदर लेंड्स की दोनों बल्ले बाज अलाम से बल्ले बाजी करते हुए नजर आ रहा है फिलाल रिक्वाइड रंडेट जो है 5.45 का है जो कि अवी फिलाल जो है कंट्रोल में है मुझे लगता है कि जो रिक्वाइड रंडेट है उसको ज़्यादा बढ़ने नहीं देला चाहिए नेदर लेंड्स को कोसिस करने चाहिए कि हर एक के ओबर में कम से कम 4-5 रंड लेके जो रिक्वाइड रंडेट है उसको एक जैसा बंकरार रखे क्योंकि रिक्वाइड रंडेट जितना बढ़ता जाएगा दवाव उतने बढ़ते जाएंगे और बड़ा स्वाट खेलने के कोसिस करेंगे तब जाके आउट हो सकते हैं और यहाँ पर दोनों सलामी बलेबाज नेदर लेंड के कुछ अलग करने की कोसिस है इस मैच में बाई आपको बहुत बढ़िया बाई तैंक्यू सो मच बाई तो बाई आप लाइक ज़रू कर दीज़ेगा ताकि चैनल पर आते हैं और इस बाई हार्ड हीट की आए चार रन के लिए डीब मेड लिकेट के दिसा में और यहाँ पर एडवर्ड का भी भैतरिन तरीके से रसीद खान को खेल रहे हैं कोई दिक्कत नहीं हो रही है रसीद खान को खेलने में यहाँ पर स्कौट एडवर्ड को स्कौर्ड एडवर्ड ने रसीद खान की ओवर में दो चौके लगाए हैं ये पहला चौका था और आते ही एडवर्ड ने रसीद खान को पहली ओवर में जब रसीद खान आये थे तब चौके से सुरुआत किया था बहुत ही बहतनी खेलतावा एडवर्ड स्पाइन्टालीस रनों के स्कोर पे नेधरलेंड्स का स्कोर पहुंच चुका है भाई यहां पर 90 रनों के स्कोर पे जी हाँ 19 ओबर 3 गेदों के बाद यहां पर नेधरलेंड्स का स्कोर 90 रन बज़ चुका है तो भाई यहाँ पर 136 भायों ने हमें लाइक किया है तेंक्यू सो मज़ भाई लाइक करके सपोर्ट करने के लिए अब भी यहाँ पर लाइक करें जरूर खड़े ताकि हमें मौटिवेशन मिलता रहे रसित खान की गेंद बहुत धारदार गेंद नहीं हो रहे है जिस गेंद के लिए जाने जाते है फिलाल यहाँ पर एक गेंद स्रीपर रसित खान को देखने के लिए मिला जिसके लिए जाने जाते है तोड़ा सा जो गेंद बाजी करते है फ्लाइटेट थोड़ी सी उचाल रहता है और अचानक वो गेंद नीचे हो जाते है पूर्स 24 नहीं है उनका मालिक कोई अलग है तो चलिए देखते हैं क्या एडवर्स अपना 50 रन पूरे कर पाएगा और इस बार आख्री गेंद पे सिंगल लिया है और इसी सिंगल के साथ है स्कॉट एडवर्स स्ट्राइक अपने पास रखेंगे और स्कॉट एडवर्स जो है स्कॉट और यहां पर मेरा चैनल का नाम है स्पोर्ट्स निज्टिफोर नौट निज्टिफोर इस ऊथ्यास का ने सब्सक्राइब कर लिया है ताकि आगे आने वाली मैंच्ईश की लाइव कमेंटरी आपको सुनने के लिए मिल जाएगा क्या होगा अब देखना होगा चौका चौका एडवर्ड्स ने चौके के साथ अपना पचास रन पूरे किये भई एडवर्ड्स ने पचास रन अपने चौके से पूरा किया है और निदरलेंज का तो चलिए भई देखते हैं बने रही है यहां पर दीपक कुलहारी जी हमारे साथ जुरे हुए है और लगातार पूछ रहे हैं यह सब चीज यहां डिसकास करने का नहीं है जो भी डिसकास है आप मेरा मेरा मेल आईडी में डिसकास कर सकते हैं मेल आईडी में जॉइन होके डिसकास कर सकते हैं भई यह स्पोर्ट्स न्यूस 24 चैनल है स्पोर्ट्स का और यहां पर स्पोर्ट्स का ही मजा लिजी तो क्या लगता है भई क्या होने वाला है इस मैच में उसको बारे में बताईए क्या होने वाला है इस मैच में फिलाल 21 ओट के बादтак नेडरलेंज्स का स्कूर्ड या ठानवे रंबने है विदाउट टेनी लॉस तो दोनों सलामें बल्लेवाजी याँ पर भैतरीन बल्लेवाजी करते भे नजर आर रहे हैं लाइक जरू करें भाई, लाइक का मदब बता है, सपोर्ट, सपोर्ट हमें जरू करें क्या लगता है भाई एम लगातार कॉमेंटरी सुनता हूँ भाई दिपक कुलारी जी, थैंक्यू सो मज़ भाई इसी तरह भाई सुनते रहेगा, लाइक जरूर करते जाएगा और कभी आपको भी मैं अपनी कॉमेंटरी में जोइन करूँगा भाई एक गेदों के बाद अठानवे रन बजचुके हैं तो भाई, लाइक जरूर करें, लाइक का मज़ बताए, सपोर्ट, सपोर्ट हमें जरूर करें और चैनल प्रदबे चैनल के सब्सक्राइब जरूर कर ले फिलाल यहां पर बहतरीन मैच होतावा, जी यहां फिलाल यहां पर बहतरीन मैच होतावा नजर आर रहा है 21, और यहां पर 100 रन पूरे होगे, भई यहां पर 100 रन पूरे होगे नेदरलेंड्स के इस गेंद पे यहाँ पर सिंगल लिया है एकरमन ने और इसी के साथ स्कोर जो है 100 रन पूरे हो गए है नेधरलेंड्स के 21 ओब तीन गेंदों के बाद स्कोर जो है यहाँ पर 100 रन नेधरलेंड्स के बन चुके है तो भाई लाइक जोलू करें यहाँ पर 149 भायों ने लाइक कर दिया है तेंक्यू सोमाज भाई दिपकुलारी जी और फिर से एक बार इस ओबर की चोथी गेंद और सामना करेंगे एडवर्ड्स तेरपन ननों की स्कोर पे खेल रहे हैं रसीद खान की गेंद और खेलने में कोई दिक्कत नहीं हो रहे हैं लेफ्ट आम यहाँ पर राइट आम ओवर्डविकेंद गेंद बाजी करता हुआ सीदे बले से खेल दिया है बोलर के पास कोई रन नहीं डॉट बाल होता हुआ दोनों के बीचे 100 रनों का साजेदरी बच चुका है 133 गिनों पे फिलाली सोबर के अगली गेंद और सामना करेंगे यहाँ पर एडवर्डवर्ड डाइने हास से ओवर दो गिन बाजी करता हुआ बैकपुर्ट में गए बॉल को खेल दिया है मिड़ आफ के तराफ सिंगल मिल जाएगा इस गेंद पे और इसी सिंगल के साथ एडवर्डवर्डवर्ड डाइनों के स्कूर पे पहुंच चुके हैं 21 ओबर पाज गेत को बाद 101 रन बन है नेधर लेंड्स के तो भाई हमारे साथ 138 भायों ने लाइक कर दिया है थैंकि सो मज भैल लाइक करके सपूर्ट करने के लिए और आख्री गेंद है इस ओबर की और सामना करेंगे इस पार एकरमेन राउंड विकेट बॉल करता हूँ आज बार स्विप कर दिया है बॉल को 72 इन सौर्ट टिम विकेट के दिसा में दो रन की मांग है मगर यहाँ पर सिंगेली मिलेगा और यहाँ पर रन चौथा ओबर डाल चुका है रसीद खान और कोई अलग कुछ नहीं कर पाएं और 21 रन दे चुके हैं अब तक 4 ओबर में फिलाल 153 रनों की जोर रहत है यहाँ पर नेदरलेंड्स को इस मैच में जीत हासिल करने के लिए जी हाँ तरीके से लाइक किया है आप भी यहाँ पर लाइक करके में सपोर्ट कर सकते हैं बही जो लोग अभी तक चैनल पर नए है तो बही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देजीगा बही जो लोग अभी तक चैनल पर नए है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा ताकि आगे आने वाले बैसेस की लाइब कॉमेंटरी आपको सुनने के लिए मिल क्याए फिर सेख बार क्वाइस आमेद आये हैं गेंद बाजी काने के लिए ये इनका पांचमा ओबर है और सिंगल लेके यहाँ पर स्टाइक को रोटेट किया है एकर बैन ने फिर सेख बार एडवर्स जो की पूरी तरीके से सेट हो चुक है और फिलाल नेदरलेंड्स के खिलाडी जो थे यहाँ पर बात करें किंगमा वीवियन किंगमा जिसको बॉल टेंपरिंग के चलते बॉल टेंपरिंग किया था और उसके चलते उनको वर्ण किया गया और पांच रन जो है यहाँ पर अफगानिस्तन पे खाते में जुड़ा गया तो चलिए पहला विकेट गिर चुका है यहाँ पर जी यहाँ पहला विकेट LBW आउट हो चुके है यहाँ पर क्वाई सामिद की अच्छी गेंद पुछी तरीकी से बीट हो गए थे पैर पे लगा और यहाँ पर पहला विकेट गिरता हुआ नेदरलेंड्स का स्कॉट एडवर्ड्स थोड़ा सा जो है यहाँ पर फुल लेंद बॉल था अच्छी लेंद पर डाला था बला आगे लेके गया है और मिडिल स्टेम का बॉल था जो के पैर पे लगा और यहाँ पर पहला विकेट गिरता हुआ स्कॉट एडवर्ड्स आउट होता हुआ क्वाज आमेद ने विकेट लिया है कि हमारे साथ बने लेगा लाइक जोड़ कीज़ेगा और चैनल पर बहतरीन मैच होता हुआ जी हाँ फिलाल यहाँ पर बहतरीन मैच होता हुआ नजर आ रहा है तो भै याप और जिद्धे भी भाई जूट चुका है सभी को में बाल लाइक जोड़ो करे साथ में चैनल पर नजर बच्चान को सब्सक्राइब जोड़ो कर ले भाई चलिए देखते हैं इस बार पीटर सेलर जोगी कप्तान है स्टाइक का यह लेंगे और सामना करेंगे क्वाईस आमिद की गिनबाजी का और देखना होगा कि यहाँ पर क्या अलग कर पाते हैं नेदरलेंड सुलवात तो बहुती बढ़िया दे दिया है दोनों सलमी बले बाजो ने जोड़ रहत है तो यहाँ पर पीटर सेलर को एक कप्तानी पाड़ी खिलने का कि यहां पीटर से लड़को एक कपकानी पाड़ी खिलने का तो भाई हमारे साथ बने रहें लाइक जरू कीजिए और चैनल प्रदबर चैनल को सब्सक्राइब पर जरूर कीजिए का 138 भायों ने और स्विप की देख कर दिया है सीली बीडाउन पर ताराफ बॉल गया है देखना होगा फिलाल अच्छी गेंद और इस बार बहुती बढ़िया गेंद था यह क्वाई सामित का टपा खाया सीधी निगली बॉल सीधा विकेट की पार की दस्ताने में कोई रन नहीं लगा था डॉट वोले होता वा और 103 रन एक विकेट के लुकसान पर तेई सोबर क इसकोड एडवर्डस जोकी आउट हुए हैं 54 रनों की स्कोर पे 74 गेंद खेले थे 54 रन बनाने की चक्कर में और 5 चोके भी लगाए और एक छक्का भी लगाया फिलाल कॉलिन एकरमेन बैटिंग कर रहे हैं 44 रनों की स्कोर पे 60 गेंद का सामना की हुए 4 चोके और एक छक्क की मदस से पीटर सला नय बले बाज है और यहां पर दबाबब बनाने की कोशिस होगी यहां पर अफगानिस्तान की खिलाडी का तो भाई अमारे साथ बने रहेगा लाइक जरू कीज़ेगा और चैनल प्रतबर चैनल को सब्सक्राइब जरू कीज़ेगा एकरमन जो की सामना करेंगे यहां पर आमेद मलिक पैली गिन और यहां पर पटकी भी गिन्ती बॉल को खेल दिया गैप में खेल दिया है कवर और एक्स्टर कवर के बीच में से फिर्लर भाग रहे है और यहां पर दो रन मिल जाएंगे इसी दो रनों के साथ एकरमन पहुच चुका है 46 रनों की स्कोर पे इस्कोर हो चुका है नेदर रेंट का 105 रन एक मिकेट के लुकसान पे ओमर फारुक जी यह भाई अब तक एक मिकेट है जी भाई कोई दिक्कत नहीं है ओमर फारुक जी रन की गति जो है वो बहुत ही कम है फिलाल देखना होगा कि यहां पर पिटर सेलर और एकरमन इन दोनों के बीच जो साज़ेदारी है इसको तोड़ना होगा रसित खान भी कुछ अलग नहीं कर पाए इस मैच में वाहत के बोलर है और इस बार खेल दिया है बॉल को डीप स्कॉयल लेग दिदार आप कोई धीमा बहुत ही धीमा चल रहा था मैच तो भाई 149 भाईव ने हमें लाइक किया है आप भी यहापर लाइक कर सकते हैं फिलाल इस ओबर की अगली गें करता हुआ आमेंद मलिक सामना करेंगे पीटर सेलर जोकी कपतान है मगर यहाँ पार कोई रन नहीं डॉट बॉल होता है यहाँ पर पीटर सेलर आउट हो चुक है बाई आपने मेरा दिल खुश कर दिया है बाई यहाँ पार पीटर सेलर आउट हो चुक है बाई हाथ की गेंद बाजी ओबर दो विकेट गेंद बाजी और यहाँ पार पुई तरिके से बीट हो गया और क्लीन बोल्ड होता हुआ पीटर सेलर खड़े खड़े रहे बाल को देखते वे क्लीन बोल्ड हो चुके हैं पीटर सेलर जो की कप्तान है और इसी के साथ दूसरा विकेट नेजरलेंड्स का जी हाँ भाई नेजरलेंड्स का दूसरा विकेट गीर चुका है 106 पे कि देजी सोबतीन गेंदों के बाद तो भाई अमारे साथ 140 भाईयों ने लाइक कर दिया है आप भी लाइक करका में सपोर्ट कर सकते हैं और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जोरू कीजिएगा देखना होगा कि नए यहापर नए गेंद बाज बल्ले बाज कौन आते हैं हमारे साथ उमर फारुक जी जुरे हुए हैं और यह क्वाटर से जुरे हुए हैं थैंक्यू सो माच बाई उमर फारुक जी आपका बाता दे कि यहाँ पर मैं तो भाई जो खेल गिम खेलता हो क्रिकेट खेलता हो भाई देखना होगा कि यहाँ पर बल्ले बाज कौन आये हैं फिरार गौडली जी हाँ गौडली आये हैं यहाँ पर बल्ले बाजी कर लिए बाई मेरा असली नाम जे डबली टी जीत है मेरा असली नाम जे डबली टी जीत है अब जो दबाव है यहाँ पर नेदरलेंड्स के उपर पूरी तरीके से बन चुका है क्या बहतर इन विकर लिया है पिटर सेलर कर किस तरीके से गेंद बाजी अच्छी गेंद बाजी यहाँ पर खड़े रहे गए यहाँ पर बल्ले बाज पिटर सेलर नहीं भाई फारुक जी मैं फिरी फायर नहीं खेलता हूँ और बहतर इन सौ ठड़ी बैकवार्ट पॉइंट की तरब और सिंगल लिया है और सिंगल के साथ इसकोर जो है धीरे धीरे बढ़ता हूँ आपको बता दे कि यहाँ पर हो चुका है तेईस ओवर पांच के दोंक बाद 107 रन दोग विकट के लुकसान पे बाई सुन्दराम सिंग जी लगाता दो विकट जाने के बाद मुझे लगता है दबाब जो है यहाँ पर नेदरलेंड्स के उपर बन चुका है अगर यह विकट पीटर सेलर का विकट नहीं जाता तो साइध मुझे लगता है नेदरलेंड्स आज कुछ अलग करने वाला था चलिए बहुत ही बढ़िया थेंक्यू सो मच बढ़ यहाँ पर 24 ओवर के बाद नेदरलेंड्स ने 108 रन बना लिया है दो विकट लुक्सान पे यह बेतरीन ओबर रहा आमेद मलिक का इस ओबर में सिर्फ पांच रन दिये और एक विकट भी लिया है और काफी बढ़ा विकट था वो पीटर सेलर कप्तान का जो की बीना खाताख फिले कौईस आमेद ने क्लीन बोल्ट कर दिया है फिलाल गौडली यहां पर बल्ले बाजी करते हुए नजर आ रहे हैं एक रनों की स्कोपे और एकरमेन अभी भी बने हुए हैं तिरेसर गेंदो का सामना की हुए अटाली सिनलों की स्कोपे आज निदलन सीतेगा चलिए देखते हैं बाई बने रहेगा इसके लिए सुन्दर राम सिंगी हमारे साथ बने रहेगा थैंक यू सो मज़ भाई थैंक यू फारुक जी गूमर फारुक जी हमारे लाइक करके सपोर्ट भी किया है और यहां पर चौका जी हां चौके से स्वागत किया है एकरमेन ने क्वाइस आमिद का और इसी के साथ आपको बता दे एकरमेन 22 रणों की स्कोर पर पहुँच चुका है भाई अपना 50 रण पूरे कर लिया है एकरमेन ने और स्कोर निधर लेंड्स का 112 रण दो विकट के लुकसान पर बहुँच चुका है तेंक यू सो मज़ भाई तेंक यू सो मज़ लाइक जोरू करें भाई 140 भाई उने हमें लाइक किया है आप भी यह आप लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं फिलाल मैच है चल रहा है बहुत ही बढ़िया तरीका से और मैं पांच मिट का ब्रिक लेता हूँ पांच मिट बाग फिर से दुबारा जॉइन होता हुआई आखिर के जो लाश्ट ओवर की जो मैच देखने है बहुत ही बढ़िया होगा पांच मिट का ब्रिक लेता हूँ पांच मिट बाग आपके साथ फिर से जॉइन होता हुआई बढ़िया लेता हुआई कर दो दो को तो झाल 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 झाल